पालिक चालू करींगे गया? लेट्स गेट सादेर लेट्स गेट सादेर कमान बुक बुक सब निकालो पेन वेन निकालो ए यह ऐसा क्या है पूरी दुनिया की जग पड़िये ने इंदर पूरी दुनिया की जगह है इकड़े जबसाई चाहिए अरे वो जीवन में पूरी जगह पड़िये है वो उदर पीछे है चलो एक बार आपका स्नापड आप सब खिचके हो गया श्ट्रीक विक बड़ा ली लाइफ में जित्ती बड़ा नहीं थी कर लो सब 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 फालतु धंदे पहले कर लो कर लिया आपने आप येस जित्ते बच्चे ऑनलाइन कनेक्टेड है आप सभी का आज बहुत-बहुत स्वागत है येस ये लड़ा स्टार्ट वाच्चो गुट आफ्टनौन जिया आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है प्रोबेबली आप बहुत सारे लोग मेरे को पहली बार देख रहे है राइट जित्ते बच्चे ऑनलाइन कनेक्टेड है आप सभी का स्वागत है इस सीए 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 एकनोमिक्स का माराथन राइट और इत में भी पॉसिबल जितने बच्चे ऑनलाइन या ओफलाइन कनेक्टेड है इत में भी पॉसिबल कि आपने इसके पहले मेर से नहीं पढ़ाओ जो भी रिस्पेक्टिव टीचर से पढ़ाओ देख एट देन एकी चीज काम आती है पंस बगऄ देता हो इस माराथन के लिए आपके पास एक रजिस्टर होना चीए पेन होना चीए इंपर्टन कंसेट और चार्ट समॉलग यहीं पर बना लेंगे तो आपको सिर्फ और सिर्फ एक चीज की ज़रोता है एक रेजिस्टर एक पेन कंसेट को पढ़ने के लिए चीक है डूसरी चीज दूसरी चीज髜 सजर्णनरी अमेंड मिली अंपे तो आप यह डिशमबर 22 के लिए देखे लिए चुनdays त्वेंटीफ्रीं के लिए थेक लिए डिशमबर 23 के लिए लिए अनलेस नेनरे लिए clear अनलेसान फीर बहुत सारे हसी में जाकर मौके आएंगे क्योंकि मैं सीरियस रह नहीं सकता ठीक है आप भी होना मत कि घुमेंगे वापस आजाएंगे आज कितने चाप्टर करेंगे सरहम पूरे पांच पूरे पांच चाप्टर करेंगे उस में से जो जो चीजे इस परसेंट आउट पूर्पूट तब आएगा जब आप घर पे ही जाके आज वापस से बस वो चो इम्पोर्टन आपको कर वाद दूगा उतना पर बस एक बार आप पढ़ ले आपके रिस्पेटिव टीचर के नोट से या मोड्यूल से एस दे केस में भी क्लियर है मालिक तो आपने मेरे से पढ़ा नहीं पढ़ा इस पॉइंट पर कोई रेलेवेंस ही नहीं है यह जो कॉंटेंट है यह अल्मोस्ट एवरीटिंग विल भी कवर्ड बरे और एक अब्जेक्टिव याद रखना जनरली ऐसा होता है जब हम कॉंट बुलातियम अगर जाने का नहीं बरे वह कितना भी बुलाएं उदर से मेसेज आएगा आपको हाई बेभी आएं फ्री केन यू काम उसको बलना बेटा ड्रीम्स आर मोर इंपोर्टन देन यू तो अभी आज का दिन आपका भाई बेहन बॉइफ्रेंड गल्प्रेंट सब मे है इसका मतलब यह नहीं है कि सब मैं है 100 फोकस करना कुछ जगह पर ऐसा हो सकता है कि लिटरली बोर हो जाए अफ्रंट बोल रहा हूं क्योंकि यार कमान थेरी है पट चुप चुप टिका के रहना at the end of the day तुमको भयानक मज आएगा तुम बोलो कि भाई फोल रिस्पेक्ट है ठीक है चलो चालू करेंगे सबसे पहले मैं आप सभी को बता दू एकनॉमिक्स में कितने चैप्टर है और उसको कितने युनिट्स में डिवाइड गया है मैं आजूम कर रहा हूं कि आपको कुछ नहीं पता इवन दो आपको सब कुछ पता है पर कुछ नहीं पता है यह एकनॉमिक्स मुझे याद नहीं आ रहा है एकनॉमिक्स कितने मांक्स का है 60 मांक्स का है अच्छा चलो जल्दी बताओ यह 60 मांक्स के लिए आने वाला है आप सभी बना ले तेको क्लियर कट आड़े आईडिया आजाएगा कौन से यूनिट का कितने पाट का क्या इंपोर्टन्ट है ठीक है तो आज के दिन रुखना नहीं कुछ भी नहीं हातों को शांतीर में रखना ही नहीं तो चैप्टर नुम्बर वन के दो यूनिट है यूनिट वन यूनिट टू मालिक जान से सुन चैप्टर नुम्बर वन के दो यूनिट है यूनिट वन यूनिट वन यूनिट वन टॉक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् एकनॉमिक्स लिख लिए बटा चाप्टर नूम्बर टू इस इंपोर्टन तो अगर देखा जाए मैक्सिमुम कोश्टन आपको चाप्टर नूमबर टू और चाप्टर नूमबर थी से मिलते हैं क्योंकि टेक्निकालिटीज भी सब वहीं है इसको अगर सही तरीके से पढ़ना है पहले यह पढ़ना फिर यह पढ़ना और फिर यह पढ़ना अगर चाप्टर नूमबर टू को दिल में बसाना है पहलेकंजूमर जKayओ Dear Convene से सप्लाइय मैं जाओ ये उतरीका है इसको पढ़ने का तीसरा चाप्टर नमबर थ्री दो यूनिट पर बात कोती है एक बात कर रहा है प्रोडक्शन पर दूसरा बात कर रहा है कॉस्ट पर एक बात कर रहा है प्रोडक्शन पर दूसरा बात कर रहा है कॉस्ट पर इसमें महनत यहां लगती है तो focus जो होना चाहिए वो unit 2 पे ज्यादा होना चाहिए production इजी concept आ जाता है unit 4 के अगर मैं बात करूँ, Set Unit 4 के अगर मैं बात करूँ, price, market, determination of price and market, मेहनत यहां लगेगी कि कौन से market में price कैसे determine होगी, बरे-बरे, मेहनत यहां लगेगी तो जो actually highlighted point है, जो actually आपके you know important point है वो आपको बता रहा हूँ and last है business cycle, दुनिया का सबसे easy topic, बरे-बरे business cycle, अच्छा जी आज अगर possible हुआ, तो मैं आपसे हर topic के end के बाद, 5 minute के relaxation session के time पे आपको बोलूँगा mobile निकालो और mobile निकाल के बोलूँगा recording option on करो, उस chapter का audio revision भी तुरंट करवा दूँगा, ठीक है, वो भी तुरंट हो जाएगा, तो 5 minute का relaxation हो जाएगा, और काम भी हो जाएगा, are you ready, बरे-बर मालिक, बरो सरस्वती माता की, जे, let's start, सबसे पहले अगर मैं बात करूँ, तो आपका चा बालू होता है, chapter no.1, और chapter no.1 के अंदर भी आपका start होता है, unit no.1, chapter no.1, unit no.1, बरे-बरे, ये आपको सबसे पहले economics क्या है, economics की problem क्या है, और economics की problem के साथ-साथ उसकी features and characteristics के बारे में बताता है, तो economics, economics, economics की अगर मैं बात करूँ भाई साब, economics यह जो word है, यह कहां से आया ह है, economic, a Greece word है, Greece के लोगों ने दोई काम किया था, दूसरा था word banana, Greece के लोगों ने किता काम किया था, दो, दूसरा कौन सा था, word banana, पहला नहीं पूछते, so economics, arise from Boluida, Greek word, anyone, oikonomia, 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 which means, the law of, household, which means, the law of household, तो economics, जो शब की शुरुवात हुई है, economics, जो शब्द की शुरुवात हुई है, यह हुई है, एक Greek word से Greek word है, oikonomia, and oikonomia stands for law of household, oikonomia stands for the law of household, अच्छा जी, तो economics की हमें जरुरत क्यों पड़ी, अच्छा, economics जो यह शब्द है, मेरे बात समझना मालिक, economics जो यह शब्द है, यह क्या अचानक से आया है, या किसी ने introduced भी क्या था, यह इंडिया में है, यह हमेशा से था, yes, यह इंडिया में हमेशा से था, आप लोगों ने सुना होगा एक महान व्यत्ती जो हमारे इंडिया से है, चानक के जी, इन्होंने अपनी बुक लिखी थी, अर्थाशास्त्र, इन्होंने अपनी बुक लिखी थी, अ फादर ओफ इकनॉमिक्स फादर ऑफ इकनॉमिक्स न hrage यह दिया गया है यह दिया गया है बाबा इड़न सुमित को बाभा आप यह पूछेंगे बात को यह दीया आप सर for न लॉचिक भी वैटा एसा नहीं हां लॉचिक भी तो रहे सर आखिर बाबा एडम स्मित को इतना बड़ा ताज दिया क्यों देखिए बाबा एडम स्मित में ना एक बुक लिखी थी इनकी बुक का नाम था नेचर एंड कॉजेज ओफ वेल्थ ओफ नेशन रुकना नहीं बिटा सीधा सीधा दना दन लिखते जाना यह सारे जितने भी पॉइंट है यह सब मेजर एमसी क्यों के पॉइंट है वह लिखेंगे बाकी कुछ लिखने भी नहीं वाले हम सो बाबा एडम स्मित को इतनी के बारे में सूचता था शिर्फ अपनी इंकम और अपने खर्चे के बारे में सूचता था देश की इंकम या देश के खर्चों के बारे में कभी सोचा ही नहीं जाता था और बाबा एडम स्मित को इतनी इज़त इसलिए दी गई है क्योंकि Nature and Cause of Wealth of Nation इन्होंने Personal Income की तो ब मैं बात ही नहीं करते थे, in short, economics पहले सिफ micro था, इन्होंने micro के साथ साथ macro aspect दिया, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ, economics के कितने पाट हुए बेटा, economics के कितने पाट हुए, दो, micro and macro, economics के कितने पाट हुए फिर, दो पाट हुए, micro and macro, micro talks about individual, whereas macro talks about aggregate, यह बड़ी हो के MCQ बनती है, यह बड़ी हो के कौन बनेगी, MCQ, so economics में, micro talks about individual, whereas macro talks about aggregate, yes or no, अच्छा जी सर, सर मुझे एक बात बताईए, कुछ और चीज़ें आप लोगों से पूछते जाऊँगा, आप ही economics बनाएंगे, economics is applicable only to profit-making organization, say yes, say yes, say yes, क्या सिफ profit-making organization economics use करेंगे, ना मुनना ना, profit-making as well as, loss-making नहीं, non-profit-making organization, यहने देखिए, non-profit-making organization as well as profit-making organization, क्या दोनों भी economics use करेंगे, yes, हां हां आ रहा हा रहा हा एक सवाल आ रहा है मेरे को, मेरे को ना SM sir कह रहे थे, SM sir कह रहे थे मेरे को, उन्होंना मुझे कहा, देख बिटा, economics is only useful for government organization, is it also useful for private organization, बहुत बढ़िया, अच्छा जी, economics is relevant only to one country, no, is it restricted to one country, no, it is restricted to pan world ya pan countries, yes, so, हां एक मनिट, economics में हम सिर्फ economics पढ़ते हैं, दूसरे subject के discipline नहीं चाहिए, दूसरे subject के knowledge की क्या ज़रत है, है ज़रत तुम्हें, जैसे कौन से subject के knowledge की ज़रत है, तुम्हें आच्स, मैट्स, दुनिया के तो formula दिए रहे हैं यहांपर, maths की ज़रत है, क्या तुम्हें कुछ accounts की ज़रत पढ़ेगी, तुम्हें हर subject है, तुम्हें states की ज़रत पढ़ती है, maths की ज़रत पढ़ती है, एनालेसिस की ज़रत पढ़ती है, capital budgeting की ज़रूद पढ़ती है, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ, institute ने एक बार पूचा था, is economics multidisciplinary, economics is multidisciplinary, इसमें बहुत सारे चीजों का knowledge लगता है, तो कुछ बाते हमें और समझ बहुत है, पहला, economics is multidisciplinary, economics is multidisciplinary, economics is applicable to profit-making and non-profit-making organization, it is applicable to profit-making and non-profit-making organization. profit-making and non-profit-making organization, तो यह multidisciplinary है, अच्छा, it is applicable to government-oblique-private organization, it is applicable to government-oblique-private organization, तो यह government organization को भी applicable है, private organization को भी applicable है, में कहें मन तो, एक इचारू का, इचारू का, इचारू का, सर, मेरे कुना अभी शेक सर कह रहे थे, economics is also a science, क्या आप बात कर रहे है, सच्ची, is it also an arts, arts क्यों, science, because we apply it, we prove the theories, arts इसलिए, because it is applicable for practical situations, so economics if theory है या हम इसे apply भी करते है, क्या मैं इसे applied economics बूल दू तो आपको तकलीफ तो ना हो जाएगी, so can I say economics is also called as applied economics, because we apply economic theory into practical, so economics is also called as applied economics, economics is also called as applied economics, economics is science and arts, commerce में तो हम इसे पड़ी रहे है, it's a science, it's a art, कोई बच्चा ऐसा दिल में सोचेगा चोड़ना है यार क्या लिखना है, लिखते रहे, क्या होता है मेरे डाड कहता है सव बकी एक लिखी, बोल दोगे याद नहीं रहेगा, देख लोगे याद नहीं रहेगा, कर लिया सब याद रहेगा, अरे, practical is more important than theory, no, तो करना जाद है important है, डेखने से और सुनने से, ठीक है, याद रखे, I am responsible for what I said, not what you understood, मुझे पता है कली आपका मैच्स हुआ है, आज सुभा भी हुआ है, तब ही बोलो यह सब क्यों सूज रहे हैं, अच्छा जी, सर मुझे एक और सवाल आया था, बहुत जोर से आया था, तो आपने इसे applied economics कहा, आपने इस applied economics कहा, तो क्या मैं कह सकता हूँ, it is pragmatic in nature, apply किया मतलब आपने theory को practical में apply किया, apply किया मतलब it has a more practical approach just than theoretical approach, so economics, economics is pragmatic, pragmatic का मतलब क्या है, practical, अच्छा, economics only contain micro not contain macro, or it contain more of micro or less of macro, कुछ MCQ पढ़ावा लग रहा है नहीं है, आपको अब तक समझ नहीं आया है, मैं आपको सीधा MCQ के साथ साथ concept पढ़ा रहा हूँ, आपको अब तक नहीं समझाओ, मैं सीधा MCQ के साथ साथ concept पढ़ा रहा हूँ, module में यह MCQ दियावा है, right, so point is, economics के अंदर में, अब इस चीज के लिए मेरे को एक पहला basic concept पढ़ना पढ़ेगा, what is the difference between economics and business economics, अगर आप यह book उठाके पढ़ेंगे, यहाँ पर business economics लिखा है, economics नहीं, क्या लिखा है यहाँ पर, business economics, अब आप यह पूछेंगे, economics और business economics क्या दोनों अलग-अलग चीज़े हैं, हाँ, economics, Baba Adam Smith कह गए, Baba Adam Smith कह गए, economics is about three things, पहला, production, दूसरा, consumption, and तीसरा, transfer of wealth, कुछ याद है, पहला है, Baba Adam Smith economics को define करते है, economics में 3 important चीज़े होती है, पहला होता है, production, capital goods or consumer goods, दूसरा होता है, consumption, for rich or for poor, transfer of wealth, एक economy work ही तभी कर सकती है, जब एक जगह से चीज़े, दूसरे जगह पे root हो जाए, right, what is business economics, we apply economic theory into practical decision making, economics के अंदर में हम पूरे देश की बात कर रहे, national income, gross national product, GDP, हम पूरे देश की बात कर रहे, आप कौन सा course करने आए हो, CSA, CSA में, आप CSA करने आए हैं, आप धान से सुनिएगा, business economics, आपको आपके देश के लेंदेन नहीं है, आपको professional बनाया जा रहा है, professional बनाया जा रहा है, मतलब you have to more think about micro rather than macro, आपके देश के पंचाईती से लेंदेन नहीं है, कि भिया, इस industry में क्या हो रहा है, उस industry में क्या हो रहा है, आपको लेंदेन है, मेरे client का production, consumption and wealth कैसा चल रहा है, तो आपको देश से लेंदेन नहीं है, मेरी बात समझेगा, you are a professional और professional की case में आपको क्या बनाया जा रहा है भिया, individual का देख, business का देख, to economic theory उटा, तेरे client के लिए apply कर and that's why, that's why business economic contains more of micro and less of macro economics, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको micro पढ़ाया जाएगा, आपको macro भी पढ़ाया जाएगा, concept, बच्चे concept, पहले 4 chapter आपके micro है, chapter number 5 आपका macro है, पहले 4 chapter जो है na economics में, यह आपके micro है और जो 5th chapter है business cycle, यह macro है आपको, समझ में ही बात, so, so, मेरा बच्चा फटा फट एक बार revise करेगा, economics को, हम Greek शब्द में क्या कहते थे, economy, father of economics Adam Smith को बोला गया है, nature and causes of wealth नाम की book में, nature and causes of wealth नाम की book में, say yes or no, yes, यह book कब निकली थी 1776, इस पर भी एक बार MCQ पूचा जाता है, right, economics जो चीजों का combination है, पहला micro, दूसरा macro, micro talks about individual unit, बलकि macro talks about aggregate unit, ठीक है, it's a multi-disciplinary concept, applicable to profit making and non-profit making organization, applicable to government as well as private organization, it is also called as applied economics, क्योंकि हम theory को कहें में apply करते है, practical decision making, इसलिए इसे applied economics भी कहा जाता है, इसे science और arts भी कहा जाता है, इसे क्या कहा जाता है मालिक, science और arts, हाजी, economics is practical in nature, it is pragmatic in nature, इसमें practical issues आते हैं तो pragmatic in nature, economics और business economics में फरक्या है, economics talks about the national thing, production कैसे होना चाहिए, consumption कैसे होना चाहिए, transfer of wealth कैसे होना चाहिए, business economics को पूरे देश से कोई लिन निन नहीं है, यह बोलता है यह तेरे client के लिए तिरे को क्या करना है, तो यहां की कुछ theory उठा कि हम यहां apply कर देते हैं और उसका business decision making करते है, ओ, business decision making, याद है chapter number one में decision making भी आया था, चलो decision making, आप मुझे बताईये, decision making is selecting a decision or selecting the best out of available decisions, so it talks about आप सारे alternative check करो और उनमें से जो best रहेगा आपको वो select करना है, and that's we call as a decision making, so what is decision making, decision making refers to the process, decision making refers to the process of selecting an alternative which provides more efficient means to attain desired end, जो आपको सबसे ज्यादा satisfaction दे, वो select करो, क्या select करोगे जो आपको एक मिनिट, इसमां हसने जैसा कुछ नहीं है, चैप्टर no.2 तुमें यही सिखाएगा, utility, satisfaction, आदमी consume करता ही क्यों है, satisfaction, बरे बरे, तो ऐसी चीज करने से जहां से आपको कोई satisfaction ही नहीं आए, इसमें आपका यूटिल्स क्या होगा, जीरो, आपका यूटिल्स बढ़ाना होगा, so decision making क्या है, decision making है, बहुत सारे alternatives available है, वह ऐसा नहीं होता है, वह लड़की जाती है shopping करने के लिए, और सर मेरा भरोसा तो इंसानियत से तब उड़ गया, मैं एक बार मैं मेरी धर्म पत्नी के साथ चले गए shopping करने के लिए, मा कसम, वाइट में कैसे कलर होते हैं, वाइट में कलर होते हैं, उस दिन ये लोग ने बताया, ओफ वाइट, पेल वाइट, lemon, lemon white, lemon yellow होता है, lemon में भी white होता है, लड़को, white कितने कलर के होते हैं, अब इंसानियत, इंसानियत खत्रे में थी जब मेरी वाइट ने पूछ लिया, अब ब्लाक में कलर दिखाओ, ब्लैक में कैसे कलर हो सकता है बे हाँ जेड ब्लैक बोलो न कार्बन ब्लैक चार्कोल ब्लैक बात समझ रहे हो तुम यह लाइन न लडकों के लिए नहीं है यह सिर्फ लडकियों के लिए है लडकों के लिए ब्लू हमारे लाइट ब्लू या दर्क ब्लू होता है खतम विशे कितना सिंपल है लाइफ ब्लू है इनके लिए अलग अलग ब्लू है अब मुझे बताओ इसी चीज को बस आगे की लाइन से जोड़ता हूं मजा आ जाएगा दिल तक पहुचेगा अब मुझे बताओ अब लडकी को ब्लू में ही पांच अलग ब्लू में सिलेक्ट करना है पर्शन ब्लू रोयल ब्लू सियान ब्लू डायक ब्लू लाइट अब बताओ लड़की लड़की शॉपिंग करने जाएगी लड़की शॉपिंग करने जाएगी भाया अब ब्लू कलर भाया अब बंदी शॉपिंग करने जा रही है अच्छा मैंने आपको पहले बोला था इधर कुछ भी हो सकता है और किसी भी लड़का लड़की ने बुर जाना तरीक ही ऐसा है अब विचारी जाएगी उसको ब्लू में सिलेक करना भाया इस ब्लू में ब्लू दिखाओ बताईए क्या उसके लिए डिसिजन लेना आसान है या कॉंप्लेक्स प्रोसेस है फिर कितनी कॉंप्लेक्स प्रोसेस है इससे हमें हमारा इख या इससे क्यों मिलता है डिसिजन मेकिंग इजञ नेक्स प्रोसेस सिजन लेकिंग इजह वॉल में सार कि दिखाओ इंधा लिट किसंते कॉंप्लेक्स सिलेक्ट इस बात का क्या लोजिक है आई लाव यू एज फ्रेंड क्यिंắn से सी इस का में तो सब डिसिजन मीकिंग asiम प्रसस्टर से या कंपलेक्स प्रिसेत सी इसमौ25-स इस नॉट स्टेट फ़ेट फर्वर्वर्ड नी बूलेगी इलेक हो ऐगे हो इसे इसान फ्रेंड फ्रेंड हॉ और एसी नाय प्रफॉड रवड न ए इसी अब नहीं मा अच्छा एंड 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 इसीजन मेकिंग अच्छा मुझे एक बात बताओ लड़की जा रही है वापस अपने एक्जांपल में आते हैं एक्जांपल से आपको लाइन सम्झा दूंगा ध्यान से सुनना तो यह लड़की गई लड़की ने मुला भाया इसमें थोड़ा सा लाइट कलर है यूनों विच्विल सूट मैं बैग फिर उसके मन में आता है छोड़ना यार थोड़ा सा डिफरेंट दिखेगा तभी तो अच्छा लगेगा यह नों साड़ी के साथ इसे चुननी तभी तो थोड़ा अच्छा लगेगा तभी तो थोड़ा मजा आएगा अब मुझे एक बात बताईए स्ट्रेट फारवड तो था ही नहीं डोंट यू थिंग इस डाइनामिक ओल्सो एवर चेंचींग पहले दीदी ने मन बनाया यही वाला ले ले लेते हैं फिर दीदी मन बनाया दूसरा ले लेते फिर दीदी बोलती ही छोड़ना अलग कैसे दिखेगा आए सो क्या मैं कह सकता हूं दीदी के लिए डिसिजीजन मेगिंग कैसा प्रोसेश है विटा डाइणामिक प्रोसेश है इतना आसान थोड़ी ने लगोग के इत्ता दिमाग फोड़ी न लगाते हैं पिचारों के कपड़े भी अपने मन से सिलेक्टेड नहीं रहते हैं मम्मी ने सिलेक्ट कर दिया काम खतम क्या को इत्ता लफड़ा चाहिए सही है कि नहीं? अच्छा जी सर क्या मैं कह सकता हूं यह जो डिसिजन मेकिंग है इस यूसफुल फॉर मैनेजर्स अट और लेवल इस यूसफुल फॉर मैनेजर्स अट अल्स लेवल ा और डिसिजन मेकिंग करता कौन है मैनिज इस पए आपके मोडिल में question है इन डिसिजन मेकिंग ओनली ओनर्स आर इन वाल रोनली मैनेजर्स आर इन क्वाल word आर इन वाल नो फॉञ जवाबना थिए बोख तो मैनेजर्स डेकर अल्लेल इसलिए ये रूल यूज किया जाता है, is that done Malik? चलो, बहुत बढ़िया, बढ़ते हैं आगे, अब तक हमने देखो, हमने economics का basic पड़ा, दूसरी चीज़ हमने decision making पड़ी, अब हम तीसरी चीज़ पर आ रहे हैं, अब हम तीसरी चीज़ पर आ रहे, fundamental problem of economics, economics का एक बहुत बड़ा fundamental problem है, बताएए क्या, बताएए क्या, क्या मैं कह सकता हूँ, human wants are unlimited and means, means का मतलब क्या होता बड़ा, resources, resources are, बोलो, scare, बरबर है, आजी, तो basic fundamental problem of economics क्या है, human wants are unlimited, problem यह है कि हमारी जरूरते जो है, यह खतम ही नहीं होती, पहले यह चाहिए, तो फिर यह भी चाहिए, यह चाहिए, यह चाहिए, यह चाहिए, खतम नहीं होता, साब, हर एक बार हमारी इच्छाएं बदलती रहती है, यह चाहिए, यह चाहिए, शायरी से कहना चाहूँगा, जरह ध्यान से सुनना, कुछ लोगों ने अल्रड़ी सुना होगा, ठीक है, और जो लोग शायरी में पहली पहली बार आए हैं, बिटा, शायरी चुरू होती है, उससे पहले इर्षाद होता है, फर्स्ट परग्राफ के बाद समझाए नहीं समझाए वावा होता है, और एंड में अगर दिल तक लग गई दर्द वाली थी तो बहुत दर्द, नहीं तो शानदार, ठीक है, यह बेसिक्स ओफ शायरी है, क्यूंकि ठीरी सब्जक पढ़ा रहा हूं, मेरे को आपको बीच- बीच में जगा के रखना जरूरी है, तो यह सब जरूरी है, हो सकता है, एंड में आपको ऐसा लगे, क्या टाइम बाद है, तिरसे ज्यादा मेरे को पता है क्या करना है, बरे-बरे, हाँ, तो कुछ इरिशाद करना चाहूंगा, ध्यान से सुनना, प्यॉर्ली बेस्ड ओन कंसेप्ट, के हर उम्र में होते है, शौक जुदा जुदा, हर उम्र में होते हैं शौक जुदा जुदा पहले खिलोने फिर माशुका फिर रुत्बा और फिर खुदा खुदा पहले समझाने दो उम्र के साथ आपके शौक बदलते रहते हैं हर उम्र में शौक होते हैं जुदा जुदा पहले खिलोने बच्पन में क्या चीए था खिलोने लड़की भी बार भी से खिल रहे थे पता नहीं था करना क्या है पर खेल तो रहे थे हर उम्र में पहले क्या चाहिए थे खिलोने फिर अभी आप उस एज में आये हों आप जिस एज में आये हों चाहिए माशू का प्यार बरे फिर तीसरा एक हमारा यह जाता है यह प्यार बहुत हो गए सब मूम आया है रुद्वा पर यह अपने दादा वाली है एकंप खुद्वा ए शब मूम आये हैं तो हर उम्व में होते है शौक जुदा जुदा एक मिंट एक मिनट अम सथिक मैं हर उम्र में अपनी व्न्स लिमटेड आरिक अ क्रिकेट की पॉल मिच जी तबद्ड भीरीच था मारियो ऑल डू कि कलर रहे अरे भाई वांस है वांस हरेक के अलग हो सकती है बात समझना वांस हरेक के अलग हो सकती है पर वांस तो हमारी बदल रही है कि नहीं बदल रही है यह चीए तो यह भी चीए वो भी चीए पॉंस हमारी भी बदल रही है पहले खिलोने चीए ते फिर माशुका चीए पिर रुद्वा चाहिए था पॉइंट ये है यूमन वांट्स अर अनलिमिटेड अब आप ये पूछेंगे सर वांट्स में क्या क्या आता है जरूरत ये मतलब क्या जरूरत ये कई प्रकार की होती है इंसान को पहली होती है फिजिकल नीट्स आप कहीं दूर जाएं उससे पहले मैं यही रोक लूँ पहला जो आपने सोचा वो सही है मैं दूसरे से स्टार्ट करता हूँ पहला जो आपने सुचा सही है अरे है ना पहला है फिजिकल नीड जैसे आपको खाने की जरूत है फूड की जरूत है शेल्टर की जरूत है तो दूसरा तीसरा चौता समझ में आ गया तुमको तो पहली नीड है यूमन की फिजिकल नीड दूसरी नीड है साइकोलोजिकल दूसरी नीड है उसकी साइकलोर्जिकल नीड अगर आप चाप्टर नंबर टू के यूनिट नंबर टू का कंजूमर पड़ोगे तो वहां पर वह कहता है वांस मेजर ली तीन प्रकार के होती है नेससरी कमफर्ट से लक्षरीज मैं बस उसी को अलग शब्दों में कुछ एक्स्प्लेइन कर रहा हूं पहले वांस दूसरी होती है साइकलोजिकल नीड अच्छुली आपको इसकी जरूत नहीं है और साइकलोजी कहती है कि नहीं यार यह तो होना ही चाहिए आपके घर का टीवी अच्छुली उसको दिन मर को करने चाहिए हर तरह के कि सो यह है साइकलोजीकल नीड उसको मिला मुझको भी चाहिए है साइकलोजीकल नीड कुछ चीजे सोशल नीड में आती है कुछ चीजे आपकी सोशल नीड में आती है लोग आपको विजिट करते हैं आप लोगों कहां जाते हो तो कुछ चीजे आट में डिवाइड क्या गया है पहला नेसेसरीज, food, clothes, shelter, etc. दूसरा बोला है comforts और तीसरा बोला है luxuries, ठीक है, तो यह wants, resources, अब आप यह पूछेंगे, सर, resources कौन से, resources मतलब 5M, men, money, machine, material, methods, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो chapter number 4 यही पढ़ाएगा हमें, यह chapter number 2 में पढ़ेंगे, यह chapter number 4 में पढ़ेंगे, तो पांच तरेके के resource होते हैं, भही अप men, money, machine, material, method, यह chapter number 4 में दिया है, यह chapter number 2 में दिया है, अगर देनमेंटर, चलो, हम chapter number 1 का unit number 1 खतम करने आ रहे हैं, लास्ट पॉइंट के साथ, अगर आप देखोगे और थोड़ा बहुत भी अगर आपको याद होगा, तो हमने chapter number 1 का unit number 1 पूरा अल्मोस्ट 80% खतम कर दिया, एक लास्ट कंसेप डिसकस करना है, एनिवन, micro and macro, यहां आपका chapter number 1 का unit number 1 हसते खेलते खतम हो गया, इसको आपको पूछा जाएगा, nature of business economics, business economics के nature कैसे है, दो प्रकार के बिटा, micro or macro, it study the behavior of individual, macro it study the behavior of aggregate, here the focus is on small number, focus is on large number, आपको पता है, examiner आपको micro micro नहीं पूछता, इसके example पूछता है, इसके example पूछता है, example देदेगा बूलेगा बता, यह micro में आता है यह macro में आता है, जैसे की, behavior of firm, behavior of firm, location of industry, location of industry, product pricing, product pricing, consumer behavior, macro में क्या आता है, national income, national output, value of currency, etc. we have, एसो नो मालिक, चलो जी, यहां पर आपका chapter नंबर वन का unit नंबर वन का unit नंबर वन क्या होता है बिटा, खतम, यहां से हम चालू कर रहे हैं हमारा unit नंबर टू, अगर आप देखोगे unit नंबर टू में सबसे पहला concept आता है basic problem of economy, किसी भी economy की किसी भी economy की अब अगर आप देखोगे यह unit number 2 फिर से हम macro में चल जाते, unit number 2 हम micro से निकल के फिर macro में चल जाते, कि एक economy की basic problem क्या होती है, मालिक एक economy की basic problem है, 4 सवाल, there are 4 questions, चलो everyone, what are those 4 magical questions, पहला what to produce, रुको धीरे धीरे जाएंगे, हर economy ध्यान सा सुनना, एक ऐसा चार्ट बना करके दिता हूँ कि आपका पूरा maximum part cover हो जाएगा, सबसे पहली बात आती है what to produce, every economy has to decide what he wants to produce, right, so every economy, every economy must decide, every economy must decide what to produce, हर economy को खुद से decide करना पड़ता है, कि भी यह what to produce, what to produce में दो part आते है, पहला capital goods, दूसरा consumer goods, everybody, तो यहां पर दो तरके क्या part आते हैं, एक, economy को decide करना पड़ेगा, what they want to produce, capital goods, should they produce guns, और should they produce breads, क्या था रहे, module का same example, तो हर economy को decide करना है, जैसे अगर आप देखोगे, USA, Russia, Germany, they produce capital goods, while consumer goods कौन produce करते हैं, आप देख लो, अपन इंडिया में mostly consumer goods produce करते हैं, mostly not only, mostly हम यह produce करते हैं, तो हर economy को पहले यह decide करना है, कि किस तरीके के, you know goods को produce करेंगे, are they creating capital goods, or they want to create consumer goods, दोनों में से कोई भी एक चीज़ क्या करो, decide करो, तूसरा आता है, how to produce, तूसरा आता है, how to produce, that is, the method of production, यहां हम बात करने वाले है, method of production पे, कौन से, कौन से दो method है बटा बताओ, या तो labor intensive, या तो capital intensive, या तो labor intensive, या तो capital intensive, दो method है, आपको कोई भी apply करना होगा, sir कौन से method, depend करता है, available क्या है, factor या product क्या बना रहे हो, आप क्या product बना रहे हो, इसके ओपर depend करेगा, कौन से method को choose करोगे, what to produce, how to produce, third question, for whom to produce, आखिर किस के लिए produce करना है, for whom to produce, पहला rich, दूसरा poor, हर economy को यह decide करना पड़ेगा, कि आपके जो goods बना रही है economy, यह खरीदेगा कौन, जैसे USA वाले हमेशा rich के लिए product बनाते हैं, Microsoft, Apple, यह यह सब rich के लिए बनाते हैं, poor के लिए फिर अपना India आ गया, China आ गया, Bangladesh आ गया, poor के लिए product बनाता है, and last allocation of resources, allocation of resources, for current and future consumption, तो हर economy को सबसे पहले decide करना पड़ेगा बिटा, हर economy को सबसे पहले decide करना पड़ेगा बिटा, कि यह वो किस के लिए work कर रहे हैं, yes, so what to produce, how to produce, for whom to produce an allocation of resources, यह चार question हर economy के सामने आता है, yes, और यह questions को solve करने के लिए, they have to have an economic system, और इसे कैसे चेक किया जाएगा, उनके economic system से, कैसे चेक किया जाएगा बिटा, उनके economic system से, याद होगा तो chapter का second part, economic system पे बात करता है, economic system, what do you mean by economic system, economic system refers to, refers to, the arrangement of, production, and distribution of goods, it talks about the arrangement for production and distribution of goods, in a society, मुझे कुछ याद नहीं आ रहा है, economic system तीन प्रकार के होते हैं, capitalism, socialism, mixed economy, छीक है, capitalism, socialism, mixed, आपको याद होगा, तो यह तीनों को जैसे एक्स्प्लेइन कर दोगे, आपका chapter खतम, अच्छा, इस concept को module में क्या बताया, पहले उनने capitalism बताया, फिर उसके characteristics बताया, फिर इसके merits बताया, फिर इसके demarriage बताया, बरबर majorly chapter को इस तरह से end किया गया है, तो आपको इस तरीके से workout किया जाता है, अब ध्यान से सुनना, चलो, अपेन नीचे रख दो, अपेन नीचे रख दो, आप और मैं बाते करते रहेंगे, capitalism हाँ, मैं को दर्शन सर बोल रहे थे, capitalism मतलब वो, जहां means of production, किसके हाथ में है private, नहीं नहीं गवर्मेंट एंटिटी के हाथ में है, नहीं, सो मतलब means of production, is held by private entity, held by government, बुक में इसको state लिखा जाता है, and this is held by both, अच्छा, बहुत बढ़िया बिटा, अब आप मुझे बताईए दूसरी बात, अगर capitalism है, चलो सिर्फ capitalism पे बात करते हैं, capitalism पे बात करते हैं, मतलब major means of production किसके पास में है, major means of production किसके पास में है, private entity, अब अगर कोई private entity है, तो आप मुझे बताईए, वो profit के लिए काम करेगा, या non-profit के लिए काम करेगा, यानि क्या मैं कह सकता हूँ, भाई का objective, objective is only profit, या ऐसा भी कह सकता हूँ, profit is deriving force, ऐसा भी कह सकता हूँ के दोस्त, profit is driving force, अच्छा मुझे बताऊ, अगर मैं सिर्फ profit के लिए काम कर रहा हूँ, तो मैं labor को अच्छा treatment दूँगा या labor exploitation होगा, तो here labor, exploitation रहेगा ही रहेगा, यहां labor exploitation रहेगा ही रहेगा, आप मुझे बताईए अगर आप capitalism में हैं, profit के लिए work कर रहे हैं, organization ही profit के लिए work कर रहा है, यह speed growth देगा या slow growth देगा, objective है, जित्ता ज्यादा company manufacture करेगे, manufacture कर ही profit के लिए रही है, इतना ज्यादा profit आएगा, government को उत्ता ज्यादा taxes मिलेंगे, overall economy grow करेगी, तो growth is, growth is speed, growth कैसी हो नहीं है, speed, तो क्या मैं ऐसा भी कह दू, technological progress भी speed रहेगा, ज्यादा production करना है, profit ज्यादा बनाना है, तो नहीं नहीं technology भी लाओगे, so, technological progress is high, technological progress भी कैसी रहेगी, high, अच्छा मुझे एक बात बताओ, आप काम ही profit के लिए कर रहे है, काम ही आप profit के लिए कर रहे है, बरबरे, तो, will there be equality और inequality, why inequality, अरे inequality रहेगी सेट, क्यों inequality रहेगी, आप बोलोगे भीया, जो मेरा capacity है, जिसके पास buying capacity है, वो मेरे लिए काम का आदमी है, मेरे को यहां पे, सबके लिए धरमशाला तोड़ें खुलनी है, जो मेरा product ले सकता है, मेरे लिए वो काम का आदमी है, यहने, क्या मैं कह सकता हूं, अमीर वहां पे और अमीर बनेगा गरीब और गरीब, येस, तो क्या ऐसी economy में, मैं यह कह सकता हूं, बल्मादा'sवे सकता है, तो दूजएड बुल्मादा कम यह है है, तो आदे क्र यह है दो मे मादिए घ्लूवट तो ब्युवर्टाओवन ट जारावैसाथे ृहां प्रपर्यशन कंवेर टो इस खाल प्रृड़पती, 又 हमें higher Yes or no? Tôi Have Hai Right to Property एपनीption खुद रख सकते हैं Leo नाम से रख सकते हैं र सिर्शोर्स जो production है ये अपने नाम से ओन कर सकते हैं आपको नहीं लगता आगाँ अगर अगर के लिए काम कर रहे हैं तो जो consumer चाहेगा वह हमें करना होगा इस consumer a king अंडर कैपिटलिजम, यह एमसी क्यों है, कंज्यूमर इस किंग वर्ड लिखा है कंज्यूमर सौवेनिटी, जैसा कंज्यूमर चाहेगा वैसे प्रोडक्ट बनाएंगे, स anno हमनए कोई यहाद आ रहा है, यहाँ पे गोँड में से रहाल है, यहां पे गोँड मनें रथी नगी, रहथी हैं लेस कंट्रोल, चौ, अन्डर पैसलिजम, ऑप्शन बाल बातल भर्ड अन्जरीας मैं बातल द्द प्रोड लिख कंट्रोल कम ल certaines już, सब्सक्राइब और की वाद सो गौवर्मेंट हैस लेस कंट्रोल यह इतने पेज पड़ोगे उससे अच्छा एक साथ एक पेज पेज पे सारे पॉइंट लिग डालो खतम विशे नो इफ नो बट उनली कट टू कर्ट सब्सक्राइब करना है तो सीधा सीधा पढ़ते जानेगा और जो नहीं लिख रहा होगा इमान नारी से बता रहो तुम बिल्कुल जंडू हो तुम बहुत गलत काम कर रहे हो क्योंकि जो लिख रहा है ना उसको समझ में आ रहा है कि पूरे चाप्टर का करक्ज निकालके एक जगह पर ला दिया तुमको पांच-पांच पेज पढ़ने की जुरूत नहीं पढ़ेगी सिप लिखते जाओ दना दन घर पे जाके एक बार भी रिवाइस करोगे काम हो जाएगा अच्छा मुझे बताओ तो क्यापिटलिजम में प्राइस प्राइवेट पार्टी डिसाड करेगी गवर्मेंट डिसाड करेगा या दिमांड एंड सप्लाई के इस आपसे डिसाड होगा दिमांड एंड सप्लाई के इस आपसे डिसाड होगा येस प्राइस इस इस डिटर्माइड पाइड इमांड and Supply. Demand and Supply के इसाफ से क्या decide होगा? Price decide होगा. So, क्या मैं कह सकता हूँ, consumer has choice. अगर consumer king है, तो क्या मैं कह सकता हूँ, consumer has choice. It's her choice. याद रखेगा? Consumer has choice. एक example दे दो, USA. अरे, capitalism का example, USA, USA, so, USA is a example of capitalism. Yes. अच्छा, बताईए, एक line है, true or false में बताईएगा, Capitalism leads to monopolis. How? Capitalism leads to monopolis. Sir, कैसे? Capitalism में organization profit के लिए काम कर रहा. यानि जो organization पहले बना होगा, और profit generate करके बैठा होगा, it is possibility कि वो market में क्या लेके आएगा? Monopolis. वो market में क्या लेके आएगा, बिटा? Monopolis. So, it leads to monopolis. It leads to monopolis. Capitalism over. इसमें और भी point है, आप module खुल के देखो के, और भी point मिलेंगे. ये वो है जिससे पूरा overall concept cover हो जाएगा. Yes. आते हैं socialism पे. चलो, पहले discuss कर लो. बताएए सब, socialism. Socialism में सारे means of production. किसने hold करके रखे हैं? Government ने hold करके रखे हैं? तो, government ने. अब government काम कर रही है. क्या कोई government कभी किसी के profit के लिए काम कर सकती है? या, social benefits. Works for social benefits. अगर social benefits के लिए work कर रहे है. तो, equality रहेगी या, inequality रहेगी? Equality. There will be equality. अच्छा, अब equality है. तो, competition रहेगा या, there is an absence of competition. एक number, absence of competition. क्योंकि सब को बराबरी में मिल रहा है. तो, अब मुझे बताओ, resources कौन ओन कर रहा है? Resources is owned by government, held by government. तू, consumer has choice? No. Sir, example बताईए, North Korea. North Korea, किम जो हूँ? आप अपने मर्जी के हिसाब से कुछ नहीं कर सकते है? आप अपने मर्जी के हिसाब से कुछ कर सकते है? नहीं. Pant उसके जैसे सिला सकते है? नहीं. Haircut, your beautiful haircut he has. ऐसा कर सकते है? नहीं. Channel पर दो ही चीज़े चलेंगी. TV पर दो ही चैनल चल सकते. आप अपने मर्जी से कुछ देख नहीं सकते. YouTube वहाँ पर चलता नहीं. बरे बरे. तो आप डाउनलोड कर नहीं सकते. आपकी लिंक वर्क करेगी नहीं. समझा रही बात? कुछ वीडियोस आप वहाँ पर नहीं देख सकते. वहाँ नहीं तुमने तुम्हारे कंप्यूटर में बनाया होते हैं. पढ़ाई लिखाई के वह वीडियो. वरे वरे फोल्डर फोल्डर के अंदर फोल्डर फोल्डर के अंदर फोल्डर उसके अंदर फोल्डर आकरी में जाके वर्क. नहीं वो वाले या तो आकी मीजा के विष्ट आहा समाझ तो नौर्द गार सैंड BROWN पर आप ग entsprecheda दिर आक और आपसेंस अ अश्चेद न एकूंस अब कुरियस मोध न एकूश कर रहेए वह राएब आपको आपसन्संस अव पशन्सूमर चॉईस यस अच्छा क्या मैं कह सकता हूँ, अब क्योंकि गौवर्मेंट ही सब कुछ कर रही है, there is a Central Planning Authority, जो मिसिंग है Capitalism में, there is Central Planning Authority, there is a Central Planning Authority, क्या मैं कह सकता हूँ, it is a planned economy then, since there is a Central Planning Authority, this economy is also called as planned economy, सारी लाइने MCQ में आई वे आई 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 आप लोगों ने अब तक के बहुत MCQ प्राक्टिस कर ली होगी, आपको ये डारेक्स समझ में आ रहा होगा, हम सीधा सीधा MCQ की लाइन बोलते जा रहे, कंसेप्स के साथ, सर, मुझे बताईए, मुझे बताईए, क्यूंकि, जहां से सुनना, दूसरे तरीके से बताता हूँ, सर, अब सोशलिजम है, ये भाई ने काम किया, ये भाई ने काम नहीं किया, distribution तो equally होने वाला है, दोनों की efficiency का कोई reward है, ये भाई का 10 मिनिट है, भाई का 1 घंटा efficiency है, ये भाई का efficiency 10 मिनिट है, वह भाई का efficiency एक घंटा, कभी कभी देड़ घंटा, आप मुझे बताईए, efficiency का कोई reward है, नहीं, होना तो ultimately equal distribution ही है, विल, विल ही भी motivated to work, ये कभी सोचेगा, नहीं यार चलो आज और बढ़ा के देखते हैं, नहीं, आज और production करके, आज और production करके देखते हैं, ये बोलेगा यार मैं 10 मिनिट में भी semi output आ रहा, मैं एक घंडे की मेनत क्यू करू, आप जा रहा है न, वहाँ आपको जाना नहीं है, आदमी क्या बोलेगा, भाई मैं 10 मिनिट भी मेनत कर रहा तो output उत्ता ही आ रहा, फिट देड़ घंडे मेनत करके logic है क्या, Is labor rewarded efficiently? No, उसको अरे concept में रहे, Is labor rewarded sufficiently? No, वह बोल रहा, भाई 10 मिनिट में भी वह आउटपूट आ रहा, उल्टा वह बाजुवाले को बोलेगा, क्या उख़ड लिया? आरे, वह बाजुवाले को बोलेगा, भाई क्या अकर लिया तुने? ते शी तिरा उटपूट और मेरा उटपूट शी में, वह तो यह बोलेगा, भाई तेरा उटपूट मेरा उटपूट शी में, बता इस में क्या दिफरेंज है? मैंने भी दो उनिट बनाए, तुने भी दो उनिट बनाए तो लेबर efforts are not rewarded are not rewarded based on efficiency same यही line लिखिये है, they are not rewarded based on efficiency अभी मेरी एक बात सुनो, भाई का कितना मिनिट था, 10 मिनिट? उसका था एक घंडा, यह जो इदर अपना गुपता बैठा है ना? गुपता ने कुछीच नहीं किया अभी उसने कुछ भी मेनत नहीं कि तो भी उसको benefit मिल रहा के नहीं मिल रहा? गुपता ने कुछ नहीं किया तो भी गुपता को benefit वे, अब गुपता ने अगर कुछ नहीं किया तो भी उसको benefit है, यानि क्या मैं ऐसा कर लिया मेरा आउटपुट जीओ है तिल आम इन मेनिफिट तिल आम इन मेनिफिट तो लेबर एफिशेंशी आर नोट रवादेड एंड एंड एवरी परसंग शेल गेट मिनिमम स्टांडर्ड अफ लिविंग तै रही बिता ये मेरा इंडिया जो मिक्षिड एक नमी इंडिया यांपे प्रक्षा क्तर आफ्रॉड्ट क्षिट तो इस हाइब बाई प्राइब एस व्ल अ गर्मेंट factor of production is held by private as well as government you do have freedom of property and choice you do have freedom of property and choice you अरे बदाईए आपको नहीं लगता अब आपके पास चोईस है आप स्टी मामंडल में जाना चाहते हो या फिर प्राइविट बस में अब स्टी मामंडल में जाओगे आप शिवनेरी में जाओगे या आप नीता बसस में जाओगे इस यौर चोईस तो you have freedom of property you have freedom of choice यानि क्या मैं कह सकता हू ultimately consumer is benefited क्या मैं कहता हू ultimately consumer is benefited and risk taking is encouraged कि भी या तुम भी operate करो government भी operate करेगी फिर जिसको जो चाहिए वो ले लेगा so freedom of property and choice consumer is benefit risk taking is encouraged but इसमें corruption भी तो हो सकता है कि इसमें corruption भी रहेगा wastage of resource भी रहेगा कि इसमें consumption corruption भी रहेगा wastage of resource भी रहेगा कि येस कि एक बार पढ़ लिजे आपका unit number 2 भी खतम हुआ it took us complete one hour chapter number one over कि एक बार से पल्टा के मैं आपको दो मिनिट का टाइम दे रहा हूं strategic time out सिर्फ अभी ही तुरंत रिवाइस कर लो जित्ता लिखा है strategic time out लो mobile mobile मत देखो एक गंटे में यही का यही सब रिवाइस कर लो शायद अब तीन या चार पेज लिखे होंगे कुछ आपने पूरा चाप्टर आपका यह 3 से 4 पेज में हैं मोटे मोटे तौर पर कि इस दिए बच्चे ऑन लाइन में बैटे बिच्चा मर आ रहा है बच्चे आप लोग ऐफलाइन में जो बैटे मजा आ रहा है मालिक चलते रहो चलते रहो, तो यह टाइम स्टाइजिक टाइम आउट लो तुरंत रिवाईस कर लो फटा फट सारे पॉइंट कि कि कर दो झाल झाल सब्सक्राइब कर दो आप जो आप लिख रहे हो इसके बाद एक पेज ब्लैंक छोड़ दो एक पेज ब्लैंक छोड़ दो वन पेज मतलब वन साइड ऑफ द पेज ब्लैंक छोड़ दो रीजन सेल स्टडी कर रहे हो आपके कोई और पॉइंट ध्यान में है वहां लिख देना यह आपके लिख छोड़ दो ठीक है नेक्स पेज से चालू करो चाप्टर नंबर टू डारेक्ली यूनिट नंबर टू एज आई सेट पहले कंजूमर में घुसेंगे वहां से डेमान वहां से सप्लाइए ठीक है चलो अनौल यूनिट टमबर टू कंजुमर के ब्रबर desapo ऐचाँ जी इस चाप्टर का नाम है consumer behavior प्रकेल आपको consumer समझना पड़ेगा और फिर उसका behavior ज़ल मेरेगा परकेर हुसका behavior समझना पड़ेगाई 6 June और अपने पयर स्पाद को हात को थोड़ा सा आराम स मेरे दो अब आप अर развитие सवालों के जवाब देते जाओ consumer consumer means a person one who consumed the goods लेकिन क्या consumer मतलब वही होगा जो goods consume करता है या consumer कोई और भी हो सकता है so can I take the goods for someone else consumption bro तो किसी और के consumption के लिए भी मैं ले सकता हूँ yes जरूरी नहीं हर बार consumer मैं हूँ even though I purchase the product for example अग्जामल मम्मी पपा ने कपड़े लिए आपके लिए उन्होंने foreign trip प्लान करी आपके लिए आपके लिए आपकी exam के बड़ ट्रिप प्लान करी आपके लिए तो दे आर नौट गंजूमर यू आर्द गंजूमर येस कंजूमर कंजूम करके करता क्या है जैसे मेरे को कोई चीज कंजूम कर नहीं थी बरबर है कि अजूमर कंजूम करके करता क्या है जैसे बोलते जाओ उसको satisfaction मिलता है वहलाब कंजूमर की कुछ वान्स है एकनोमिक में प्रॉबलम ही है तो यह है कि उसकी कुछ वाण्स है समझ महीं बात तो कंजूमर की कुछ कुछ wants है जैस समझ का चूमर की कुछ wants है और वह रॉट्ज को वह कंजूम करके क्या करता है satisfaction लेता है लेकिन आप मुझे बताईए इस बच्ची का satisfaction इस लडगे का satisfaction इस भाई का satisfaction और मेरा satisfaction same product में भी अलग- ajud Лगہ हो सकता है किसी को कंजूम करके कुछ चीज अच्छी लगी कुछ चीज नहीं लगी किसी को ज्यादा लगी किसी को कम लगी मतलब क्या मैं कह सकता हूँ the level of satisfaction depends from person to person even though the product remain same हमने यही डेरेमल खाया तो हो सकता है उसका satisfaction ज्यादा हो मेरा satisfaction कम हो ह्या हमारे satisfaction level different हो पर आप मुझे बात बताए कोई चीज को कंजूम करके हमें अच्छा लगा कोई चीज करके हमें अच्छा लगा और यह कैसे पता करेंगे कितना अच्छा लगा आप बोलते हो मेरकु SATISFACTION मिला ये कैसे पता करेंगे कितना मिला बात समझेगा, point यह है, पहली बात हमें समझना क्यों है, क्योंकि economics के कुछ theories based है, business decision इस पर based है, आप देखें कई product जो होते हैं, यह addictive products होते हैं, addictive मतलब यह इसकी बार बार आदत सी होती है, आदत सी है, मुझे इसकी आदत, समझे रहो, इसकी आदत, मुझे तो तेरी, समझ महारी बार, तो लत लग जाती है किसी चीज की, तो आपका sales as a business decision, आपका sales इसके उपर depend करता है, yes, आपके consumption के उपर depend करता है, तो it is really important कि भी आप consumer के लिए समझा जाए, कि इसका कितना satisfaction मिला, क्यों, क्योंकि अब हमारे satisfaction अलग है, अब आप मुझे बताईए, is it possible to measure the satisfaction in numbers yes or no, it is not at all possible कि आप satisfaction को क्या कर ले, numbers में count कर ले, बट मेरे दोस्त, economics में ये count किया जा सकता है, वैसे, logically speaking, this is just a theory, it is not practical, ये theory है कि economics में आप consume कर सकते हो, कितना consumption से, कितना satisfaction मिला, इसे measure किया जा सकता है, इसे कहा जाता है, cardinal utility, इसे है आपको topic, इसे कहा जाता है, cardinal utility, cardinal utility आपको बताता है कि भी आपका satisfaction क्या किया जा सकता है, measure किया जा सकता है, और जैसे measure किया जाता है, उसे कहा जाता है, utils, क्या बोले जाता है उसको, utils, तो economics के cardinal utility जो theory है, ये आपक इसको करने से यह आप मेजर कर सकते हो और यह मेजर जो है इसको हम, you know, measure करने के तरीके को हम cardinal utility कहते हैं, और जो measure होके आया हम उसको utils कहते हैं, कि मुझे एक product consume करके कितना utils हुआ, बढ़ आखिर हम यह कर क्यों रहे हैं, हम satisfaction measure क्यों कर रहे हैं, पूछो ना क्यों, वो इसलि क्योंकि consumer का एक behavior है, कुछो कौन सा, consumer का behavior है, one additional unit consumed, his utils go down, अपसे सुनिएगा, this is, this is an approach, an approach towards consumer behavior, consumer का एक behavior है, जो consumer का behavior कहता है, कि जैसे ही आपने एक additional unit or consume किया, आपका utils down हो गया, इसे law of diminishing marginal utility कहते हैं, इसे क्या कहते हैं, law of diminishing, गिरता हुआ, marginal, एक additional unit consume करने से, मेरा utility down, hence law का नाम आया, law of diminishing marginal utility, अचले वापस से पूरी link लगाता हूँ, chapter की link लग जाएगी, unit खतम हो जाएगा, point number one, आपने और मैंने कोई product consume किया, consumer करके हमें होता क्या है, satisfaction मिलता है, आप यह पूछेंगे, satisfaction मिलता है, चलो मिल गया, पर इसका, उसका, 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 सबका satisfaction सेम होगा, क्या नहीं, सबका satisfaction अलग-अलग होगा, अब अगर सबका satisfaction अलग-अलग है, तो हमें, तीसरी चीज समझनी है, कि किसका satisfaction कितना, अब बताओ, कोई चीज करके, किसको कितना मज आया है, यह कैसे measure किया जाएगा, इसको measure किया जा सकता है, क्योते हैं, नहीं, फिर economics में, economics नहीं निकाला, हाँ, तु measure कर लो, इसके लिए एक नया concept निकाला, cardinal utility, उन्होंने कह कितने, क्या चीज करके, तुम्हें कितना satisfaction मिला, इसे हम numbers में calculate कर सकते हैं, हमने बोला, ठीक है, आकिर करके करना क्या है, उन्हें बोला, एक law है, law बोलता है, जैसी तुन्हे additional unit consume किया, अगली बार, उसी unit को consume करने के लिए, तेरी इच्छा कम हो जाएगी, एक बार ले लिया तेरी इच्छा, let us assume, एक बार तुन्हे अपल ले लिया, अपल खाने का, अब तुन्हे पहला अपल खाया, संत्रा ले लिया, तुन्हे पहला संत्रा खाया, तर्बूज ले लिया, तुन्हे पहला तर्बूज खाया, वापस से वही तर्बूज खायेगा, उतनी भूख रह रहेगी नहीं उतनी भूख रहने वाली नहीं है तो इस concept को कहा जाता है law of diminishing marginal utility समझ मैं यही बात and one additional unit कर दो हाला कि इसके कुछ exception भी है जहां से सुनिया हाला कि इसके कुछ exception भी है जरूरी नहीं है कि हर बार हर आपकी utility डाउन नहीं हो जरूरी नहीं है हर बार आपकी utility डाउन नहीं हो कई बार यह बरकरार भी रह सकते हैं पूछो कब point number one habits अगर किसी चीज के आपको आदत है बरवर है अब मुझे एक बात बताईए है I regularly have a habit कि मेरे हाथ में यह रिंग रहेगा या तो मेरे हाथ में यह चीज रहेगी इसका एक additional unit मेरे को और खुशी देगा या मेरी utility डाउन कर देगा खुशी देगा भाव तुम्हाला वार्दिवस्ची हार्दिक शुवेच्छा गले में एक चेन और आई आप बताओ यह खुशी बढ़ाएगा या खुशी कम कर देगा तो अगर किसी चीज के आपको habit है तो यह आपकी खुशी कम नहीं करता है या उल्टा आपकी खुशी बरकरार रखता है law of diminishing marginal utility does not works on luxuries it does not works on habits habits अगर आपको तंबाकु खाने का रजनी गंदा पान पराग बोलो जुबा केशरी ऐसे कोई शौक है एक पूड़ी के बाद दूसरी पूड़ी आपके utility कम नहीं करेगा उल्टा बढ़ाएगा समय जारी यह बात उल्टा यह चीज आपकी बढ़ा देगा तीसरी चीज habits के अलावा hobbies कि पहला लक्षरी दूसरा habit तीसरा hobbies hobbies मतलब कैसे सर आपने एक painting मना ली एक painting मनाने के बाद दूसरी painting मनाने में भी शायद आपको उतना ही मजा है क्योंकि आपकी होबी है आपको बार-बार लगातार करने में मजा आ रहा है समझारी बात तो hobbies में divination marginal utility work करता नहीं है समझमारी बात तो hobbies एक और चीज हो गई तो ऐसी कई चीज़े हैं जहां पर यह law applicable नहीं है बरे-बरे मालिक चलिए अब हम मात करते हैं सबसे पहले consumer की पहला concept theory of consumer behavior behavior theory of consumer behavior whatever theory of consumer behavior but I consumer behavior consumer part number one consumer has many wants means all desire taste and motives of human are called as wants उसके सारे टेस्ट उसके सारे टेस्ट मोटिव्स of human are called as wants अब क्या मैं इस कह सकता हूँ mo wüns समवभा अर अरीजंट एर सम आर बोले बिटा नोँ अरजंट ुच अर्जंट से फीच और अरजंट से क्या मैं कह सकता हूँ, wants are unlimited, क्या मैं कह सकता हूँ, wants are unlimited, wants are competitive, wants कैसी है बिटा, competitive होती है, competitive मतलब क्या, एक खतम हुई नहीं, दूसरी, पहले आ जाती है, wants, एक खतम हुई नहीं, दूसरी, पहले आ जाती है, right, एक तरफ तो दिल करता है, marathon अटेंड करूँ, दूसरे तरफ दिल करता है, छोड़ना यान जाके सो जाते है, wants competitive है, right, तीसरे तरफ दिल करता है, भाई सुनना, उसको लेके बाहर, घुमने जाओ, wants competitive है, एक खतम नहीं होती दूसरी पहले चाल हुए, और दूना एक दूसरे से जगडा कर रही है, कौन जीतेगा, 5 हुआ, wants are alternative, wants are alternative, wants alternative भी है, आप खुद को मना लेते हो, एक चीज के जगए, दूसरी चीज, yes, alternatives है, कोई problem नहीं है, यह नहीं मिल रहा, कोई बात नहीं है, simple, some wants are complimentary, कुछ wants होती ही इस वजए से है, क्योंकि कोई दूसरा प्रोडक्ट की ज़रुत है, for example, बेटे, श्री कृष्ण मने है अर्जुना, तमबाकुला लाओ चुना, यह एक व्यंग है, क्योंकि उनकी दोस्ती बहुत अच्छी है, तो एक दोस्त, दूसरे दोस्त से इस तरह की चीजों के लिए काफी चीज़े मांगता रहता है, श्री कृष्ण मने है अर्जुना, तमबाकुला लाओ सुना, मतलब तमबाकु मेर पास है, एक दोस्त, तू मुझे चुना दे, तो कुछ वांट्स अराइज ही इसले हुए क्योंकि वह कॉम्प्लिमेंट्री है, अगरवत्ति अगर जलाना है, अरे मत, हाथ भी सी थे तो क्या अगर था, अगरवत्ति अगर जलाना है, तो माचीज की जो वांट है, ये कॉम्प्लिमेंट्री है, माचीज की वांट है, ये कॉम्प्लिमेंट्री है, आप बात समझ रहो, तो कई जगह पे कई चीज़े जो ह इसकी ज़र होते है इसलिए उसकी ज़र होते है समझा रही है तो कुछ Wants ज़र होती है यह कैसी होती है विटा Complimentary Yes And Wants are subjective Wants are subjective Wants subjective है May be किसी के लिए जो necessity है वो दूसरे के लिए शायद luxury है Subjective है सर शारुक खान के बेटे के लिए security necessity है और आपको दो bodyguard आपके साथ में भेज़र है पपा नहीं Prestige Point पर गए घुम गया तो है ना Prestige Point पर कुछ हो गया तो आपके लिए यह luxury है उसके लिए यह necessity है तो यह subjective है हर एक की अलग-अलग हो सकती है आप समझ रहें मेरी बात को राइट? So Wands are subjective, Wands समझ मैं आया अच्छा जी तो तीन तरके के classification ओए यह है classification of Wands क्लासिफिकेशन ओफ वांड्स पेटे द्हान सा सुन, Wands तीन प्रकार की होती है एक होती है necessaries, दूसरी होती है comforts और तीसरी होती है luxuries Yes, these are essentials for living Necessities कैसी होती है बटा? Essentials for living, यह भी तीन पार्ट में divided है This is divided in three parts कोई बता सकता है मैं को Necessaries for life दूसरा Necessaries for efficiency These are Conventional Necessaries Conventional Necessaries Necessaries for life For example, food, shelter Necessary for efficiency Clean water Holiday Breaks Conventional Necessary Are due to Pressure of Habits Habits आपकी habits के कारण वो आपकी necessity बन गई है जैसे wifi या internet हर पांच मिनेट में अपने को snap खीचने का है लोगों को बताना जरूरी है Thursday की Monday नहीं लोगों को बताना जरूरी है काला कलर कैसा दिखता अब वो आपकी conventional necessaries बन गए आपकी आदतों के कारण necessaries है वो बरे बरे कुछ तो भी खाने जाना ताकी snap डाल सके कहीं तो भी जाना ताकी snap डाल सके अब यह conventional necessaries बन गए भाई अपनी बात समझे रहो मैं ऐसा देखता हूँ ऐसा snapchat पे देखता हूँ Instagram पे देखता हूँ मेरे mostly snapchat पे देखता हूँ बच्छो किसी भी चीज का snap डाल रहा है और कुतनी तो पैर काई snap डाल रहा है ऐसे क्या मिल के आ रहा है भाई ते को streaks अबट खेर अपनी अपनी इट्स देर चोईस हम इक्ष दिक नौमी है consumer sovereignty बनती है necessary, दूसरा है बिटा comforts राइट necessaries make life comfortable comfort way necessary makes life possible comforts make life भूल बटा comfortable for example bed आपके पास घर होना चाहिए यह आपकी necessary है आपको घर में एक बेड चाहिए बेड के ऊपर spring वाला गददा चाहिए ऐसा उचलने के लिए comforts है यह क्या है comforts यह क्या है विटा आपका comforts इसके कोई जरौत नहीं है आपको जमीन पे भी वही हो सकता है सोना ही तो है चद्दर खेचके सोना ही तो है यह जमीन पे भी possible है बरबर है बरबर है कुछ लोग जमीन पे बैटके भी पढ़ सकते है टेबल ही चाहिए comforts पढ़ने वाला किदर भी पढ़ता भाई मेरे बात समझ राइट तो यह हो गए comforts necessary life आपकी possible करते हैं यह आपकी life कैसे करते है comfortable आपको तकिया चाहिए चाहिए ना comforts और फिर आता है बिटा luxury wants that are super flues and expensive Amiro के चोचले परवर ही नहीं अमेरी कोच Amiro के चोचले यह अपने A to Z जैशे A to Z अपने वो गुवा में जाएंगे गुवा में जाएंगे तो ताज इक्जॉटिक आम ही रूखना है रूम नंबर भी फिक्स है भाई का नहीं मेरा मतलब जिस रूम में वो रुकेंगे वो फिक्स है वे फिक्स है बाई का ? हमारे को देखो कहीं रुका लो रहना तो रूम में ही नहीं अपना फिक्स है गौअ जाके का रूम में रुकता है भाई ? समझभा नहीं हुआ, सो यह है लग्शरीज ओफ लाइफ, अच्छा जी, अब आप मुझे बताइए, यह खतम, इसके बाद आपका कंसेब चालो होता है, यूटिलिटी, यूटिलिटी, यूटिलिटी यूटिलिटी इसक्वल तो सतिस्फक्शन, यूटिलिटी इसक्वल तो उस्फुलनेस, इस वांट सतिस्फाइंग पावर ओफ कमोडिटी, कोई चीज हमारी सतिस्फक्शन करवा दे बस हो उटिलिटी में है, यस, इस, अबजेक्टि वारणिव, उस, अबजेक्टिव, तो ए्टिलिटी, यूटिवाटी ऋहाँ, यूटिटी, यूटिएवग कोई मेंटूटिंटी इस यूटिएवाटी इस, अरे, marginal utility, total utility, याद आ रहे गया मालेक तुमको, इन दोनों को मिला के क्या कहते है, marginal, स्वरी, cardinal approach to utility. यह utility दो प्रकार की, utility दो प्रकार की, marginal और total, ब्रवर है? what is total utility? sum of all marginal utility, so tu is equals to mu1 plus mu2 plus mu3, यह आपका total utility बन सकता है के बिटे? yes? it is the, it is the sum of utility derived from different unit consumed it is addition made to total utility by consumption of an additional unit of commodity it is an addition made to total utility, by consumption of an additional unit of commodity, एक additional unit, consume करके, कितना benefit मिला? तो क्या मैं कह सकता हूँ, marginal utility is equal to total utility at n number minus total utility at n minus 1 एसमाज मैं हम ड्याँ, क्या मैं आपका दन्या, क्या आपका लुए, रूपू, बास्या, क्या वे ना से देखो, utility मतलब क्या होता है, utility मतलब किसी भी product को consume करने से मिलावा satisfaction, utility is not equal to usefulness, utility is not equal to usefulness, पुछो कैसे, हो सकता है कई बार आप कई product purchase करते है जिसका कोई use नहीं है, पुछो क्या, दारू, क्या use है उसका, satisfaction है, बरपूर, satisfaction है क्या, बरपूर, useful है, cigarette, bd, tamakko, kutka, yes, आप अपने मम्मी को यह बोल सकते हो, मम्मी खाने में केसर नहीं, विमल डालो, अरे वैसे भी दाने नाने में केसर का दम है, वैसे भी दाने नाने में क्या बिटा, केसर बोल सकते हो, नहीं बोल सकते, तुमको पता है, तुमको ले करके, खा करके, utility तो मिल आएगा, usefulness मिलने वाला नहीं है, येस, आप बताओ, आप पैसे खर्चा कर रहे हो, दोस्को नाश्ता करवा रहे हो, satisfaction है, yes, usefulness है, usefulness है, usefulness है, life में कुछ, नहीं, कोई usefulness नहीं है, बरबर है, आप CA कर रहे हो, और आपने महेंगे कपड़े खरीद लिए, कोई usefulness नहीं है, रादर पैजामेज, आप किते भी महेंगे, understand, आप किते भी महेंगे कपड़े खरीद लो, रहना तो दिन पर क्लास में है, देखने वाला कोई, maximum बच्चिया, जो CA के अंदर में आती हो, एक ही बात बोलेंगे, एक धंका लड़का नहीं है, सही है कि नहीं है, एक धंका लड मतलब एक दूसरे को कोई देखनी ना, इधर देखने का जब तक कि तो मास्तर ने एक concept गाइब कर देना, वरह रहे कि ने, so utility is not equal to usefulness, it is the one satisfying power of commodity, technically दो तरह के होता है, हम दो तरह के से compute करते है, एक total utility, एक marginal utility, एक additional product consume करके जो मैं कोई utility मिली, या दोगा तो utility measure की जा सकती है, yes तो एक additional unit consume करके जो मैं कोई utility आई, that's called as marginal utility, ऐसे sum of marginal utility becomes the utility total, yes, fourth concept, cardinal utility, cardinal utility, utility, आप मुझे बताईये, utility is the cardinal concept, utility can be measured in numbers, introduced by marshal introduced by marshal introduced by marshal measurement of utility is called as bulwada utils money is the measuring rod of utility कितने पैसे देके मुझे कितना satisfaction मिला, अपने at the end as a consumer बोलते है न, वर्थ the money, तो हम utility को हमेशा money terms में compare करते हैं, तो हमेशा so here cardinal utility the utility is cardinal approach cardinal it can be measured cardinal it can be measured cardinal it can be measured yes yes चलो देहांस सुलनू law of diminishing marginal utility law of बोलो बिटा Diminishing marginal utility law of diminishing marginal utility किसने लाया था बोलो बिटा Marshall लाया किसनन था बिटा Marshall yes with one additional unit consume consumers utility utility goes down marginal utility decline होती है या total utility decline होती है it is the marginal utility which decline and not total utility आप जैसे एक additional unit consume करेंगे आपके total में कुछ तो add होगा 1, 2, 0.50, 0.20 total will add reduce क्या होगा marginal yes it is based it is based on the assumption that that single want is able to be satisfied yes yes अच्छा जी अच्छा जी पानी का बोटल ही ला रहा हो ना उभर के लाव लो अच्छा क्या मैं कह सकता हूँ total utility rises till marginal utility is positive जब तक marginal utility बढ़ रही है एक additional unit से भी आपको कुछ ना कुछ तो utility मिल रही है तब तक कि आपका overall total utility बढ़ता रहेगा एक टाइम ऐसा आजाएगा जब आप बोलोगे बस अब नहीं खा सकता उस टाइम से आपकी total utility भी डिमेनिश होना चालो हो जाएगी येस यहन्य total utility rises till marginal utility is what positive बट क्या मैं कह सकता हूँ marginal utility diminishes throughout marginal utility हमेशा कम होती रहती है total utility तभी कहतम होगी जब marginal utility खतम हो चुकी है positive ही नहीं बची येस क्या मैं कह सकता हूँ तो मेरा marginal utility positive भी हो सकता है zero भी हो सकता है और negative भी हो सकता है positive positive मैं एक additional unit consume करते जा रहा हूँ मुझे मजह रहा है zero एक टाइम ऐसा आया जहां बस अब इसके आगे नहीं और किसी भी चीज की अती किये समझ रहे हो ना दूसरों को भी तकलीफ हो सकती है दूसरों को भी क्या हो सकती है बटा तकलीफ आयन ना there are certain exception to the law of diminishing marginal utility पहला hobbies दूसरों habits yes right Tisra abnormal person Tisra absorb abnormal person right consumer equilibrium ज्यान से सुन consumer equilibrium पीट अब होता क्या ज्यान से सुन अब consumer को एक law पता है consumer को एक law पता है कि जैसे ही मैं additional unit consume करूंगा वैसे ही मेरा law क्या होते जाएगा मेरा law of diminishing marginal utility वरक करेगा मेरा utils क्या होते जाएगा down मेरा satisfaction साटिस्फाक्शन डाउन होता जाएगा अब एडिशनल यूनिट कंजूम करूंगा मतलब प्राइस तो पूरी लगेगी पर मेरेको उत्ता ही साटिस्फाक्शन मिलेगा नहीं सो कंजूमर विल ट्राइटू बी इन इक्विलिब्रियम कि मैं जितना पैसा खर्चू उसका मैक् लगा रहा हूं पूरा टॉपिक लिंग्ड है बात समझ अभी तू एक लॉस समझ चुका है जैसी तुने एक अडिशनल यूनिट कंजूम किया तेरको मालू में तेरा लॉव डिमिनीशिंग मार्जिनल यूटिलिटी वर्क करेगा और उस केस में तू क्या करेगा तेरा एक एक अडिशनल कंजूम्शन तेरा यूटिलिटी को डाउन करेगा यानि अब इन ओर्डर टू सेव मनी यूटिलिटी इस डिरेकल कनेक्टे टू मनी तो अब तू एक पैसा एक्स्टरनल लग जाए यह पैसा वेस्ट ना हो जाए इसके लिए तू उतना ही ओर्डर करेगा ज अब दू लग दिस नो बिकास आपको अल्रडी पता है कि आपके भूक है और उससे ज्यादा आप खा सकते नहीं तो आप क्या करते हो आप पहले ही कम मंगाते हो आप एक्विलिबिरियम में आने की कोशिश करते हो कि मैं जितना पैसा लगा रहा हूं पैसा वेस्ट नहीं हो होना चाहिए मैं जितना पैसा लगा रहा हूं उसमें में को maximum satisfaction मिल जाए तो with knowing this that you have that you have diminishing marginal utility consumer will try to be in equilibrium consumer wants to be in equilibrium to maximize his satisfaction consumer equilibrium में आना चाहिएगा उसके maximum satisfaction के लिए you he will try to consume till his marginal utility is greater than follow is greater than price अगर प्राइस चेंज हुआ तो क्या मार्जिनल यूटिलिटी भी चेंज हो सकती है येस नेक्स पाइंट लिखो सो चेंज इन प्राइस हाज इंपाक्ट ओन वोल वेडा मार्जिनल यूटिलिटी तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ मुझे बताइए अगर प्राइस इंक्रीज हुआ अगर प्राइस इंक्रीज हुआ तो ही बाइस लेस ये सोनो ही बाइस अगर उसने बाइंग कम कर दी तो उसका जो डिमांड कर्व है वो अपवर्ड जाएगा या डाउनवर्ड जाएगा डाउनवर्ड वही अगर प्राइस नीचे आ गया तो ही विल बाइं मोर अब उसका डिमांड कर्व किदर जाएगा बोल बीटा अपवर्ड या अटलीस स्लांटिंग नाट अब वर्ड अब या अटलीस आट गफ़या और वर्ड अब शलिए आट कुछ अजंशन भी है अट लॉफ दिमिनीशिंग मार्जिनल यूटिलिटी के है Assumption of Law of Diminishing Marginal Utility आप फुल फॉल फॉल लिखना, Assumption of Law of Diminishing Marginal Utility पहला प्रोड़क्त इस पूमो जहाँ चाहिए, प्रोड़क्त इस होमोजीनियस प्रोड़क्त इस होमोजीनियस, एक मेरी बात समझी है एक्जाम्बल बताता हूँ आपको दनादन समझते जाएगा पहला हम Law of Diminishing Marginal Utility में यह है आज जूम करेंगे कि प्रोड़क्त कैसा है बिटा, होमोजीनियस पूछो कैसे मैंने यह प्रोड़क्त कंजूम किया जान जो सुनू, मैंने यह प्रोड़क्त कंजूम किया मैंने यह बाई कर लिया, फिर मैंने यह बाई कर लिया, फिर मैंने यह बाई कर लिया आपको लगता है law of diminishing marginal utility वक कर सकता है नहीं यह तब वक कर सकता है जब same dairy milk में चार consume करूं product homogeneous रहे तो law of diminishing marginal utility वक करेगा अगर product homogeneous ही नहीं है कैसे आप expect कर सकते law of diminishing margin अरे यह मेरे को हर product consume करके मेरे satisfaction level अलग रहता है येस इसलिए पहला assumption law of diminishing marginal utility का आता है कि आपका जो product क्या होना चीए homogeneous एक जैसा पहली विमल खाने के बाद दूसरी विमल खाया फिर तीसरी विमल खाया तो ही law applicable है नहीं तो ला applicable ही नहीं है आपने एक खाया विमल एक खाया रजनी गंद एक खाया पान पराग और चौता खाया तुल्सी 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 लाइची सबका satisfaction level अलग समझ महारी बात product is homogeneous दूसरा there is a standard unit of consumption there is a standard unit of consumption yes standard unit of consumption practical example हर बार जब हम diminishing marginal utility लेंगे पहली बार अगर हमने इस लेवल का glass लिया है तो दूसरा compare करने का भी इसी level का glass लेंगे छोटा glass नहीं पता चला एक full glass लिया आपने और एक half glass लिया इससे आपको marginal utility कभी calculate हो सकती नहीं तो आपका standard unit of consumption रहेगा पहला अगर आपने यूनों 5 ग्राम का पाउच लिया दूसरा consumption भी आपको 5 ग्राम कहीं होना चाहिए प्रोड़क्ट भी सेम होना उसका size भी सेम होना size उपर नीचे रहे मजा नहीं आएगा ना satisfaction पता चलेगा consumption is continuous consumption is continuous आपका जो consumption होना चाहिए पुछो ना कैसे आज पानी पिया तुरंत दूसरा पानी पिया आपको law of diminishing marginal utility वर्क करेगा आपने सुबब पिया सीधा शाम में पिया अगले दिन दुफेर में फिर उसके अगले दिन आपको कैसे पता चलेगा हर रोज आपकी थ्रस्ट तो उत्ती रहने वाली है तो law of diminishing marginal utility तभी वर्क कर सकता जब same product हो same size हो and continuous consumption हो same product same size and continuous consumption yes law don't work on olvida prestigious goods prestigious goods for example alcohol cigarettes इन पे ये law वार के नहीं करता लुक्ष्रीज पर एक्जामपल गोल्ड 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 प्रेस्टीजियस गुड्स है इजद बढ़ती प्रेस्टीज बढ़ती है इस से अच्छा मुझे बात बताओ गोल्ड लेकरके तुम्हारे law of diminishing marginal utility खतम हो जाती क्यों और बढ़ जाती उन पर ये law applicable ही नहीं है येस yes and last in case of related goods, in case of related goods law won't work, related goods पे ये law applicable ही नहीं है पूछो कैसे related goods पे कैसे ये law applicable हो सकता है मान लो अगर कोई substitute available है आपने कई बारे सा होता है आप सेम होटल में गए पर आपने order different किया आपने product ही बदल दिया substitute लेके आ गए इसी से related goods ले लिया तो आपको कैसे आपका output सेम मिलने वाला है आपको आपका आपको पूछते कैसे हैं यह जो importance हो गए characteristics हो गए यह demerits हो गए इनको एक ही तरीके से पूछा जा सकता है और वो पूछा जाने का तरीका क्या है आपको पता है what is not an assumption of law of diminishing marginal utility what is an assumption of law of diminishing marginal utility are you getting my point चलिए सर देखिए consumer behavior के सुनों consumer behavior के consumer behavior के दो तरीके थे consumer behavior के किते तरीके थे दो एक था law of diminishing marginal utility दूसरा था law of indifference curve के consumer behavior समझने के लिए majorly आपको दो थेरीज दिये law of diminishing marginal utility आपको नहीं लगता आपने यह already done कर दी अब आओ के consumer behavior दो तरीके से समझा जा सकता है पहला law of diminishing marginal utility दूसरा law of indifference curve यह भाई किस ने दिया था Marshall यह किस ने दिया Hicks and Allen यादे ना MCQ है बेटे MCQ है लेगिन एक बात बताओ इम्मान दारी से short notes से लिखके मजा रहा नहीं आ रहा आपके सीधे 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 MCQ बनते जा रहे सर इतना पढ़ना no if no but only cut to cut कुछ additional पढ़ने की जरौत नहीं पढ़ेगी Hicks and Allen आय भाई साब याने अब हमें पढ़ना पढ़ेगा law of indifference curve law of indifference curve भाई मुझे याद ने आ रहा indifference curve भाई जी मुझे याद ने आ रहा कुछ indifference curve भाई जी कुछ indifference curve याद ने आ रहा satisfaction utils में measure एक number एक जन बोल रहा था measure कर सकते दूसरा जन बोल रहा पता measure करना possible नहीं है अरे कैसे पता करोगे कितना satisfaction हुआ कि तुम बोल रहा है हाँ चार का हुआ अरे चार मतलब कैसे number किया तुमने क्या formula दिया तुमने तुमने को formula पढ़ा इसके लिए नहीं अपने मन से चार का satisfaction मिला किया एक से चार का satisfied अरे कैसे यह यह कैसे आप यह तो बताओ इंडिफरेंस कर बोलता है देखो logically logically consumer is at indifference consumer it add it difference वो measure कर सकता नहीं उसको यह सब जमता नहीं हां उसको यह जरूर पता है कि product consume करके उसका utility मिल रहा है पर उसको यह बिल्कुल नहीं पता नहीं कि उसका कितना value हो सकता है तो इंडिफरेंस कर्व इट इस बेस्ट ऑन consumer preference यह जो law है ना यह consumer preference पर बेस्ट है यह जो law है यह किस पर बेस्ट है इस यूटिलिटी कांट भी मेज़र्ड यूटिलिटी मेज़र्ड नहीं हो सकती है इन monetary terms monetary terms में possible ही नहीं है hence it is ordinal approach पंस अप्रोच है बटा ordinal measure नहीं कि जा सकती cardinal measure की जा सकती है ordinal measure नहीं कि जा सकती yes at indifference curve at indifference curve all combination of two goods which gives same level of satisfaction which gives same level of satisfaction is covered so indifference curve पे आप product A लो, product B लो, product C लो, product D लो saba same रहने वाला है indifference curve पे right आप product A लेलो, product B लेलो, product C लेलो या product D लेलो, या product D लेलो ये सब same रहने वाला है तो क्या मैं कह सकता हूं it is also called as iso utility or equal utility curve it is also called as iso utility or equal utility curve it is also called as iso utility or equal utility curve आप मुझे बताईये क्या मैं कह सकता हूं IDC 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 indifference curve slopes below upward downward downward which means which means two product can be shanti either shanti two product can be substituted to have to have same level of satisfaction यहां रखदो burger यहां रखदो sandwich same module का ही उठाया हूं यहां रखदो burger यहां रखदो sandwich अब indifference करवे indifference करवे Hicks and Allen बोलते है तू burger खा या तू sandwich खा यह ही मिलने वाला है हाँ यह difference हो सकता है एक sandwich दो burger output same consumer preference पर बेज़ दे है तू sandwich खा तू burger खा तेरा output remain same तेरा satisfaction remain same जो कुछ भी करेगा सब remain same यहां पर कुछ फरक नहीं पड़ने वाला हाँ पर अगर आप देखोगे इसका जो slope है यह downward जाता है पुछो क्यूँ क्यूँ यह कहता है substitution में वर्क करते हैं यह लोग वो कहते हैं sandwich and burger can be substituted ज्यांते सुन ज्यांते सुन तेरा यह एक दूसरे के satisfaction में वर्क करता है if you have more of burger then you will have less of if you have more of sandwich you will have less of burger if you have less of sandwich you will then have more of burger and so on and hence इसका जो slope होता है यह कैसा होता बिटा downwards yes क्योंकि यहां पर यह लोग कहते हैं कि आप एक product को दूसरे product से क्या कर सकते हो substitute and that is the reason that is the reason indifference करकवा जो slope होता है वो क्या होता है बिटा downwards इमान दरी साथ उठाए कि इसको पहली बार समझा downward क्यों है अब को समझ में आया था कि किसी को पहली बार समझा बहुत शांदार एक नंबर अभी किसी ने हाथ उठा दिया रहता ना फेक के मारता एक महीने में एक्जाम है अब ताइम नहीं है समझने का so its slope downward downward क्यों होता है because it has the same level of substitution आप कितने भी बर्गर ले और कितने भी यह ले उसका output क्या आने वाला है बड़ा same yes तो क्या मैं कह सकता हूँ यहां पर हमें एक और concept पढ़ने को मिलता है कोई बता सकता है concept क्या है concept है MRC MRS rather marginal rate of बड़ा substitution इसी concept को कहा जाता है marginal rate of substitution आप अपने कितने एक्स दे सकते हो सामने वाले से वाई लेने के लिए yes or no it is the rate of the rate at which consumer is prepared to exchange goods x and y वो कितने goods x के छोडने के लिए ready है ताकि वो y ले सके अच्छा क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ at this stage your marginal utility for x and marginal utility for y will remain same क्योंकि आपका ये indifference curve है आप कितने goods x के दोगे ताकि एक goods y का ले सको ताकि आपका indifference curve क्या हो सके same इसी लिए यहाँ पे mu for product x and mu for product y will remain same yes can two indifference curve intersect each other reason two indifference curve kabhi एक दूसरे को intersect कर सकते है 9 two indifference curve can never intersect each other two indifference curve can never intersect each other because because they are parallel to each other because your marginal utility is same sir mere indifference curve agar higher है तो यह higher satisfaction denote करता है यह lower satisfaction denote higher IDC denotes higher satisfaction higher indifference curve जैसे indifference curve higher होगा for example मान लीजे यह product है यहाँ पे अपना बिर्गिर था बिर्गिर यहाँ पे sandwich indifference curve 1 indifference curve 2 तो यह denote करेगा higher satisfaction vy sir sir maan lo sir maan lo ni maan lo sir sir जो मान लो इन डिफ्रेंस कर्व कि एक्स एक्सिस को टुच कर रहा है या वाई एक्सिस को टुच कर रहा है पॉसिबल है नहीं नहीं बोलिएगा है नहीं नहीं है आतों है आरह हम कहte हैं है वह इंट्रसेक्ट नहीं कर सकता कि मेरी सुनिए इंट्रसेक्ट करना और एक्सिस को तच करना अलग चीज होती है हिं गंदे आदमी इंट्रसेक्ट करना काटना और टच करना, दोनों सेम चीज नहीं है, काटना और टच करना, कैसे सेम चीज हो सकती है, दोनों अलग लग चीज है, तो अब बताईए, अगर यह X-axis को टच कर रहा होगा, और एक Y-axis को टच कर रहा होगा, तो आप मुझे बताईए, इसका क्या मीनिंग निकाला जाए, He is interested in only one goods, MRS नहीं चाहिए उसको, he is interested only in sandwich or he is interested only in burger, so if indifference curve touches an axis, this means he is entrusted in only one of them, generally they don't touch, if they touch, yes, if they touch, khadam, वो किज भी एक में इंट्रस्टेड है, that's why there is a touch, yes, Is that done? Say yes, अब इसी के साथ साथ मुझे बताईए, यह यूनिट खतम होने में आ रहा है, last concept unit का, ठीक है, last concept unit का, अगर आपको यादो, तो अब last concept unit का होता है, वो होता है budget line, यहाँ यह पूरा unit खतम, भाई, chapter number two का एक unit खतम, समझ रहा है, अब भी ध्यान नहीं दिया, तो इसमें तेरा attempt जाएंगा, मैं दूसरे chapter का एक और unit खतम कर चुका हो, जो बहुत बढ़ा unit था, budget line, मुझे एक बात बताईए, bro, hashtag bro, मुझे एक बात बता, अगर indifference, मुझे एक बात बता, higher indifference curve क्या show करता है, higher satisfaction, अगर higher indifference curve, logic पढ़, एकदम logic से पढ़, higher indifference curve, अगर ये show कर रहा है कि तिरा higher satisfaction है, higher indifference curve, अगर ये show कर रहा है कि तिरा higher satisfaction है, so as a consumer, you will consume more of that product, to get max satisfaction, don't you think so, don't you think so, अभी अगर तू बोल रहा है, तिरा indifference curve higher रहेगा, higher indifference curve ते को ज्यादा satisfaction देगा, let's say, तो X product purchase करता है, तो तिरा indifference curve ये होता है, तो Y product purchase कर रहा है, तो तिरा indifference curve ये हो रहा, तो you will always try to buy product Y or not, so you will at the same time will consume more of Y product or not, अरे आया ना, तो अब मुझे बताईए, budget line का यहां पर क्या रोल है, yes, yes, now, now, how much to consume, how much to consume depends upon, बुलना मेरे बाई, money and price, ज्यादा satisfaction लेने के लिए तू ज्यादा लेना चाहेगा, लेकिन problem ही तो यही थी न, money is a scared resource, तू तो कितना भी ले ले, तू तो लेने के लिए आया है, तेरी wants unlimited है, तेरी wants केसी बटा, unlimited, तू तो लेने के लिए आया है, लेकिन problem क्या है पता है, पैसा, अरे problem क्या है, पैसा, पैसा is the problem न, तेरा budget constraint है, तेरा कहां सा constraint है बड़ा, budget constraint है, अब problem यह है, budget line, technically budget line बता रहा है कि यह तेरा price कितना होगा और तेरा money कितना होगा, yes, तो budget line का equation कोई बता पाएगा, please, budget line का equation कोई बता सकेगा, price of the commodity, price of commodity, yes or no, x quantity, quantity of commodity y quantity of commodity y is equal to total money income हम जब भी कोई product पर्चेस करते है, we buy a combination of certain x and certain y, so, price यहां पर quantity and price कीजे, यहां पर price and quantity कीजे, price and quantity of product x, price and quantity of product y is equal to total money required, that's your budget line, that's your budget line, is that done, achha, right, पताये, you will, try it to be, in combination, which, suits, your budget line, आप वो combination buy करना चाहोगे, जो आपका budget line क्या कर रहा है विटा, provide कर रहा है, जो आपका budget line क्या कर रहा है विटा, provide करता है Yes, यहाँ आपका chapter number two का unit number two over, strategic time out, बरे बरे, सबसे पहले, सबसे पहले, चार minute जो करना है करो, mobile लेकना है, बात करना है, जो करना है करो, किसी को जाने का है बाहर जाके आजओ, जाने का है जाके आजओ, पेंशन नी लेने का, strategic time out है चार से पाच मिनट, चार से पाच मिनट की बाद मैं फिर से चालू पड़ जाएगा, तो सर, एक काम करो, या राधर एक 10 मिनिट का ब्रेक लेना है, तो ठीक है, हम लोग ब्रेक ले रहे हैं सर, 5-10 मिनिट का आप स्ट्रीम चालू रखिएगा कर देखने कर देखने झाल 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 यमना जीत्र कारी कारी राधा गोरी गोरी यमना जीत्र कारी कारी राधा गोरी गोरी रंदा मन में दो म मचावे बरसा मेरी छोरी रजदान राधा जी की रजदानी लागे मने खारो खारो यमना जीरो पानी लागे मने खारो खारो यमना जीरो पानी लागे मने खारो खारो यमना जीरो पानी लागे मने खारो खारो ऐला जीरो पानी लागे मन में खारो खारो हमना नित खारो खारो चलो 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 जल्दी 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 क्विक-क्विक-क्विक-क्विक-क्विक अमने आस टाइम कम और पूड़ ज्यादा ची एह बेटेरो खाते रो को टकलीव नहीं है भस जल्दी सेटल डाउन हो जाओ जित्ते लोगी इस गैलरी में खड़े हैं सब फटापट बेढ़ा लोग एंट्री के लिए जगा तो सारे दोस्तों को फटापट बुलाओ वापस थैंक्यू है नहीं एक और हाँ यह हम चलो जल्दी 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 कहिए किसमिश यह ले सकता भाई उदर जल्दें लोगा भाई बुलाब टूप जल्दी जल्दी को भाई को कर दो को कि अच्छ चलो कमान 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 बैटो जल्दी यह चल्दी बैट अरे भाव बैटना जल्दी जल्दी बैट जल्दी जा चल्दी जा कि अच्छ में ब्रेक था नहीं था कित बचे था दो डाई गंटा दो डाई गंटा ने तो उस्से याद बैट नहीं सकते है यार कपासिटी आउट हो जाती बड़ा ले श्ट्रीक बड़ा ले बैटो चल्दी बैटो फिकली कम इन कि अच्छ में बैटो कि अच्छ में जाए बड़ा बादी आचासिए यार टुट। कि अ अब प्रफब बटार एंग दे जाएटू कि अब अब बट अब अब बटार इंग कि अ कि अ एक तर्टी हो जाए एक तर्टी हो जाएगा है पॉस्विलिए चलो बैटे अरे यह थोड़ा से पले आके जो आगे जो एक काम कर अरे उदर बैंच खाली अंदर जाओ ना जीवन में वो लास्ट बैंच पूरा खाली है कि अरे वो कुछ भी बोलने दिए उदर खाली है ना थोड़ा था कमफर्टेबिली बैट हो गया चलो बेटा जल्दी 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 अंदर स्पीड में कि सर्जी लॉका भी मैरतान होगा के येस कि चलो लेट स्टार्ट कि अ कि अ वेवरेबदी दन लो मालिक जी हां यस वेल 오늘도 बरेक और अब हम चल रहे हैं चाप्ण अब थो चाप्ण अब्रेट्च में One यह टॉक्स आऊट विऑउट रिमांड यह चाप्ट्रमर चुने अविडमा मेंड के मों पर चल रहें चाविआए शाप्टर अम Gya वोड़ा बड़ाँ डिमांड के उपर वक करते हैं राइट वाट इस डिमांड इमांड के अगर मीनिंग के उपर जाओ मैं तो इट मीन्स इट रिफर्स टू आप चूपो जाओ आटोमेटिक बाकी हो जाएंगे रिफर्स टू क्वांटिटी ओफ गुड्स एंड सर्विसेश that consumer are willing and able to purchase at various price during a given पिरिएद दूरिंग अगिवन पिरिएद यस याद रखे हैं, quantity demanded is always expressed at a price demand is, बच्चो बताओ, demand is directly related to or inversely related to price inversely related to price so, जैसे ही price अब जाएगा, demand डाउन जाएगी तो यह inverse relation शो करती है this is because this is because, दो effect कोई बता सकता है, this is because of income effect and बुलो, substitution effect जान जो सुनिये, demand और price दोनों inversely related है, यह inversely related है, क्यों है, because of two thing, income and because of two thing and because of two thing, बुलो बड़ा, substitution effect अच्छा जी सर, तो यहां से दो पार्ट कर लेते है, income and substitution यहां से दो पार्ट कर लेते है, income and substitution यह कहता है, increase in income will increase the demand but these will be less than proportionate to income this will be less to proportionate the income as income increase people get rich there is a decline in overall consumption there is a decline in overall consumption, चलिए बात को understand करने की कोशिश करते है, आपके demand का और price का inverse relation है, यह की inverse relation दो reason के वज़े से आता है, income effect, substitution effect, income effect मतलब क्या होता है, law कहता है कि यह जैसे ही आपकी income बढ़ती है, generally आपकी demands भी क्या होती है, बढ़ती है, जाहिर सी बात है, मेरे पास पैसा जादा रहेगा, मैं अलग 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 चीज़े मांगेगा, तो जैसे आपकी income increase होती है, वैसी आपका demand भी increase होता है, लेकिन आपका जो demand increase है वो उस proportion में नहीं होता है, जिस proportion में आपकी income increase होती है, this is because जैसे जैसे आप rich होते जाते है, आपकी overall demand reduce होते जाती है, मैं individual demand नहीं कोड रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ, overall demand, पूछो कैसे understand, अभी आप और मैं, एक छोटा सा difference understand करते है sir, ठीक है, आप अभी life में आगे आ रहे हो, मैं आप से थोड़ा सा आगे आ चुका हूँ, we all are in the same game at different level, do you agree, we all are in the same game at different level, now the point is, now the point is, होगा क्या, कि आप अभी एक चीज लोगे, जैसे आप पहले अपना घर बनाओगे, पहली गाड़ी लोगे, पहली कार लोगे, right, उसके बाद में घर के अंदर में एक चीज लोगे, फ्रिज लोगे, टीवी लोगे, एक एक एक, आप जैसे जैसे rich होते जाओगे, आप धीरे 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 अपना कंजम्शन बढ़ाते जाओगे, आप मेरे लेवल तक पहुच गये, आप मेरे लेवल पर आकर के आप देखोगे, money remain constant, income remain constant, तो मेरा demand for goods वही है या उल्ल्टा कम हो जाएगा, अब मेरे पास TV, TV है, मैं वापस से दूसरा TV थोड़े न करी दू खतम, उसका overall consumption क्या हो जाता है, down हो जाता है, yes, तो भले price और demand का inverse relation है, जैसी price बढ़ाएगा, आदमी बोलेगा, यार देख मेरी income भी है, पर क्यों ये खर्चा करना है, अब नहीं करना मेरे को ये खर्चा, तो पहला है income effect, yes, दूसरा है, दूसरा है, बोलो बड़ा, substitution effect, anybody, what is substitution effect, what is substitution effect, बोलो चल दी है, हाँ, availability of, availability of, substitute, substitution effect, availability of, substitute, taste and preference, क्या आपके taste and preference परे भी आपका price और demand का inverse relation हो जाता है, आपका substitute अगर almost same price पर अविलेबल है, कम price पर अविलेबल है, you will go to that product only, yes, right, अच्छा जी, बताईए, बताईए, नेक्स्ट कंसेप्ट, effects on demand, so demand, gets affected by, आपकी demand change हो सकती है, demand किन किन वज़े से affect करती है, पहला, don't you think size of population, high या ना जल्दी बोलते जाओ, अगर किसी देश का population ज्यादा होगा, उस देश का consumption या demand भी ज्यादा होगा, तो पहला, दूसरा, national income, national income के कारण आपका consumption ज्यादा हो सकता है, अगर किसी देश की national income high है तो उस देश का demand and consumption भी high रहेगा, credit facility availability, credit facility availability, आपका credit facility जितना ज्यादा easily available होगा, उतना ज्यादा demand high होगा, क्योंकि लोगों के पास बहुत सारे option होगे same ही चीच करने के, चौथा, taste and preference, don't you think so, taste and preference के कारण भी आपकी demands में change आ सकता है, yes, for example, आजकल अगर आप देखोगे, वो लड़कियों के case में एक fashion आई है, अमितब बच्चन वाली pant पेनने की, यादे आपको, वो एक आया है ना, कौन सा pant बोलते है उसको, हाँ, bell bottoms हाँ, यादे लड़किया आज फॉलो कर रही है, अपने भाई ने 82 में complete कर दिया, तो अब मुझे एक बात बताई, लड़कियों के case में, बच्चियों के case में आपको नहीं लगता, आज इस तरह के jeans की demand बढ़ गई है, समझमारी बात, तो demand पे इसका impact पढ़ सकता है, टेस्ट और preference के कारण भी पढ़ सकता है, पाँच वा, कही सुना सुना सा लगे तो, demonstration effect, what is demonstration effect, क्या इसे band wagon effect भी कह जाता है, band wagon effect, yes or no, right, जहां demand आपकी increase हो गई, after seeing the product, yes, what is demonstration effect, band wagon effect, एक line में भी खतम होता, जहांपे, जहांपे आपकी demand increase हो गई, किसी और के हाथ में देखने के लिए, for example, आपने मेरे हाथ में घड़ी देखी, किसी को पसंद आई, वो बोलता है, भाई अब मिर को भी यह चाहिए, जनरली उसका कोई इरादा नहीं था, पर अब वो बोलता है, मेरे को भी यह चाहिए, demonstration effect, उसको मिला, मुझको भी चाहिए, बरवर है कि नहीं, उसको मिला, मुझको भी चाहिए, अब मेरे को भी चाहिए, मंगता मेरे को, demonstration effect, टाइबर snob effect भी होता है, सुना सुना से लग रहा है न, क्या होता है snob effect, snob effect, stop consumption, now it's common, यह अमीर लोग करते है, अमीर लोगों में जनरली कौन सा effect होता है, snob effect, वो बोलता है यार अब यह common हो चुका है, now everybody could afford it, देको पहले क्या होता था, अमीर आदमी जो होता था न, यह पानी का bottle पीता था, पानी का bottle, यह normal पानी का bottle पीता था, अब normal का पानी का bottle तो तुम लोग भी afford कर लिए, फिर वो कैसे दिखाएगा मैं अमीर है, फिर वो black water consume करेगा, बरे बरे, ऐसे आप black water देख लो, consume करने की इच्छा नहीं होगी, पानी रोक देते हो, why, because it's being very common, सब जन कर रहा है, सभी के पास है, तो मैं क्यों अलग करू, yes, तो snob effect के कारण, demand overall decrease हो सकती है, या increase हो सकती है, as the case में भी, एक weblen effect भी इसी को कहते हैं क्या, what is weblen effect, हाँ, highly priced goods consumed by rich people अमीर अदमी weblen effect में जल जाता है, वो फालतु में चीजों की demand बढ़ा देता, बरबरे, Louis Vuitton का belt पहनना है, बेल्ट बेल्ट होता है, नाडे से भी वही काम होता, साधे बेल्ट से भी वही काम होता, बात समझ में आरी है, Louis Vuitton का belt चाहिए, क्याचि है, साधे hotel में भी वही काम होता, वही काहिए, यह क्या होता है, यह वेबल्ट काथुश्यू, हम एको देखलो आर्जे को देखलो दर्शन को तरह किदर भी रुको क्या परक पड रहा। रुकना इंपोर्टन थोड़ी ने है। आरे वहां रुकना नहीं वहां घूमना इंपोर्टन है मैं यह कह रहा था। तो हमाई बास वेबलेन इफेक्ट नहीं है पर उन्हों ने तो वेबलेन इफेक्ट के चक्कर में डिमांड बढ़ा दी कि नहीं बढ़ा दी तो दिमांड कई जगए से एफेक्ट होती है चलो यहां से हम आगे बढ़ते हैं बुलो भाई एमांड फंक्षन कुछ पड़ा पड़ा सा लग रहा है इफ श्तेट दर रिलेशन्शिप बूलो इट स्टेट दर रिलेशन्शिप दो चीजों के बीच में रिलेशन बताता है बुलो बटा रहा, Demand and Its, Determinants of Demand. ये इदर Determinants of Demand इसको Determinants of Demand भी कहता है तो Demand function आपको क्या बताता है और Relation बताता है किसका बेटा Demand का और उसके Determinants का क्या इसे Express भी किया जा सकता है कोई बता सकता है कैसे Express करेंगे quantity of x is a function of price of x, y and r okay anyone below qx is quantity demanded for product x is a function of price of product x Yield मतलब उसकी Income of the person and R, R नहीं पता में एको भी, Price of Related Goods, ध्यान चाह सुनना, Demand दो चीजों पर भरोसे है, सामने वाली की Income कितनी है और Substitute Goods का Price क्या है, क्योंकि तुम्हारा उसका प्राइस ज्यादा है, अब सब्स्टिटूट का कम है, आदमी सब्स्टिटूट पर चले जाएगा, को लेगा तेरे भाव ज्यादा है, क्या भुलेगा, तेरे भाव बड़े वे हैं, तु नहीं, तो दूसरा प्रोड़क्ट चाही तू नहीं तो कोई और से हर चीज को एक ही चीज से जोड़ना है तुमको पताया ना हाँ जी भाई साब आज तक चार बार एम सी क्यू में आ चुका है इससे कुगोड़एयर वहती के ग वहा है प्राइस अगरेखता रिएससका लोग वाई पर जैएंगे और तीसरा तेरी इंकम कितनी है तो यह X के कितनी quantity भी केगी यह X के price पर depend करता है आपकी income पर depend करता है कि आप कितने X के product ले पाओगे और दूसरा X के अलावा Y के goods कितने है उस पर भी depend करता है hence formula का derivation है Q of X is a function of P X, Y and R is that done? यहां से हम जाएंगे next concept पढ़ने के लिए which is called as law of demand अरे यार काश मुझे पता होता यह law of demand देने वाले आदमी का नाम है मार्शल भाव ने economics में बहुत काम किया नहीं मार्शल भाव ने economics में बहुत काम किया हाँ जी law of demand चलो जल्दी बोलो बैच्छे law of demand क्या बोलता है यहां शुरुवाती होती है other things being equal बाकी सब चीजों को equal या constant रख लो ठीक है other thing being equal बोलो quantity demanded बोलो क्या होगी rise as price false और इसलिए यह रिष्टा क्या कहलाता है इन्वर्स और इसलिए बोलना मेरा बच्चा यह रिष्टा क्या क्या है लाता है तो इन्वर्स रिलेशन है टेंशनी लेने बीटा मास्तर के अंदर में मिरगीनी आती है मास्तर है यह सा इस अच्छा यह बिटा चले चार्ड बनाएंगे यह अपना आ गया y-axis यह अपना आ गया x-axis इदर रग दो प्राइज इदर रग दो quantity ठीक है अब मेर को एक बात बता राइट प्रीटी मेंट एले दिमांड शेडियूल बना दे इमांड शेडियूल बना ले अब आप यह पूछेंगे अगर हमारा प्राइज और क्वांटिटी लिखा है तो इसे हम क्या कहते बटा दिमांड शेडियूल मेरा प्राइज एक रुपए है तो मेरी क्वांटिटी डिमांड पांच है मेरा प्राइज दो रुपए हुआ मेरा क्वांटिटी डिमांड चार हो गया मेरा प्राइज तीन हुआ मेरा क्वांटिटी डिमांड तीन हो गया मेरा प्राइज चार रुपए हुआ मेरा पराइज तो एक ऐसा टेबल जो आपको बता दे कि इस प्राइज पर आपका कॉंटिटि डिमांडेड कितना रहेगा इसको हम कहेंगे demand schedule लेख रहे हो बिता एक छोटिछोटी चीजे कहाँ कहां से आ रही है लाई तो एक ऐसा टेबल जो आपको बता इतने प्राइस में इत्ते कौंटिटी लेगा, चल बेटा, प्राइस बना, चल बेटा, प्राइस बना, एक दो तीन चार पांच, एक दो तीन चार पांच, बता बेटा, प्राइस वन, ग्वांटिटी ड्मंड़ वस फाइफ, अब्राइस बैति wa एक दो दे लिएट्टी ड्मंड़ वस फाइफ, एप्राइस द्ऽॉ। एui ट्री ड्मंड़ वस फॉर। वस एवरिबरड्य। लाला ये लाला ये लाला freehand से chart drop किया जा सकता है point one हलाक के आपको draw कुछ नहीं करना है पर freehand से chart drop किया जा सकता है अब मुझे बता relationship तो inverse ही रहा प्राइज उपर गया quantity demanded कम और प्राइज नीचे आया quantity demanded ज्यादा ये तो टू demannd schedule से भी देख सकता था प्राइस जैसे जैसे अब जा रहा है क्वांटिटीटी डिमांडेड डिया रहे है लेस और से ये रिश्ता क्या लाता है in vessel Nazi सब्सक्राइब सप्सक्राइब ऐसी से कि इसका स्लोप दाउन वर्ड क्यूंकि इनका रिस्टा आदाते रहे अरे एक उपर तो दूसरा नीचे और टो ओर फो पर तो दूसरा नीचे इसलिए करू किसे यह डांवर्ड आरा जैन्मे की दूकान में इस लिए यह जो स्लोप है यह कैसा है बिटा, डाउनवर्ड्स, बोथ हाल्ड, तो क्या मैं कह सकता हूं, क्या मैं ऐसा कह सकता हूं, राइट, डिमान्ड कर्व, डिमान्ड कर्व सीधा-सीधा, आपका स्लोप कैसा रखता है बिटा डाउनवर्ड एक मिनिट का टाइम देता हूं तुरंत यह वापस चीजे पड़ो कहां से दिमांड फंक्शन से लेके लोव दिमांड तक के हमने बहुत सारे पॉइंट पड़े दिमांड फंक्शन दिमांड शेड्यूल रिलेशन्शिप डाउनवर्ड स्लोप पढ़ने के लिए बात करने के लिए नहीं तुम क्या बात कर रहे है बाजुवाले को पढ़के सुनाने क्या चामवन सुने नर एक मिनिट पहली बात प्लीज किसीने बुरा नहीं मानना मेरा लैंग्वेज ही ऐसा है मैं उस लेवल पर आके पढ़ाना ही पसंद करता हूं तो किसीने ऐसा बुरा नहीं मानना ने तो पता चला कोई लड़का मलत चमवन मंडले टींगे वो दिख यार दिख मसाबता बाता है और सब लोग बोलते रहेते हैं स्टड़ी हाड्सटी हाड मेरा कंसेट है स्टड़ी। जॉइफुली हर चीज को हाड करना जरूरी नहीं नहीं है हां जी Law of Demand Works because यह Law of Demand कारिष्टा क्या कहलाता है इन वर्स इसके कुछ रैश्णाले है Rationally of Law of Demand Law of Demand के Rationally है आप कहते हैं यह inverse relation है? प्रूव करके तो तो यह inverse relation क्यों है इसे कहा जाता है rational of law of demand इसे क्या कहा जाता है rational law of demand क्यों work कर सकता है law of demand क्यों work कर सकता है because of because of law of diminishing marginal utility रुक concept के साथ पढ़ेंगे इतना मज आएगा सुन मिट है law of demand work कर रहा है यह बच्चा सल चल इधर देख इधर देख हातला अपने हातला बरे बरे प्राइज अप तो quantity demanded down हत हत यूज करते को आराम से चार्ट समझ मेंगे price up quantity demanded down अपकी बात अब ऐसा क्यों हो रहा है law of diminishing marginal utility पुछो कैसे law of diminishing marginal utility याद करते है तो मैं यहां से निकला मैं गया है unit number two में unit number two में law of diminishing marginal utility था diminishing marginal utility बोलता था जैसी मैंने एक unit additional क्या किया consume किया मेरा utility क्या हो जाएगा डाउन अगर मेरा utility डाउन हो जाएगा तो मुझे consumer equilibrium चाहिए मैं मेरा utility तो डाउन करने दूंगा नहीं मुझे क्या चाहिए मेरा consumer equilibrium चाहिए consumer equilibrium अचीव करना है मतलब मैं best price पे best price पे best quantity demanded चाहूंगा मैं best price पे best quantity demanded चाहूंगा और इस चक्कर में जैसे ही price कम होगा मेरा quantity demanded क्या हो जाएगा increase hence law of demand can work logic so law of demand work करेगा क्यों work करेगा concept number पहला क्योंकि there is a diminishing marginal utility diminishing marginal utility है तो क्या होगा diminishing marginal utility है मतलब जैसे ही वो एक additional unit consume करेगा उसका utility goes down अब utility goes down मतलब जो उसको consumer equilibrium achieve करना है consumer equilibrium क्योंकि एक time के बाद उसका utility zero हो जाएगा बरबर है तो ऐसे case में वो चाहेगा कि मैं best price पे best quantity buy करूं ताकि मैं equilibrium में रहूं ना ज्यादा ना कम ना ज्यादा ना कम मैं तो best price पे रखना चाहूंगा अब best price पे रखना है उसको और utility maximum करनी है satisfaction बढ़ाना है na utility maximum करनी है तो वो कम price पे ज्यादा quantity demand करेगा यहां देखना relationship work हो गया inverse hence law of demand work दूसरा law of demand work करेगा because of price effect law of demand work because of price effect price effect is simple thing general tendency as the price down quantity demand is goes up this is general tendency third new arrival of customer new arrival of customer new arrival of consumer पूछो कैसे पीटे देख अब तक अब तक अब तक बरबर है तल सुन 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 ए बैट्या लाला इधर सुन इसका प्राइज नब्बे रुपय इस पे 90 लिखा है MRP 90 लिखाया है ट्यम्म न हाँ ठीक है अभी दन दे पे दन दे इसका प्राइज ए 90 रुपीज राइट नाओ आम रेडी तो सेल इट फर 10 रुपीज इधर इधर करने से कुछ नियों था पैसा हाँ ये देखो इधर आओ आदमी ने पचास रुपय दे दिये सुन जुन अब एक लंचिपते बंदे ने पचास रुपय दे दिये मेरी एक्सपेक्टेशन थी 10 की मिले 50-40 रुपय कंजूमर सर्प्लस चालीस रुपय कंजूमर सर्प्लस उसको नहीं हुआ मेरे को हुआ कंजूमर अल्टिमेटली वह है पर बेनिफिट मेरे को हुआ क्या चालीस रुपय और सप्लाइ United human Supplier Us Surplus शुप्लाइर शुलॅत उसको हुआ क्या ने उसको उलटा लॉस हो गया यहीं चीज को हुआ कंजूमर सर्प्लस भी हुई कैसे नबब10 रुपय की चीज उसको हुआ किफ पचास चालीस रुपय कत्यल्स को भी वा नब्रौ से ही मैंने इसको 10 रुपे किया, मार्केट में एक के जगा 50 लोग आ गए, प्राइस डाउन करोगे, new arrival होगा, new arrival होगा, तो quantity demanded up, अब ये quantity demanded up क्यों होई, प्राइस गोज डाउन, समझ में आया बात, तो, यहां पे law of demand फिर वर्क कर गया, यहां law of demand फिर वर्क कर गया, चौकलेट पे ध्यान मत दे, धन्दे पे दे तू, आओ भाई, धन्दे पे धन्दे, चौकलेट पे नहीं, अरे ब्रो, भाई जी ध्यान से सुनना, भाई जी बात है, law जी के हर चीज में, new arrival होने पे भी law of demand work करता है, new arrival consumer के उने पे law of demand work करता है, क्यों, जैसे ही मैंने price down किया, 90 रुपे की चीज, 10 रुपे में दिया, 50 consumer खड़े होगे, अरे पैसा जिसने दिया जाएगा उसको तो, उसको मेला consumer surplus, उसने 10 रुपे चालीस रुपे दिया, पर 90 रुपे की चीज, उसको 50 रुपे में म मिल गया है, Supplier surplus is equal to consumer surplus, Supplier surplus, 40 रुपे is equal to consumer surplus, आया दान में के दुकान में है, कलल का, तो तीसरा reason, law of demand क्यों वग कर सकता है, law of demand, diminishing marginal utility के कारण वग करता है, law of demand, price effect के कारण वग करता है, law of demand, new arrivals के कारण वग करता है, चौथा, different uses, different uses, अगर, एक ही product का multiple use है, एक ही product का multiple use है, आदमी बोलता, ज्यादा ले लो, कहीं न कहीं use आ जाएगा, for example, balloons, एक उनिट रुखो, पहले मेरी बात सुनो, balloons, balloons, इसके बड़े पे, नहीं तो उसके बड़े पे, कहीं पे भी use हो सकता है, अरे हो सकता है, नहीं हो सकता, multiple uses है, अब अगर, balloon के prices नीचे जए, मानलो, एक balloon आता था, 20 या, 25 रुपे का, ये 10 रुपे में मिलना चालू हो गया, ये अगर 10 रुपे में मिलना चालू हो गया, तुम तो quantity में purchase कर लोगे, तुम बोलोगे, हमारे नहीं दोसका बड़े, दोसके बड़े में दोगे, बात समझे हाँ नहीं है भाई, दूसरा, milk, do milk has multiple uses, yes, दूध का क्या कह स्तमाल है, और बहुत इस्तमाल है , दूद बना लो, दही बना लो, पनीर बना लो, छाज बना लो, बात हैं कि नहीं है, तो आपके multiple uses हैं, अब multiple users आपको पता है X के जगे यूजनी होगा तो Y में यूज होगा, Y में यूज होगा, Z में यूज होगा, यानि जैसे ही इसका price डाउन जाएगा, तुम इसका quantity demanded up कर दोगे, तुम बोलो के कहीना कहीन तो यूज आई जाएगा, कहीना कहीन तो यूज आई जाएगा, यान मैं नहीं तो वहाँ सही, मैं को नहीं तो दोस को सही, अरे रहता ना एक्स्टा दूद आगया, मम्मी पड़ो सी को ले जाएगा, ये पकड़ो भीया, तुम गंजूम कर लो, तो बता हिए, क्या law of demand will hold good, yes, क्यू, because of four reasons, law of diminishing marginal utility भी इसको सही करार देगा, प्राइस इफेक्ट भी सही करार देगा, new arrival भी सही करार देगे, और different uses के कारण law of demand work करेगा, law of demand क्या था, हाई ला, law of demand क्या था, अरे इसका relation कैसा है, inverse, inverse मतलब जैसा ही price, quantity demanded, और price, quantity demanded, आप, यादा रहे, वह चान्दार, यह लाला, सुनना, सुनना, आपने कहा, सुन, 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 expansion and contraction of demand, expansion and contraction of demand, यह demand कर बना, यह भाई, डाउनवर्ड या अपवर्ड, डाउनवर्ड, बरवर्य चल, एक पॉइंट बनाते, equilibrium point, बरवर्य अगर यह उपर गया, यह उपर गया, बोल expansion बुलू यह contraction, expansion बुलू यह contraction, contraction, sir, expansion होगा ना, demand उपर गया तो, आप एक graph में उल्टा होगा, generally, अगर demand बढ़ी, तो हम इसे कहते है, expansion, अगर demand कम हुई, हम इसे क्या कहते है, contraction, पर graph बनाते यह पूरा उल्टा चलता है, कुछो क्यू, इजर दे, इजर दे, इजर देख, इजर देख, यह लाला इजर देख, पैंशोर, price and quantity demanded, अर न्दे पर इदंदे, price and quantity demanded, price बड़ा quantity demanded, कम, price कम हुए, quantity demanded, ज्यादा, niche वाला quantity demanded, denote कर रहा है, प्राइस कम तो इधर क्वांटिटी बढ़ेगी तो निच्चे जा रहा है तो expansion उपड जा रहा है तो contraction we are doing it with respect to quantity इधर quantity demanded कम है इधर quantity demanded ज्यादा है hence चाल्ट बनाते वक्त उपर contraction और निच्चे expansion है logic समझ में आ रहा है हां या ना यस तो आपका प्राइस कम हुआ quantity demanded बढ़ गई we called it as expansion price बढ़ा quantity demanded कम हो गई we called it as contraction तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ ये ब्रो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ downward movement of demand curve downward movement of demand curve क्या शो करता है expansion and upward movement of demand curve क्या शो करता है contraction action ये लाइन MCQ की लाइन है ये लाइन कौन्सी लाइन है MCQ yes or no hmm yes चलिये there are certain exception to the law of demand पहला conspicuous goods for example goods with with high value for example diamonds law of demand के certain exception है क्या है exception है पहला है conspicuous goods gold, diamond, bullion, jewelry very इनका प्राइस बड़ा तो consumer उल्टा परचेस करता वो बोलता इस से और उपर प्राइस चले गया तो आज ही भाय करके रख लो इनकी डिमांड law of demand के opposite में वर्क करती है इनकी डिमांड law of demand के opposite में वर्क करती है दूसरा यादर आए क्या कुछ Giffen Goods यादर आए क्या कुछ किस ने दिया था इसको Robert Giffen यह MC क्यों है येस बताओ Giffen Goods बोलो कौन से Goods होते हैं इस आर Inferior Goods इस आर Inferior Goods But All Inferior Goods Are Not Giffen Goods बेटा मॉडूल में इसके उपर Question है For Example Wheat Bajra इनका Price कम भी हो गया तो आपकी Quantity Demanded थोड़ीन अचानक से Increase हो जाएगी कंजूम तो आपका उत्ता ही रहेगा हाँ हो सकता है थोड़ा सा ज्यादा आप ले लो आपक बहुत ज्यादा नहीं रखोगे क्योंकि ये गुड्स ऐसे भी गुड्स है जिनके अंदर में क्या लग जाते कीडे तो आप बोलते ममी एक्स्टा परचेस करके नहीं रखती बोलती यह यह खराब हो जाएंगे तीसरा तीसरा Future Expectation about Price Future Expectation of Price Future Expectation of Price चौथा Irrational Behaviour खिर्राशनल बिहवियर ओफ कंज्यूमर आप जैसे आप देखोh, आ पजल कहां जाते होंगे आप जब स्टेशनरी की दुकान तक अप तब तक नहीं पहुँ्चते, जब तक आपकी एक से zahदा आया स्टेशनरी कंजूम ना हो जाए या एक से ज्याधा रिक्वार्वर्म्हेंट ना आ जाए तब तक कि दोस्त का ले ले यह उसका पेंट आप ले उसका बुक ले ले उसके पेज ले ले आपको जब तक कि एकदम मरी वाली सिचुएशन ना आ जाए फर एक्जामपल दोस्ती नहीं आया तब आप एक साथ जाओगे और मल्टिपल गुड्स लेक्या आओगे वहां आप कैसे बिएव कर रहे हो तो इर्राशनल आप इर्राशनल बिहेवियर में कुछ भी डिमांड अच्छा वहां एक चीज लेने गए आप बोलतो यार स्केल भी नहीं है चल अपनी स्केल ले ले लेते है तो आप इर्राशनल ही बिहेव कर रहे हो वहां पर एंड फिफ्थ इस प्रेक्यूलेटिव गुड्स पर एक्जामपल शेर्स प्रेक्यूलेटिव गुड्स फॉर एक्जामपल शेर्स शेर प्राइज उपर जाता रहता तो उल्टी उसकी डिमांड बढ़ती है येस शिक्स्थ नैसेसरीज सब्सक्राइजальных法 म näसेसरीज जो डिमांड यह क्या होगी बिटा प्राइज के साथ बढ़ती है कई नैसेसरीज की डिमांड प्राईज के साथ बढ़ भी जाती है है येस बहुत बढ़िया है रिक्वैस्ट यू यहां तक कि यह मेरे साथ फिर से देखिए थी के विटा हम लोगों ने चालू किया था पेच पल्टो एक बार क्विक रिविशन जरूरी है आगे बढ़ने के लिए हमने unit 2 चालू किया था, सबसे पहले समझा, demand मतलब क्या होता है, हमने सबसे पहले समझा, क्या बेटा, demand मतलब क्या होता है, हमने एक चीज देखी, कि demand का दो चीजों से बहुत बड़ा impact पड़ता है, पहला income, दूसरा substitution, ठीक है, दो चीज से demand पर फरक पड़ता है, फिर हमने स अगर किसी भी प्रोड़क का डिमांड फंक्शन कैसे वग करता है, अगर हमें quantity of x खरीदना है, यह तीन चीजों पर बेस्ट है, पहला price of that goods x, दूसरा price of substitute that is related goods और तीसरा आपकी income, फिर हमने देका law of demand, इससे आगे के और तीन concept mix है, law of demand कैसे वग करता है, price up, quantity demanded goes down, बरबर है, तो अगर आपका price down होगा, तो आपका quantity demanded क्या होने वाला है, up, नहीं तो आपका quantity demanded क्या हो जाएगा, down, ठीक है, यहां पर हमने समझा, कि इसको demand curve बनाने के लिए, इस graph को क्या कहा जाता है, demand curve, demand curve बनाने के लिए आपको demand schedule पढ़ना होगा, demand schedule मतलब एक ऐसा table जो price and quantity देदे, इस price and quantity के basis पे आप demand curve बना सकते हो, demand curve में निच्चे side quantity, right side में price और इसका slope downward जाएगा, क्योंकि as the price goes down, quantity demanded goes up, right, तो demand curve का जो slope है, कैसा slope है बिटा, downward, आप demand curve को कैसे justify कर सकते हो, चार चीजो से, law of diminishing marginal utility, price effect, new arrival of customer and different uses, yes, expansion and contraction of demand, अगर आपकी demand बनाने, अल गई, हम economics की भाषा में इसे expansion कहते हैं, अगर आपकी demand कम हो गए, हम economics की भाषा में इसे contraction कहते हैं, हलागि law of demand के कुछ exception है, law of demand मतलब price बड़ी, तो quantity demanded कम, ये तभी work करेगा, जब कुछ, इसके कुछ exception है, कुछ चीजों पर ये work नहीं करता, और अब तक हम यहाँ अलिक, आदा unit खतम है, आदा unit खतम है, एक elasticity of demand नाम की कोई चीज ध्यान में आ रही है, हाँ, कुछ याद आ रहा है ना, इसी chapter में है, ये chapter बहुत बढ़ा है, elasticity of demand, अब आगे के सारे चार्ट इस चक्कर में बेज़द है, आगे के जितने चार्ट है इस धर्ती पे, वो सब इस पे बेज़द है, elasticity of demand, बात समझना, elasticity of demand, बोलो, बो, elasticity of demand, elasticity मतलब क्या होता है, change, change of demand, depends upon, yes, change in one of the variable on which demand depends, अब बताओ, आपने कहा, एक भी variable change होने पे, अगर demand पर फरक परता है, एक भी variable change होने पे, demand पर effect परता है, तो ऐसे कौन-कौन से variable है, variable includes, anyone, price, yes or no, price is one of the variable, तो इससे related हमारे पास क्या आएगा, price elasticity of demand, हाँ जी, कोई भी product की demand, तीन चीजों पर depend करती है, price, दूसरा income, इसे कहा जाएगा, income elasticity of demand, एसे क्या कहा जाएगा, income elasticity of demand, और तीसरा variable क्या था, price of related goods, yes or no, price of related goods, इस कंसेप्ट को हम कहते है, cross elasticity of demand, ओ, ऐसा कंसेप्ट है, क्या हो, आतकलललल, elasticity of demand, elasticity, वो कहते है, वो कहते है, कि आपका demand बदल सकता है, पर कुछ भी चीज को बदलने के लिए one variable बदलना जरूरी है, ध्यान से सुनिये, आपके और मेरे बीच कुछ बदलने के लिए कोई ना कोई variable होना जरूरी है, या तो प्राइस के चक्कर में, या तो इनकम के चक्कर में, या तो रिलेटेड गूड्स के चक्कर में, वेचे में मेंट, मैं को डिमांड फंक्शन का फॉर्मूला बोलो बिटा, demand function is equals to quantity of x is equals to f in the bracket, price of product x, income of consumer and price of related community, याने यह तीन वेरियबल थे, चार्ट देखो जरा क्या लेका है, तो elasticity of demand depends upon demand function, demand function तीन चीज का combination है, आयरा क्या मजा हो आपो, चम्मे कपूर, तीन चीज थी, price of product x, income of that particular person, price of related goods, यहां से आगे के तीन concept निकल के बाहर आते है, price elasticity of demand, income elasticity of demand, cross elasticity of demand, क्रॉस elasticity of demand, कललक का, ओ हो हो, elasticity of demand, चलो पहली बात price elasticity of demand, बोलो बेटा, price elasticity क्या बोलता है, change in demand, due to, बोलना बेटा, change in price, change in demand due to change in price, काश मुझे इसका formula याद होता, बोलो, percentage change in quantity demanded, divided by percentage change in price, yes or no, क्या इसे ऐसे भी denote किया जा सकता है, change in quantity demanded upon change in price, everybody, अच्छा, Sir, change in demand, आपका demand change हुआ, because of price change हुआ, इसे लिए इसका formula है, change in quantity demanded upon change in price, change in quantity demanded upon change in price, अब मुझे बताओ, अब मुझे बताओ, price जाएगा उपर तो demand आएगी निच्छे, क्या आप इस बात को जानते हैं, ये रिष्टा क्या कहलाता है, inverse relation, ये रिष्टा क्या कहलाता है, inverse relation, तो price elasticity of demand हमेशा क्या रहेगी, negative, क्योंकि दोनों एक दूसरे की opposite रास्ते में जाते हैं, इसलिए, price elasticity of demand will always be, क्योंकि दोनों की राहें अलग है, एक इदर आता है, तो दूसरी उदर जाती है, जब दोनों के रास्ते अलग है, means दोनों एक दूसरे के बारे में negative है, जब दोनों के रास्ते अलग है, मतलब दोनों एक दूसरे के बारे में negative है, तो price elasticity of demand विल अल्वेज भी निगेटिव अहां स्वाहां है आहां बात समझ भारी है ना तो भीया याद रखिएगा प्राइज EASTICITY COEFFICIENT हमेशा क्या रहेगा? Negative क्योंकि दोनों की रहें अलग हैं एक इस रास्टे पे तो दूसरा उस रास्टे पे बेर मेंस इक इच अच अच आधें गाये नाओ पॉजितीव त वीच आधे रा विए नाओ पॉजितीव तो वीच एच अच ओड वाव अगर आप एक बैटरी को देखेंगे एक पॉजिटिव है एक निगेटिव है दोनों का रिलेशन कैसा है इन्वर्स निगेटिव समझमारी बाद जब दोनों की रहे अलग है तो सब निगेटिव है लाइफ में तो यह M.C.Q. चार बार विचारा गया है चलो एक बार मैं फटा फटा शकतम करो बहुत इसका जो आमसर आएगा यह हमीशा काई में आएगा निगेटिव पट अगर आपको याद हो तो हम निगेटिव को क्या कर देते इग्नोर हम निगेटिव को क्या कर देते, ignore, we ignore, negative sign, answer निगेटिव में ही आता है पर हम निगेटिव को क्या कर देते, ignore, बरबर है, अच्छा, अब इसके impact देखिएगा इसके अलग-अलग impact देखिएगा सुन ना सुन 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 रुक हाथ रुक हाथ रुक एक fat object के तरफ देख इदर एक ऐसा possible है सुन अलग-अलग situation में अलग-अलग चीज़े होती है थे आप बात समझेगा अलग-अलग situation में अलग-अलग चीज़ें होती है ऐसा पॉसिबल है कि मेरे प्राइस चेंज का मेरे उपर जो इंपाक्ट पड़ा यह जीरो हो भले ही प्राइस चेंज हो जाए मुझे फरक पड़त नहीं मेरे को फरक पड़ रहा नहीं याने क्या मैं कह सकता हूँ तो situation 1 price change का मेरे उपर impact zero हुआ इसी को अगर मैं यहां लिखने जाओंगा तो क्या मैं इसे लिख सकता हूँ elasticity of price is equal to zero क्या मैं लिख सकता हूँ अब अगर elasticity of price equal to zero हो इधर सुन तेको चार्ट समझाता हूँ इधर सुन लिखना कुछ भी नहीं बोलूंगा तब लिखना सिर्फ धन्दे पर दयान दे तेरको एक बार यह समझ गया cut copy paste supply में डाल देना cut copy paste supply में डाल देना अब अगर तेरा elasticity of price zero है याने price किदर था y access पर या x access पर जल्दी जवाब देतो elasticity of price zero है तो आपका जो chart है quantity demanded जो है यह horizontal या vertical यह क्या show करेगा vertical क्योंकि तू price अब एक रुपे चार्ज कर तो दो रुपे चार्ज कर तो तीन रुपे चार्ज कर तो तीन रुपे चार्ज कर मेरा quantity demanded क्या रहने वाला है सेम price का मेरे पर impact पड़ता नहीं तो आपका चार्ज सीधा सीधा vertical axis शो करेगा vertical to y axis रहा हाँ so, एक situation possible है price बदला पर मेरे उपर कोई फरक पड़ा नहीं तू हां कर या ना कर तू है मेरी किरन एक जब तेरे प्राइस से मेरे को कोई फरक लिए नहीं पड़ा तो मेरा तो access कैसा रहेगा अरे एक उन्हें जब तेरे अरे तुम गलत समय जब तेरे price का मेरे उपर कोई फरक लिए नहीं पड़ रहा मेरे access कैसा रहेगा horizontal और बरे दूसरा सिच्वेशन पॉसिबल है दूसरा सिच्वेशन पॉसिबल है तेरे प्राइस चेंज का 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 तेरे पॉसिटिव इंपक्ट मतलब त बरबर है तेरे प्राइस चेंज का मेरे पर पॉजिटिव इंपक्ट पड़ा इसको हम कहते है इलास्टिसिटी ओफ प्राइस इक्वल टू वन या राधर ग्रेटर देन वन बरबर है इसे क्या कहा जाता है पता है इसे अलग शब्दों में कहा जाता है रिलेट्टिव इलास्टिसिटी ओफ डिमांड इसे क्या कहा जाता है पता है रिलेट्टिव इलास्टिसिटी ओफ डिमांड मतलब Prize डॉन किया 10 रुपए से, पर Quantity Demanded Increase हो गई 30 से बरहं बरहे Quantity Demanded Increase हो गई किते से बढ़ता Increase से यहाँ पर जान्त सुन चले फिर चार्ड बना यह फिर फिर चार्ड बना ते रा प्राइस 2 रूपए, 1 रूपए तेरा quantity demanded एक और दो जैसे ही पहले यह देखिए तेरा डिमांड शडूले तेरा प्राइस दो रुपए था तो तेरा quantity demanded एक था तुने प्राइस दाउन किया तो तेरा quantity demanded increase हो गया चलिश चार्ट को बना कि ऐसा कुछ चार्ट आएगा कि जर्द देखना कि इसे पता क्या कहा जाता है कि इसे पता ही क्या कहा जाता है कि अभी कि येस लैटर डिमांड कर्व कि इसे क्या कहा जी सेम प्रपोर्शन में हो रहा है हमने जनरल एक्जामपल लिया है मतलब we are not sticking to that thing तो एक हो सकता है तुने प्राइस चेंज किया मेरे पर कोई फरक नहीं पड़ रहा तुने प्राइस चेंज किया मेरे को बहुत अच्छा लगा मेरे को बहुत मज़ा आया राइट तो एक रुपए से प्राइस चेंज कर मैं तरह क्वांटिटी डिमांडेटी से चेंज कर दूँगा अब अगर ऐसा हुआ मतलब देर इस पॉजिटिव इंपक्ट ते चेंज इन प्राइस से ज्यादा चेंज इन क्वांटिटी ऐसे केस में आपका इसे कहा जाता है रिलेक्टिव इलास्टिसिटी ओफ डिमांड या कहा जाता है इसे रिलेक्टिव इलास्टिसिटी ओफ डिमांड हुं अच्छा इसको क्या कहा जाता था इसको भी एक नाम था आपने पूचा नहीं पर्फेक्ली पर्फेक्ली इन इलास्टिक डिमांड कर्व जब आपका E is equal to 0 हो तो यह पर्फेक्ली इलास्टिक डिमांड कर्व है जब E greater than 1 हो तो relative कि उस्टिक clone वेथ कि यहां पर आपका वर्टिक डिसी रहता है यहां पर आपका डीशी किसा रहता है लेडिक को यहां पर आपका 25 का यहां पर आपका doğru से डूसरे के साथ मसरे ब्रो अबर तु यह समझ कि तिरे को धना धन चार्ट समझ में आएंगे के अभी तक मैं कहां हूँ? Elasticity of Demand पे Elasticity of Demand Demand change होगा इनके कोई भी variable change होने के कारण हम पहले पे कहे variable price क्योंकि demand function ने हुमें कहा था के भीया आपके demand तीन चीजों से impact करती है पताओ कौन सी price, income and यह main 3 variable है other variable भी है यह 3 main variable है तो भीया पहला हो सकता है जल्दी बताईए price change का impact हो सकता है zero तुने price change किया मेरे को का ही फरक पढ़ा नहीं तुम यह समझ लो supply easy है एक की टाइम समझना है तुमको ठीक है अगर तेरे price change का मेरे पे कुछ फरक नहीं पढ़ा अगर तेरे price पे मेरे पे कुछ फरक नहीं पढ़ा ऐसी चीज़ को कहा जाता है perfectly inelastic कुछ फरक नहीं पढ़ रहा तो ऐसे case में मेरा demand grip क्या रहेगा बिटा vertical तु हां कर या ना कर दूसरा अगर तेरे price change का मेरे पे बहुत positive impact तुने एक रुपए price down किया मैं quantity demand यह 30 से increase कर रहा हूं मतलब मेरा elasticity is greater than 1 तीसरा situation प्राइस का इंपक्त है यह equal to price है equal to price मतलब तेरा elasticity of price is equal to 1 elasticity of price is equal to 1 मतलब अगर मैं price 10 से down कर रहा हूं तो quantity demanded भी कितने से increase हो रही 10 से मैं price 10 से down कर रहा हूं तो मेरा quantity demanded भी 10 से down हो रहा है मतलब equal proportion में यह है वो इसे पता है क्या कहा जाता है अरे बुलो ओके unit elasticity of demand इसे क्या कहा जाता है unit elasticity of demand और unit elasticity of demand और यूनिट elasticity of demand और यूनिट elasticity of demand और यहां पर यहां पर यहां पर सुनों मैं इसको example गलत ना हो जाए इसके लिए मैं इसको 3 कर रहा हूं directly उपर वाले चार्ट को 3 कर दो नहीं तो same example हो जाएगा बड़े बड़े बताओ यहां पर अपना प्राइज हुआ यहां पर अपना quantity demanded हुआ पी पीवन क्यों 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 अगर मेरा प्राइज क्वांटिटी डिमांडेड अब अगर तुम देखो गे यह कैसा रहेगा रेक्टांगूलर हाइपर पूला कौन बूला कर्व यूनिट इलास्टिसिटी में मेरा कर्व का जो टाइप होता है यह प्योर स्ट्रेट आता है रेक्टेंगूलर हाइपर बूला में आता है अभी लॉजिकली समय नहीं ने तो रेक्टेंगलर हाइपर बूला एक्स्प्लेन करते बैठता अभी छोड़ तो बस यह रहता है यूनिट इलास्टिसिटी तो भीया तीन सिचुएशन हो सकती है तेरा प्राइस चेंज किया मेरे पर कोई फरक नहीं पड़ा इसे हम कहते है इन इलास्टिक डिमांड कर तेरे प्राइस का मेरे पर बहुत पॉजिटिव फरक पड़ा रिलेट्टिव इलास्टिसिटी डिमांड कर तेरे प्राइस का उतना ही फरक पड़ा जितना तुझे फरक पड़ता है कि इरिशाद कीजेगा है है बदल दिए हमने भी जीने के तरीके अब जैसी दुनिया वैसे हम कि मैं तो हमारी चीजए यूनिट के हिसाप से हो गई तेर से जितना मिलेंगा देंगे भी उत्ताइ जिक इसको कहते हैं रेक्टेंग्यूलर ह uncovered बोला हम हाइपर चल रहे हैं जित्ता तेड़ से आएगा होता ही मिलेगा फोर्थ अब एक ही पॉसिबिलिटी और बचती है नहीं दो पॉसिबिलिटी बचती है राधर ऐसा हो सकता है ना तेरा प्राइज इंपाक्ट के चक्कर में मेरा डिमांड क्या हो गया निगेटिव कि कि सिस्कुछ या उस प्रपोर्शन में नहीं बड़़ा होता ना वो क्या केते रहे है नावम डबले निफिक्त आध प्राइस कुछ भी कर दे मेरेखो योनो मेरेखो यह मोटिवेट नहीं कर रहा है तो एसकेस में विचेस में नाट इसको डिमांड निगेटिव नहीं, डिमांड not impacted much मतलब तु प्राइज 20 से डाउन कर दे, मेरा क्वांटिटी डिमांडेट सिर्फ अब बाइप पाँच हुआ प्राइज तु ने 20 से डाउन कर दिया, मेरा क्वांटिटी डिमांडेट सिर्फ पाँच से अब हुआ, इसे क्या कहा जाता है, पता है, रिलेटिव इन इलास्टिक डिमांड कर्व पी पीवन क्यू, क्यू, क्यू वन बड़े बड़े स्टीपर डिमांड कर्व यह बहुत नीच्चे जाता हुआ है, एक्जाक्ट डाउनवर्ड स्टीपर डिमांड कर्व और इसी को कहा जाता है, एक्विलिब्रियम ओफ प्राइस इस लेस देन वन एक्विलिब्रियम ओफ प्राइस इस लेस देन वन तेरी नजर भर ने हमें दीवाना बना दिया बात समझ के दूद में कुछ चाय पत्ती क्या मिली, चाय का रंग सावला हो गया, एक सीधा साधा लड़का तुछ से क्या मिला, लड़का बावला हो गया इतना सा चेंज, सहाब इतना सा चेंज कर दे मैं बिल्कुल इंफिनिटी पे पहुच जाओंगा तु देख तो सही, तु देख तो सही, हम इंफिनिटी पे पहुच जाएंगे बरे बरे, जो मेरा बस चले तो तेरे नाम के सिक्के चला दूँ, तू बात तो कर बात तो कर तो बात ये है हैना कुछ जो एखंड सिंगल लोग है तो ने बहुत इंपक्ट हो जाता है बस देख लेना चाहिए बस क्या हो जाना चाहिए देख लेना अच्छाय आपको पते इसमें ना आपने जो दोस्त होते हैं बहुत नलायक होते हैं बड़े बड़े कई बार अगर दोस्तों को मजह लेनी रही तोस जाकर क्या बोलते मानूं वाई को इत्ते बेकार दोस्तों पर बाई देख रही है खतम यह इसमें इसका अटेंप जाएंगा अब दोस्ति अब यह वही जाके बेठे जाये देख रही है अब यह बैठता ही उधर जिदर यह देख रही है उसको लग रहा है यह मुझ को देख रही है कि अब बाद में पता चलता है यह तेरे को नहीं पीछे वाले को देख रही है तो अगली बार जब भी आपको कोई प्यार से देखे एक बार पीछे पलटके जरूर देखे बात सहेगे ने अगली बार तिर को कोई प्यार से देखे एक बार पीछे पलटके जरूर देखे नाओ दो पॉइंट इस तु सिर्फ नजरे मिला तो सही हो सकता है मेरा किता इंपक्त भयानक मतलब तुने प्राइस चेंज किया एक रुपए से अब मैं कितनी भी कॉंटिटी डिमांडेड ले सकता हूँ तु बस प्राइस कम कर तुम बोलो उत्ती कॉंटिटी लेता उसी प् बड़े तु सिर्फ प्राइस कम कर मेरा कॉंटिटी डिमांडेड अनलिमिटेड हो जाएगा मतलब ऐसे केस में इस इक्वल टू इंफिनिटी इस इक्वल टू इंफिनिटी ए सुनना बाबा या मोटा बाई सुनने तुम बस प्राइस को पी से पी वन करो अपन किती भी कॉ अबरे तुमेरा तरफ देख तो सही रे मैं फ्लैट हो जाओंगा तुमेरा तरफ देख तो सही में क्या हो जाओंगा अफ्लाट अब लेट कोई टेश्मेर लेट जाओंगा तुसी बोल अरे अब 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 मेरा कहने का मतलब है तो देख तो सही अब भी फ्लैट अब हाँ हाँ बोलो इसको क्या बूला जाता है कि आप राइट क्या मैं बोल सकता हूं तो यहां पर डिमांड कर कैसा रहता है होरीजूंटल डिमांड कर्व कि यहां पर क्या रहेगा बिटा कि होरीजॉंटल डिमांड कर्व बरबर है चलो जी सारे चार्ट एक साथ खतम हुए बट मैं शौर हूँ कि कई लोगों को तो चार्ट के ओरिजिनल लॉजिक अप समझ में आये होंगे कि ये प्राइज इदर ऐसा क्यों जा रहा और कई लोगों के तो दिल तक पहुचे होंगे चल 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 एक बार रिवाइस कर ले जीवन मर के लिए काम गतम हाँ चल बेड़े आजा बेटे Elasticity of Demand एक इमपाक्ट पड़ सकता तुने मेरे को देखा तो भी फरक नहीं पड़ रहा तो तो ते प्राइस कुछ भी कर ले तो प्राइस कुछ भी कर ले माइक वॉंटीटी डिमांड़ेट वी से येस इसको हम कहते हैा परफेक्टली इनेलस्टिक इसका जो दिमांड कव रहेगा व रेक्टेंक्यूलर हाइपरबोला कर्व प्राइस का मेरे पर इतना इंपाक्ट नहीं पड़ता हां ठीक है देख रहे हैं देख रहे हैं अब यह से देखेंगे गोडों को नहीं मिलरी गास गदे खारे चवन पराश तो वो जो टाइप के दोस्ते ना अपने उनके साथ ऐसा होता है एक और भी आगे उनको फरक्ने पढ़ने माला प्राइस कम्यों क्वांटिटी डिमांडेड में इतना इंपाक्ट नहीं पड़ता उनको और एक होता है मैं फ्लाइट हो जाओंगा तुसी देख इस अदन अच्छा जी यस अच्छा जी अच्छा सुनो तो सुनो तो इसे के निच्छे और एक एरो करो लेफ्ट साइड में चल रहे है अपना इधर देख तेरे साथ आंट पेज बचा दूंगा अगर तू सिर्प जैसा बोल रहा हो वैसा ही चलते रहे यह वेरियस प्राइस इलास्तिसिटी अव दिवांड थे पहला ता प्राइस इलास्तिसिटी प्राइस इलास्तिसिटी के सारे चाट कतम हुए अब अब, how to measure price elasticity, अभी हमने price का elasticity पर क्या फरक पड़ता देखा, अब हम देख रहे, value wise कैसे निकलेगा, अब हम क्या देख रहे, बोलो बटा, value wise कैसे निकलेगा, अब, how to measure this, चार्ट तो समझ में आगया कैसे बनेगे, इसे mathematically भी तो calculate करना पड़ेगा, can anybody please tell me, can anybody please tell me, कितनी method है इसको निकालने के लिए, पहला, percentage ratio method, दूसरा, total outlay method, method, ज्यादर रहे गया, तीसरा, point method, point elasticity, fourth, arc method, price elasticity measure कैसे करेंगे, चार में थड़े, कितने में थड़े बिटा, चार, कितने method है बिटा, चार, चार में थड़े, पहला, percentage method, चलो, एक एक का formula बताता है, जाओ, percentage method, method, to calculate, elasticity of price, मुझे फर्मूला बताओ, elasticity of price is, change in quantity upon quantity into original price upon change in price, yes or no, yes or no, दूसरा है, total outlay method, total outlay का formula है, total outlay is equal to price into quantity, quantity, तीसरा है, point oblique geometric method, point oblique geometric method, हाँ, क्या बूल सकते हैं इसको, क्या मैं बूल सकते हैं, lower segment of demand curve divided by upper segment of demand curve, lower segment of demand curve divided by upper segment of demand curve, and चौथा था, arc elasticity, arc elasticity, हम elasticity of price is equals to Q1 minus Q2 upon Q1 plus Q2 into P1 plus P2 upon P1 minus P2, Q2 minus Q1 sorry, अगर आप प्राइज इलास्टिसिटि कहता है, अगर आप देखोगे तो आपका सबसे बड़ा unit one का जो pages खाता है वो यह है, सबसे ज़्यादा इसीव के उपर यह है अच्छा इन चार में भी आपको प्रैक्टिकल कोश्चन आर्क इलास्टिसिटी पर आएगा मतलब यह बचीवी तीन मेथि इतनी जियाँ डेले पिट्वाद निए आपको कोश्चन आता है आर्क इलाश्टिसिटी पर फोकस करके जाने आर्क इलास्टिस्टी एक बार प्राइफ इलास्टिसिटी सब देख लो प्राइफ ratio method, total outlay method, point method and ARC method, is that done? अच्छा जी, अब माते second concept पे, income elasticity of demand, everybody please come, income elasticity of demand, it measures, it measures change in demand due to change in price change in price, change in price नहीं, income, change in demand due to change in income, आपकी income बढ़ जाने पर आपकी demand पर क्या फरक पड़ता है, जैसे कि मुझे एक बात बताईए, ये लड़की, ये अपनी बच्ची, ये गई, ये गई, ये गई, ये नो, Samsung Galaxy Fold 4 phone करीदने, इसकी income थी एक लाक रुपे, ये वहाँ पर गई, वहाँ पर जाके बोला, भाया, ये फोन किते गई भाया, उसने बोला, वन लाक फिफ्टी ताउजन, तो उसने बोला, ओ, अच्छा, मतब देड़ करोड, ने, ने, वन लाक फिफ्टी ताउजन, अब जैस में, me as a boss उसको phone करदा है, बेटा, तेरी salary क्या हो चुकी है, एक लाक से दो लाक हो चुकी है, now you tell me, can she afford the phone, can she afford the phone, income के change होने से demand परक पड़ गया, income elasticity of demand, क्या बोलते बेटा, इसको, income elasticity of demand, बोलो, कैसे निकालेंगे, formula क्या है, percentage change in quantity demanded upon percentage, change in income, yes, आपको नहीं लगता, यहाँ पर भी वही हो सकता है, पहला, zero income elasticity, वापस से आपका module चार्ट चालू कर देता पूरे, है, zero income elasticity, मतलब e is equal to zero, पहला situation possible है, हो सकता है, मेरी income तो बड़ी, लेकिन मेरा quantity demanded नहीं बड़ा, मतलब, मेरी income तो बड़ी, लेकिन मेरा quantity demanded बड़ा, नहीं, ऐसे case में क्या हैगा बटा, e is equal to zero, yes or no, yes, इसे कहा जाता है, neutral goods, इसे क्या कहा जाता है, neutral goods, मतलब in goods की demand नहीं बढ़ती भले आपकी income बढ़ जाए, for example, generally, generally, जो आप socks spend रहे है, generally, इसका salary एक लाग से दो लाग भी हो गया, unless and until that, you know, जो socks है, यह पूरे खराब नहीं हो जाए, यह फिर आप wearable condition में नहीं रहे, तब तक क्या कुछ फरक नहीं बाढ़ने वाला, she will not change that particular, you know, apparels or something, तो simply, these are called as neutral goods, बढ़बर है, हाँ यह ना, बढ़बर है, इसके एक example लेलो, आप match box, match box या salt, आपकी income बढ़ भी जाए, तो क्या आप salt consumption बढ़ा दोगे, क्या, चलो income बढ़ गई, थोणा नमक ज्यादा डालता आच्छे, हाँ, प्लीज, रहे, चाय में नमक, शक्कर ने, इंकम बढ़ गया हो, इंकम elasticity से salt का product यह साई कि उसको कुछ परक पढ़ने वाला नहीं है, तूसरा हो सकता है, negative income elasticity आ जाए, हो सकता है, negative income elasticity आ जाए, मतलब, E is greater than, sorry, E is less than 0, कौन से goods हो सकते हैं, less than 1 होना चीए, right, E is less than 1, ऐसे goods को क्या कहते हैं, inferior goods, मतलब मेरी इंकम बढ़ेगी, लेकिन मेरा quantity demanded not that much बढ़ेगा, अब आप मुझे बताओ, example दे सकते हो, tweet, जवार, बाजरा, आपकी income कितनी भी बढ़ जाए, खाना तो उतना ही खाओगे, तीसरा situation, unitary income, elasticity, your E is equal to 1, बरबरे, चौथा, E is greater than 1, income elasticity, greater than unitary, for example, luxuries, आपकी income बढ़ी, इसलिया आपने Samsung Galaxy 4 लिया, आपकी E is greater than 1, income elasticity is greater than 1, unitary, बढ़ी, बढ़बरे, लक्ष्रीज, कम्प्लीटे बटा ही है, चलो, इधर देखो, इधर देखो बटा, बाकिये किसी का, चल्दी से चेक करो, यहां से चाप्टर रफतार पकड़ता है, आओ इधर, आपका demand कई चीजों से impact करता है, पहली चीजे बढ़ा, price, demand function का formula बोलो, everybody, demand function का formula बोलो, quantity change of product, x is equal to function of, price of x, price of y and income, price के चक्कर में demand change हो सकती है, income के चक्कर में demand change हो सकती है, price of related goods के चक्कर में भी तो हो सकती है, इसे क्या कहा जाता है बटा, cross elasticity of demand, क्या बटा, cross elasticity of demand, तो क्या मैं कह सकता हूँ, formula क्या है, change in quantity demanded, because of, change in, बोलो बटा, price of related goods, change in quantity demanded, because of the change in price of related goods, तो बताव, formula क्या बन जाएगा, percentage change in quantity demanded upon percentage change in, price of y, percentage change in quantity demanded for the product x, upon percentage change in price of product y, क्या पिर्ट होने, प्प्प्आएगा ता न्युक्तर नाकिं शोफ्मक्तर राजाएग न लोगों ये शोट नो अच्छा जी, अच्छा जी, कि अक्या बरबरेगट अधा, बीच्छा प्रवित ने दिता, अगर आप देखोगे, बेटा सुनो, बेटा सुनो, अगर आप देखोगे, इसके बाद में आपको क्या आता है बेटा, forecasting of demand नाम की चीज आती है, that is self-explanatory, आराम से आप कर सकते हो, right, उसके लिए हमार को बिलकुल efforts लगाने की जरूरत नहीं है, अगर आप देखोगे, forecasting of demand में type of forecasting आता है, फिर, you know, demand distinction आता है, analysis of specific factors आते हैं, तो यह आराम से आप घर पे कर सकते हो, उसके लिए हमार को मैनद करने की जरूरत नहीं, right, इसके निक्चे सिर्फ यहां पर लिखके रख दीजे, forecasting of demand, forecasting of demand, refer notes, pure theory वाला पाल्ट है, अगर आपको याद हो तो, and very easy, self-explanatory, yes, चलो, यहां आपका खतम होता है, unit number one, और यहां से हम चलते हैं, देख, सबसे पहले था तेरा, unit number two, consumer, वहां से हम गए, unit number one, demand, और अब demand से हम कहां जा रहे बिटा, unit number three, supply, and I will be more happy to say, chapter number two is, over, समझ मारी बात, पड़िये खतम होने के बात, हाँ जी, ठीके न, यार, उत्ता, उत्ता है, है, handle कर लो, तूसरा आता है, supply, बोलो बेडा, supply, बोलो बेडा, supply, बोलो बेडा, supply, बोलो बेडा, supply, जान जे सुनिये, यह वाला unit, relatively easy हो जाता है, अगर आप पहले क्या पढ़ क्या आगए, demand, what is supply, supply is, quantity of commodity, offered for sale, at, particular price, during a given time, during a given time, yes, supply supply, is always with, respect to, price, यहां से हम पढ़ते है, supply function, supply of x, is a function of, price of x, price of r, मतलब related product, इदर बहुत बाते हो रही है, प्लीज बन्द करो, तुनो न, प्लीज बात बन्द करो, हम unit पे है और unit बहुत जल्दी खतम हो सकता है, प्लीज फोकस करो, ठीक है, आज के बाद, तुमको टाइम में टाइम में पढ़ लेना, बात कर लेना, जित्ती करना है, and O, that is object and goals. supply function is supply of quantity x, supply of quantity x, is a function of price of x, price of y, that is price of related goods, price of r होना चाही रादर ये, अपने तो confused हो जाएगा, price of r, that is related product, and price of f, that is factor of production, supply function, are you ready? बात मत करो, बात मत करो, सुनो, ठीक है, supply का भी एक फुंक्शन होता है, जैसा है, demand का एक फुंक्शन होता है, supply का भी एक फुंक्शन होता है, supply function is equals to, supply of quantity x, is a function of price of x, see supply, please सुनी, supply of product x, x के price पे भी डिपेंड करता है, पुछो कैसे, more quantity is supplied, at higher price, तुम अब supplier हो, consumer नहीं, price बड़ेगा, तुम profit के चक्कर में ज्यादा supply करोगे, so, supply function is a function of price of product x, you will supply more, your supply will increase, if your price increase, याने क्या मैं कह सकता हूँ, there is a direct relationship, अब ये रिष्टा क्या कहलाता है, direct relationship, demand के जैसा नहीं है, वो उदर तो तुम उदर नहीं, दोनों साथ साथ में चलेंगे, हाथ पकड़ के बिलकुल, बड़े, yes, right, अच्छा जी, दूसरा, आपका supply, price of related commodity पे भी depend करता है, sir कैसे, if price of y, rises, quantity demanded, for x, will fall, अगर y की price बढ़ गई, मत पुरने लगाई ये sir, y की price बढ़ गई, तो quantity demand for x, price will fall, rise न, आप demand में हो या supply में पहले ये बताओ, अब वापस पूछो ये सवाल, अब कुछ समझ में आए गया, वापस सुनिया, the supply function, बड़ा घजब है, बच्चा confused रहता है यहां पर लॉजिक के साथ सम्झाओ, supply of x, depend करता है चार चीजों पर, पहला, खुद के price पर, अगर तुम x के supplier हो, तुम ज्यादा supply करोगे अगर इसका price बढ़ गया, क्योंकि तुमको profit बनाना है, supplier हो, तुम consumer नहीं, consumer रहते है, जैसे x का price बढ़ा, लोग y पे shift हो जाएंगे, अब तुम consumer नहीं, अब तुम supplier हो, अब सपोज तुम y का supply करोगे तो तुम अब यह rule नहीं अपना होगे, क्या जरस बताना होला, y का price बढ़ेगा, तो जो y का supplier है, वो y का quantity demanded बढ़ा देगा, तो x का quantity demanded कम होगा या बढ़ेगा, अब वापस पड़ो क्या लिखा है, अगर price of y क्या होगा, rise, तो quantity demanded किसकी, x की क्या हो जाएगी, fall, क्यूंकि तुम ऐसा supplier भी suppose करते हैं, wheat तुम सोया भी नुगाते हो अपने farm में, same example module में लिखा है, तुम अपने farm में सोया भी नुगाते हो, और तुम देख रहे हो, सोया भी इनका price नहीं बढ़ रहा, लेकिन wheat का price बढ़ रहा है, अब wheat production वाला तो दना दन production करके देगा, और तुम भी profit के चक्कर में wheat का production करने जाओगे, तुम्हारा सोया का production तो कम हो जाएगा न ब्रो, तेरा objective भी तो profit maximization है, तो अगर वो ज्यादा में बिक्रा होगा तो तु तेरी खेती में भी तो वापस wheat लगाना चाहेगा, तु बोलेगा इस बर सुयाबिन का इतना प्राइज नहीं आ रहा, wheat का आ रहा है, तेरी cost तो चली रही है, अब line पड़ो, अब समझा रहा है कि यह line में क्या है, yes or no, quantity, हाँ supplied आएगा, quantity supplied, forex will fall, yes, price of factor of production, बेटे, अगर price of factor of production increase हुआ, क्या हो जाएगा, decrease, because cost उपर तो profit नीचे, you will have no motivation to supply, तो factor of production, land, labor, capital, कुछ यादा रहा क्या, अगर तेरे factor of production बढ़ गए, as a supplier तिरको profit ही नी generate होगा, if price of factor of production increase, your supply will go down, because cost up, तो profit down, and there is no motivation to supply, and there is no motivation to supply, right, and इसके अलावा, objectives और goals भी काम आते हैं, right, अब objective और goal, हर organization की क्या हो सकते है, अलग, तो अपस से, come on everybody, everybody, supply function, supply function is a function of, यह इतने इदर जो लोग बैटे नहीं बहुत बात कर रहे है, sir, please request कर रहा हूं, आप बोलो तो यह topic easy लग रहा होगा, तो छोड़ देते आगे बढ़े जाते, लेकिन इमान नारी से बोलो, बहुत दिल से पड़ा रहा हूं, यह तो आपको भी अब तक समझ में आ गया होगा, ठीक है, और तुम्हारे लिए मैंने literally 4 बैट छोड़ी है, कि नहीं आज तुम्हारा complete करते, तो प्लीज बात मत करो, हो सकता है, यह concept आपको आता हो, पर अपन शांद भी रह सकते है, राधर head down कर सकते, उत्ता तुम्हारा 5 मिट का rest हो जाएगा, so price of product X, price of related product, objective and price of factor of production, इन 4 पर आपका supply function depend करता है, आपका price बड़ेगा, आप ज्यादा supply करोगे, related product का price बड़ेगा, आपका उल्टा, supply क्या हो जाएगा, कम, क्योंकि आप खुद वो produce करना चाहोगे, objectives और goal हर organization के अलग, तो मैं यहां कुछ नहीं लिख रहा हूँ, factor of production अगर बड़ा, तो तुम्हारा supply कम, क्योंकि तुमको motivate नहीं रहेगा, क्योंकि तुम्हारी cost increase हो जाएगी, आहो, अरे यह सुनो, तो law of supply यहां से derive हुआ, यहां से क्या derive हुआ, law of supply, मैं नहीं बतार law of supply, मैं नहीं बतार law of supply, बोलो जल्दी से, बोलो, as the price increase, the quantity supplied, बोलो क्या हो जाएगा, decrease, बरवर न, decrease, increase, price increase हुआ, तो quantity supplied भी क्या हो जाएगा, increase, बरवर है, अच्छा जी, इची के साथ साथ, contraction and expansion of supply curve, अगर आपका price up, तो आपका quantity supplied is also up, this is called as expansion of supply curve, अगर आपका price down, तो आपका quantity supplied भी क्या हो जाएगा, down, this is called as contraction of supply curve, as against this, एक और चीज आती है, increase and decrease, इस पर ज्यादा question पूछते है, मैं वह अहल पे लाल में बाजू रख रहा हूँ, elasticity of supply, elasticity of supply, जैसे elasticity of demand था, वैसे elasticity of supply भी आएगा, yes, quantity supplied will change upon change in price, तो elasticity of supply को measure कैसे करेंगे, percentage change in quantity supplied, बोलो अपन, percentage change in price, percentage change in quantity supplied, अपन, percentage change in price, अच्छा, अब बताओ, जब दोनों सेम तरफ पे जा रहे है, तो यह positive होगा या negative होगा, positive relation, yes, अब हो सकता है, आपका e is equal to 0 हो, elasticity of supply is equal to 1 हो, elasticity of supply is greater than 1 हो, elasticity of supply is less than 1 हो, and elasticity of supply, क्या हो बेटा, unlimited, बरबर है, अगर elasticity of supply is 0 है, तो इसको हम नाम देते हैं, पर्फेक्ट इन इलास्टिक बोलविटा, supply, पर्फेक्ट इन इलास्टिक supply, मतलब, प्राइस कुछ भी हो, quantity demanded क्या रहेगा, sorry quantity supplied क्या रहेगा, constant, यहनि price तेरा उपड़ जाए, price तेरा नीचे जाए, if quantity supplied remain constant, आपको नहीं लगता है यह तो वहीं चीज होगे, जो हम वहां पढ़के आए, दूसरा हो सकता है, e is equal to 1, कुछ समझ नहीं आ रहे है, इसे क्या कहूं, unit elastic supply, unit elastic supply, परवर न, unit elastic supply, when percentage change in price, is equal to percentage change in quantity supplied, इसका जो curve रहेगा, यह upwards straight रहेगा, it's a straight line, पूछ न, क्यूँ, supply है बेटा, जैसे जैसे प्राइज अप जाएगा, quantity supplied भी खाँ जाएगा, up, इसलिए supply curve upward moving होता है, इसलिए supply curve कैसा होता है, upward moving होता है, क्यूंकि price up हुआ, मतलब quantity supplied भी क्या होगा, up, इसलिए यह कैसा रहेगा बेटा, upward moving, यह कैसा रहेगा बेटा, upward moving, बरबर है, elasticity of supply is greater than 1, yes, yanae where small change in price has a big impact on quantity supplied Flatter Supply Curve, अगर आप देखोगे exactly वही वर्ड वहाँ से यहाँ आ रहे, बस जो ड्रॉण नीचे जा रहा था वह उपर जा रहा है, nothing as difference, तो आपने अगर मेरे साथ वह पढ़ लिया तो यह आपको फटा-फट क्लिक होते जाएगा, यह अगर less than 1, बोलो less than 1 मतलब क्या, less than 1 मतलब क्या, relatively inelastic supply curve, relatively inelastic supply curve, steep, बोल बढ़ा, steep slope, upward रहेगा पर steep में रहेगा, last, तूहा कर, तू सिर्फ बोल तो सही, EP को ही, तू सिर्फ प्राइज डाउन कर, unlimited supply हो जाएगा, सौरी, सिर्फ प्राइज अपकर, unlimited supply कर देंगे, इसको कुछ और नाम दे सकते हैं, बोलो, perfectly elastic supply curve, यहां आके आपका चाप्टर over होता है, है, एक चीज हमने नहीं करी, जो purely theory, technically दो चीज, forecasting of demand का theory, दूसरा increase, decrease in demand and supply, which is very easy, you can do it, take a strategic time out of 5 minute, जो करना है कर लो, बाहर मत जो, बाहर जाने आने में time waste होगा, फिर भी किसी को जाना है, तो वो जा सकता है, बट मैं इमानदारी से चालू कर दूँगा, 2-4 मिनट बाए, इमानदारी से चालू कर दूए, आए, बाहर जबता आने है, आए, याचमन वो जायाए, झाल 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 अभुँ अगे एट्रेंट दो कर दो हो औरो को आधे अधे घुटत को कि अबड़ कर दो कर दो कर दो कर दो दो कर दो कर दो कर दो कुछू क्यों करें अरे पर गीफन ज़ोट्स का भी तो होई रहेगा ना कीशिंगर आ टवर फ्र स्वेड़ेगी बंड़े देकर कर लगते से रहे हैं कि एवी अदुर्ड तामाटर खॉड प्राइस आरपके लोगह आ कि आओ कि अए कि चलो लेड़ स्टार्ट आम स्टार्टिंग विच चाप्टर नम्बर थ्री को स्ट सबसे यह इसमें भी 50 कि कि पहले चाप्टर नम्र 5 ले ले एक फोड़ा इजी वाला भी हो जाएगा चले आग्या मतलब हाडली आदे गंटे से पहले घतम हो जाता चाप्टर नमर फाई तो लब बहुत जल्दी कि अधा चाप्टर नमर फाइं पहले चलो पहले होए पक्रत खाइस हुआ कि येस गाईस तो चापटर नंबर 1 कुम्प्लीट हो चुका है है जाप नमप्लीट हो चुका है अब हम कर दो चल रहे हैं हमारे चापटर नंबर 5 की औष एक बढ़ा टॉपिक निपताने के बाद इच्छा उरी एक छोटा टॉपिक निपताया जाए ताकि फिर से एक बढ़ा टॉपिक लिया जा सके येस दा टॉपिक is called as जहां से सुनिए chapter number 5 बाकी जितने भी लोगे बात बंद कर दे जो आ रहे हैं वो confirm बात बंद कर दे business cycle अगर आप देखेंगे chapter बहुत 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 छोटा है chapter जो है ये बहुत छोटा है और ये chapter हमसे macro बात कर रहा है ये micro बात नहीं करता तो वो कह रहा है कोई भी economy कोई भी एकनॉमी एक बिजनस साइकल से घुजरती है कोई भी एकनॉमी कैसे घुजरती है बिजनस साइकल जितने लोग बात बंद कर रहे हैं सर आप आ गये हैं प्लीज शांत हो जाईए हैं हम कंसेप चालू कर चुके हैं बात बंद कर दो बिजनस साइकल येस, हर business activity, जो है, एक business cycle से घुजरती है, हर business activity, काईसे घुजरती है भी टाइक, business cycle से घुजरती है, so business cycle is a, business cycle is a, everybody, business cycle is a natural rise and fall of economic growth that occurs over the time, so business cycle क्या होता है, business cycle होता है, rise and fall rise and fall of economic growth that occurs over the time, yes, it refers to, it refers to contraction and expansion of overall business activity, overall business activity, so it refers to the contraction and expansion, economy बढ़री है या economic कम हो रही है, it refers to the overall business activity, yes, अच्छा जी सर, it is a cyclic term, यह चलता रहता है, अगर आप देखेंगे, business cycle का चार्ट कुछ इस प्रकार का होता है, इसको कहा जाता है, through, इसको कहा जाता है, expansion, इसको कहा जाता है, peak, इसको कहा जाता है, contraction, तो मेजरली चार फेज है, मेजरली चार फेज है, जब से समझारों कोई सुनी नहीं रहा है, सब बात करें, मेरे को लगा हो गया, आगे बढ़ाता हूँ, राइट, तो, इमानदारी से पढ़ ले, तो यह चार में फेज है, एक बिजनस cycle के, अगर आप देखेंगे यह बार बार हो रहा है, बिकॉस बिजनस is a going concern, बिजनस is a going concern, इसलिए यह कैसा हो रहा है, चार बार हो रहा है, राइट, चलिए, तो बिजनस के, चार, मेन फेज़े है, फेज़ेस ऑफ बिजनिस, पहला, एक्सपंशन, तूसरा, बुल्विड़ पीक, तीसरा, पॉन्ट्रक्शन, एंचोथा, थू, पहला, पॉन्ट्रक्शन, गपो बस न, हाँ जी, तो जिन्दगी के, चार फेज़ेस है, पहला है एक्सपंशन, यह कुछ प्यार की तरह है, पहली पहली बार होता है, काफी एक्सपंशन होता है, यह अपने चरम पे होता है, यह अपने कैसे होता है, चरम पे होता है, यार, फिर धीर ये से contraction होता है, you go through this process, फिर से वापस से नहीं बहार आती है, yes, तो क्या हुआ जो उसने रचाली मेहन दी, अब हम भी सहरा सजाएंगे, तो क्या हुआ जो उसने रचाली मेहन दी, अब हम भी सहरा सजाएंगे, हमें मालूम था, वो हमारे नसीब में नहीं, अब उसकी छोटी बहन को फसाएंगे, तो अगर उसके साथ, expansion हुआ, peak हुआ, contraction हुआ, हम through में उसकी बहन को फसाएंगे, समझा रही ही बत, and this goes on, and this goes on, why, because life is a going concern न, तो सबसे पहले आता है, expansion, expansion में क्या होता है, there is an increase in national output, employment, demand, consumer, expenditure, एक फेज आता है, हर economy का, अरे कोई बात है, बड़े बड़े lecture में इती छोटी छोटी चीज़े होती रहती है, बड़े एक फेज आता है, हर economy का, हर economy बूम पे चल रही है, national output increase हो रहा है, employment increase हो रहा है, demand बढ़ रही है, you know, consumer के expenditure भी बढ़ रहे हैं, बताओ, ऐसे case में, investment भी increase होगा, ऐसे case में, investment भी increase होगा, yes, peak, highest or top point of business cycle, input are difficult to find, sir, input ही नहीं मिलते, highest peak पे चल रही हो आप, input नहीं मिलते, because सारे resources employed होते हैं, yes, output price, rise, rise rapidly, yes, peak is the end of expansion, peak is the end of expansion, आप एक लेवल पर पहुँच चुके हो, peak पर पहुँच चुके हो, अब कुछ नहीं हो सकता, you consume everything, highest possible level, फिर आता है, contraction, contraction, there is a fall in investments, as of now UK, as of now UK, अगर आप देखोगे, एक्स्पांशन में कौन सी कंट्री है, इंडिया, expansion के बाद, peak पर क्या चल रहा है, दुबई, दुबई भयानक investment flow हो रहा है, yes, there is a fall in investments, there is a fall in employment, याद रखे हम company नहीं, हम country के economic की बात कर रहे है, chapter number 5, macro है, yes, there is a mismatch of demand and supply, there is a mismatch, use mismatch of demand and supply, demand or supply completely mismatch चलते रहते, बताओ supply ज्यादा हो जाता है या कम हो जाता, supply बढ़ जाता है, demand ज्यादा रहती, supply, supply ज्यादा रहता, yes, there is a reduction in price of the goods, price of goods क्या किये जाते है, reduce किये जाते है, क्योंकि economy में वापस पैसा घुमे, लोग अपने expenditure कम कर देते, तो इसको वापस घुमाने के लिए, क्या किया जाता है, change किया जाता है, stock price बढ़ते हैं या fall होते है, stock price fall, through, economy फिर से revive होने वाली है, any country, Sri Lanka, Sri Lanka, अगर आप देखे, हाई, camera है, Sri Lanka, अगर आप देखोगे, तो Sri Lanka, एक बहुत बेकार फेस से गुजर गया है, recently श्रिलंका ने क्या किये हैं, वापस से tourism को develop किया, वापस से चीजे डेवलप की, वापस से धीरे धीरे चीजे stabilize करने जा रहा है, so, severe depression, yes, recently breakup हुआ है, growth rate क्या रहेगा, कुछ करने की इच्छानी होती, demand decreases, कुछ खाने की इच्छानी होती, there is a job cut, किसी से मिलने की इच्छानी होती, large number of liquidation, किसी चीज में मन नहीं लगता, and then, recovery, slowly economy revives, fresh investment, comes, अगर आप देखोगे, Ukraine को भी आप इस हालत में अभी देख सकते हो, yes, indicator, which phase is going, कैसे पता चलेगा, इन चारों में से कौन से phase चालू है, sir, indicator तीन प्रकार के होते हैं, गाडियों में दो दिखते हैं, लडकों के, लडकों की गाडियों में दो indicator होते हैं, उसका लडकी की गाडी का कोई इस्तमाल नहीं होता, वो लेफ्ट देके भी राइट में मुड़ सकती है, वो स्त्री है, वो कुछ भी कर सकती है, मैं, sir, मेरी बेहन, मेरी चुड़ायल है न हमारे घर पे, बेहन, बेहन, वाइफ के बारे में बात नहीं कर रहा, इत्ती हिम्मत नहीं है मेरी, वो जो हमारी बेहन है न, बेहन, ठीक है, वो रहते हैं, तुम्हारे यहां भी तुमको ऐसा लगता हो, चुटा भाई भेन जोए, वो गलती है, फॉस्पिटल चे उठाके लाए है, हमारे यहां भी एक है, वो हमारे से बड़ी है, मेरी को लगता है, पहली वाली उठाके लाए थे, तो वो चुडएल, उसके पीछे टुविलर पर भी बैठने को, मेरी को ऐसा लगता है, सीट बेल्ट चाहिए, हाइट समझाता हूं सर आपको, मैं दो मिनिट जरह मजे लीजे का, हाइट समझता है आपको, कर दूर зовут किलोमेटर दूर सिकनल है, हमएजाज के पहले पहली बाहर आ जाते है, अ मुआत इस हमभी जाज के पहले बाहर आ गए, समझ जा रही बात? हम एला क्रेख ऑन्योओर रिदम हुदा रही दिदी ? इसके पैर पहली बाहर है पहली बात तो विजन रहता है इतना ही मास्क नहीं वह ऐसा पीछे वाला कार अदिक ही नहीं अपना जब मर्जी आया हाथ उठा दिया पीछे वाला मैं मैं पूछना चाहता हूं अपने वजन से ज़्यादा की गाड़ी लेना क्यों संबलती इन से बिलकुल नहीं थोड़ा सा भी इदर उदर हुआ पाच्छे लोगों को ले करके गिर जाती एक साथ उसके बावजित भी गलती किसकी तुम्हारी समझा रही ही बात बर बोर एक बार तो ये लेडी मेरी बहन चुडेल कहीं की यह प्रोल पे लेके लेगए लेके जाके 220 पूछती एक्टि वाम हा इसमें पेट्रोल डलाता है कि डीजल मैं डैया है कैंड र Phil उसने मैं से पूचा प्रौल डलाता है कि डीजल मैंने बला केर मिला कैरोसीन नहीं समझता उसमें पेट्रोल ही रहता डीजल नहीं रहता नहीं मेर को क्या पता है तीरी गाड़ यह अरे कुछ भी कुछ भी हाइट मतलब यार मतलब आयू शात्मला असवाट वलागले कराई चकाए अच्छा ये ये लेडी के अलग गेम है बरे ये ये लेडी के अलग गेम पहली बात तो क्या है गाड़ी ले लेने का इसको सिगनल समझता नहीं जो मेरी बेहिब की बात कर ओ, सिग्नल समझता ही नहीं मनप जलत जलने ओ औरção yeah को दो के लिए मैं को समझते है हं उसो को मैं भीड नहीं कर दो तो है जानाएं पानी का बोटल भी लेके जाना है, हेल्मेट भी पहनना है, इन सब केना न दिक्य होती है हैंडल में नहीं डालते और प्लीज इन्हें कोई बताए ब्रेक हाथ में है पहर में नए ऐसा हाथ में लगाते ब्रेक यह लेडी यह मेरी बहेन एक्सिडेंट हो गया तो भी एक्सिलेटर भी छोड़े ब्रेक भी दबाद्यों एक्सिलेटर भी चोड़े इसामेल समल के ने रहे पहले एक्सिलेटर छोड़े मैं घर पे गया मैंने पप्पा को वोला मैं मुला मैं मुला इसको गाड़ी देना मत बिल्कुल नहीं देनेगा इसको बताए क्या हुआ मुझे एसास हुआ मैं टेस्ट्यू बेबी है उसको नहीं जाता मेरे को जाता साले तेरे में अकल नहीं क्या उसको गाएको गाड़ी दियो तेरे रहते कि मेरे को पूरा समझ में आगया गेम अगली बार से मैंने बोला अगली बार से मैंने क्या बोला मालू मैं तुनना मैं सही आदमें नहीं मेरी वाइफ को लेके जांगा अगरे बहुत लोग समझ गये मैंने क्या किया उसको लेके जांगा समय होता था यह अगर किजी को ठोक भी देती थी ना मार मेर को पड़ती थी समझ में दो लेडीजी जाएंगी तो अटलीस्ट समने आले को मार पड़ेंगी तो इंडिकेटर थीन प्रगार के होता है इंडिकेटर कितने प्रगार के वालिक तीन एक होता है लीडिंग एक होता है लागिंग और तीसरा होता है कोइंसिडेंट इंडिकेटर थीन प्रगार के होते हैं हैं लाइ और में घच हा अ लिद एक सकारे माहँ और पा मिध्य कि मेंचेर रॉम्हा, लाइफ nih फ्यहा ह ? यह द ग खिद हैं और अस Yes, for example, change in share price, change in profit margin, then it reflects the performance and can be seen only after the economic trend. has already occurred. यह तभी हो सकता है जब यह already occur हो चुका है. For example, unemployment. For example, corporate profits. For example, interest rate. It is also called as concurrent indicator. It is also called as concurrent indicator. occur simultaneously with business cycle. For example, personal income. Business cycle के कुछ features है. Features of BC. पहला है. There is no fixed duration. Business cycle कभी भी आ सकता और कित्ते भी दिन रह सकता है. इसकी कोई fixed duration नहीं है. Yes, दूसरा. यह कैसा है बड़ा? Complex. इतने आसानी से नहीं समझेगा. Impact on all variable. यह हर तरक्य के variable पर impact करता है. Impact on social life. यह हर एक की life पर impact करता है. हम लास्ट कंसेप्ट चाप्टर ओवर. Causes of business cycle. Business cycle के कुछ causes. External. Internal. External causes. Everybody. Wars. Technology. Shocks. Population. Growth. Globalization. Globalization. Internal. Change in investment. Change in macroeconomic policies. Money supply. And. Psychological factor. Chapter is over. Chapter is over. इसे इंडिकेट कर दे. फिर. इसके features क्या है. यह इसका कोई fix duration नहीं कभी भी आ सकता है. कैसे भी आ सकता है. Complex होता है. हर एक पर impact करता है. तुम पर भी social पर भी. होते क्यों है. Internal reasons के वजए से. External reasons के वजए से. Internal reasons. आपके पास investment आपने कम कर दिया. ज्यादा कर दिया. Policies. Government की change हो गई. Money supply change हो गया. Psychological factor. Change करना है. जैसे गाड़ी change करने की कोई जरौत नहीं है. But still your dad will say EV लेते हैं. अब जो भी next गाड़ी लेंगे EV लेंगे. जरौत है नहीं. Still देल से. Psychological factor. सब change हो रहे. चलो अपन भी shift होते हैं. External factors. It's a very easy topic. छोटा सा topic था. तो कुछ भी tension वाली बात नहीं थी. अब आते हैं next topic cost. यह पढ़ना है भाई. क्याने बिटा? आ जाओ. चाप्टर नमबर 3. चाप्टर नमबर 3. अलग अलग विशेय पर बात करता है. आप अगर थोड़ा सा शान्ती रगे तो हम बहुत इंपोर्टन चाप्टर पर यह लॉजिकली यह इंपोर्टन चाप्टर बचाया. यह हो गया तो आप मान के चलो कि आपका एकनोमिक्स ही हो गया. चाप्टर नमबर 3. पाच मिंट ची टाइम बात करने के लिए वर सिब बात करने के लिए थीए पूरा एक मिनिट जो बात करना बरो strategic timeout जो बात करना कर लो बाजवाले से जित्ती बात करना कर लो कि तुम्हारा एक अच्छा सा वीडियो भी निकालता हूं एक मेमरी तो रहे तुम्हार साथ कि अबे कुछ तो करो अच्छा कि अच्छा कि यह हमारे कुछ नलायक है जो इधर भी बैटे है कि अ कि अ कि शांदार कि अ भाई जी चलो टाइम गदम कुछ और ओना चीए नहीं न अभी गाना वाना यह वो अलोजीकली टाइम निया बीच-बीच में अधी घंटा भी बजगा तो तुम्हारा उथा चाप्टर भी उड़ा दू जन्यूइनली मैं चाह रहा हूं क्योंकि देखो मेरी बात समझो बच्चियों के लिए इंटाइम है कुछ लड़कों के लिए भी इंटाइम है तो हाल-फिलाल में थोड़ा फोकस करो मैं जानता हूं एक पॉइंट की बादेसा बसना यार भाई सब्सक्राइम है कुछ लोग जिनका सच में मन ने लग रहा हूं कुछ लोग जिनका जैनुविनली मन ने लग रहे है मूटा थकता निंगे रहे है शक्काल पासून चंटीनीयूस बोमलत था है देख तेरे लिए नया होगा हमारे लिए तो नॉर्मल है अभी तुम फाउंडेशन कंप्लीट करके इंटर में आओगे तुमने इंटर वालों से अब तक है तो पूछी लिया होगा ठीक है वो विचार है सुबह साथ बज़े से आए वे उनको तुमारा लाइफ में बताओ इ बरवर मेरा क्लास साड़े साथ बज़े से लेकर साड़े गयरा बज़े तक रहता डिटी एक सबजेक्ट 60 मार्क्स मतलब टैक्स पहले डिटी होता फिर आपका डिटी आता है तो भाई साब यह जो टैक्सेशन अपने लेने वाले हैं तो इतना ज्यादा टाइम सुबह साड़े साथ से साड़े गयरा इसमें बीच में पंदरा मिनिट का एक ब्रेक मिलता नाश्टे का फिर साड़े गयरा होता है लॉआ होता है फिर तुम को धा2 बजे तक का ब्रेक है खाने का 45 मिनिट फिर दाई बजके साड़े-, चार बजके साड़े चार बजके तुब भी हो सकता है सर इसमें आयूश्य किदर है आयूश्य वाला टॉपी किदर आ रहा है इसमें वो तो तुम बारवी में छोड़ा है तुम को किसी ने कहा था बेटे बेटा सीय में आने के बाद 16 गंटे पढ़ना पड़ता तो देख लो ना तुम तो अल्रेडी कर रहे होई है तुमको लग रहा था 16 गंटे कैसे होगे देख मेरी बात बता हो गया यह मेहनत करते करते थोड़ा सा पांच मिंट मोटिवेशन भी सूनो यह मेहनत करते करते आपको कभी भी ऐसा लगता है कि यार बस यार बहुत हो गया क्योंकि देख हमें यूमन ओपनद हे मैं हुए हुम nouveau है हमारा मन शरीर तो हम यहां लेके आ गए ऐल आतमा कहीं चल रही है और कि समझ आ रही है तो मन 50 बार, 60 बार, 100 बार ऐसा करता है कि बस यार अब बहुत हो गया, चल यार उटके चले जाते है, बस यार खतम हो गया, मेरी बात बताओं तुमको, जब क्लाइंट के यार रेड पड़ती है न, ऐसा तीन दिन खड़े रहना पड़ता लिट्रली, क्लाइंट एक्स्प्लेनेशन नहीं दे पाएगा, तो तुम ऐसा कोई जरूरी नहीं खड़े रहे न, पर तुम तुमारे क्लाइंट को बचाने के लिए खड़े रहते हैं, क्योंकि तुमको ऐसा लगता कि बॉस, मेरा क्लाइंट है, दूसरा, नोट बंदी हुई थी साहब नोट बंदी हुई थी साहब, 2016 की बात है, नोट बंदी हुई थी, सर रात में आट बजे डिकलरेशन आया था, अब पांसोर हजार के नोट बंद, लिटरली मेरे दोनों फोन बजने चालू, अच्छा, क्लाइंट तो फोन कर रहे, स्टूटन के माँबाब भी फोन कर रहे, अब जिनके पास आटो के डबो में, चावल के डबो में, साडी के अंदर, सब नोट बार आ रहे, ऐसा भी हुआ होगा, पहली बार तुम्हारे पपा को पता चलो, मम्मी के पास सेवेंग किती है, अब ऐसे टाइम में, जब पूरा संसाल डरावा है भारत में, अब ऐसे टा पड़ता है, किसी में इतना दम नहीं है सर, दिन भर टिका करके बैठना, तुमको दिन भर टिका करके बैठना पड़ता है कि नहीं, कभी भी कुछ भी पॉसिबिलिटी आ सकती है, याद रखना मेरे भाई, ऐसा खड़ा हो, और यूनो, ऐसा सब जगह देख, 130 करोड का पब इन पूर्लिक है, कंपणी है, एजएपी है, फिर्म है, नॉन प्रॉफिट और्गनाइज़ेशन है, अपने आप से एक चीज तो पूछ, किसको मेरी जरुवत नहीं है, एवरी सल्मान खान रिक्वाइर चार्टर्ड अकॉंटेंट, एवरी चार्टर्ड अकॉंटेंट डू नॉट रिक्वाइर सल्मान खान, ये कोर्स है भे तुमारा, ये कोर्स है, अब भारत में कुछी ऐसी डिगरी है, जो नाम के आगे लगती है, CACS, CMA, Advocate, IASB नाम के प बदलने का, तू ऐसा पड़ा वाता, छोटे से बच्चे से सुसू करते वे पड़ा था, किसी ने आया तेरको तेरा नाम दे दिया, माबाप सिर्फ नाम देते है, पहचान तेरको बनानी पड़ती है, माबाप सिर्फ नाम देते है, पहचान तेरको बनानी पड़ती है, ये से कि यार नहीं आर बहुत हो गया हो सकता है एक हाद अटेम्ट भी लगाओ कोई बहुत बड़ी बात नहीं है बड़ी बात बताओ आपने जब यहां खड़े रहे करके मैंने लेक्चर चालू किया आप मैंसे मान के चलो कि सौ मेरे को जानते होंगे बक्चेवे हजार तो मेरे अल्सो पर आप जब मैं यहां पर खड़ा हुआ न और लेक्चर पढ़ाना चालू कि आसर फंदरा मिनिट के अंदर में अच्छानक से आप कनेक्ट हो गए आपने मेरे से पढ़ा नहीं पढ़ा सब इर्रेलेवेंट फंदरा मिनिट में आप कनेक्ट हो गए एक सवाल जी है पावर हाउस है समझ मैं ही बात परिशान हो जाना चाहिए आदमी ने याद रखो यू मस्ट बी दा मोस्ट हाडवर्किंग परसन इन रूम टेंशन नहीं लेने का और एक बात याद रखने का यह जो लास्ट के तुमारा एक महिना है ना इसमें अपने आपको बक्ष ना मत क्योंकि अगर तुमने यह एक महिना बक्ष दिया ना अगले छे मैंने तुम्हारी ऐसी तेसी होती रहेंगी लाइबररी में पड़े रहोगे और यह कोर्स में ना बिटा कभी रैगिंग नहीं होती कब तुमारा जूनियर तुमारा सीनियर बन जाए पता नहीं चलता स्कुर्स में रैगिंग करने का कोई काम ही नहीं है तो पूरी हिम्मत लगा पूरी जान लगा याद रख यहां पर पास हो गया तो अगले देड़ साल तरको शान्ती है और न्यू पर रेजिस्टर हो गया तो दो साल तक एक्जाम नहीं देना है तू डिसाइड कर नेक्स ट पचास बार मन करेगा चल घूम के आ जाते इधर चल जाते उधर चल जाते बहुत आता है सर देख मन चंचल है कुछ भी होता इसी टाइम पर थंडियों का मौसम में प्यार भी अचानक से आ जाता उलाती है मगर फोकस ये क्योंकि देख मेरे भाई मैं तिर को एक बात बताओ गया अपने पेरेंट्स बहुत मेहनत कर रहे है यार इस चीज के लिए आप सब अपने घरवालों को जानते हो किसी को बताने की जूरत नहीं है आप सब अपने घरवालों को जानते हो कि तुमको इ या तुमको एटलीस पैसे मिल रहे हैं कि तुम कुछ भी खा सको इस चीज को करने के लिए बहुत मैनत लगती है यार लॉजिकली स्पीकिंग मेरे को भी पहले यह सम नहीं समझता था मेरे को इत्यक्कल नहीं थी पर बाद में जब खुद से इलेक्ट्रिसिटी का बिल भरा तब लाइफ में समझ में आया कि बापू बोलता था उटके लाइट बंद कर उसका मीनिंग क्या था समझ मारी बाद बापू बोलता था लाइट बंद कर उसका मीनिंग क्या था पहले मेरे को नहीं समझता था अब मेरे को समझता अब यही चीज मैं स्वास्तिक को बोलता उ बट आज मैं अगर मेंनत कर रहा हूं तो मैं किसके लिए कर रहा हूं? Logically speaking मैं स्वास्तिक के लिए कर रहा हूं, मैं उसके लिए कर रहा हूं जैसे ही आपके डाड भी आपके लिए कर रहे है तू सोच , अगर तू कोई investment करे और उस investment में loss हो जाए तू ऐसा investment करना चाहेगा तुम्हारे डाड ने भी तो यही किया ना यार तुम में investment और उसका result अगर fail आ गया तो वो next time investment करने से डरेगा और अगर result pass आ गया तो हम यहीं बैठे होंगे इसी class में बैठे होंगे बस subject change होगा समझारी बात यहीं बैठे होंगे इसी class में बैठे होंगे और उसी मस्ती से पढ़ रहे होंगे तो subject change हो जाएगा समझारी बात तो aim करके चलना है इस बार 200 नहीं 300 पार चलना है 200 नहीं 300 पार करना है और अगले एक महिने में ऐसा हो सकता है कि अब तक आपको कुछ भी ना समझ में आए कुछ भी नहीं समझा तो भी foundation में तुम्हारा 12th का base है और तुम human हो तुम बेवकुफ नहीं हो कि कुछ भी याद ना रहे पस थोड़ी सी महनत एक्स्ट्रा कर ले तुम पास 12th का base है तुन्हें already कुछ चीजे पड़ी है और थोड़ी सी एक्स्ट्रा महनत करना है सर एक्स्ट्रा महिनत मतलब क्या करना है अगले एक महिने एक महिने एक महिने का अगले एक महिने यस अगले एक आता एकच ध्यास कुत्रयासार का अभ्यास आपको जो करना अपना फंडा क्लियर है अब तक तुमको मेरा टीचिंग से भी समझ में आगया होगा पड़ो तो हद कर दो और ना प्रोग्राम रद कर दो अपने आपको बिलकुल मत बख्षो हम भी नहीं बख्षते हम भी इंसेनली जैसे वक्षते इमाचिन बॉस जी भी सर एंसेम सर क्या एज पर क्या काम कर रहे यार वह समझ वह तो भी आरक है यार क्या लेवल पर बात करते हमारी लिट्रली आवकात नहीं वह जित्ते अवर्स ले रहे उतने अवर्स वर्क कर दे नहीं लिट्रली नहीं लुक आट देम बॉस क्या स्पोर्टिवली काम कर रहे अपने को भी यही चीज करने पड़ेगे एक गोल और एक एम लेकर के चलना पड़ेगा जब तक घर के बाहर का नेमपलिट ना बदल दो तब तक के रुकने का नहीं जब तक बाप्पू ही ना बोल भी ओर C A.S.A.E सहाब ? अ Leigh Jeee मज़ा नहीं आएंग रहे है और सिर्फ एक मिनिट के लिए इम्मैजन कर तेरे जब्स इरे मम्iegen पपा तेरे ऐसा इसा रिबन काट रहे है आरे जब्स तेरे जब गन काट है तक पर तक मंप क्यषिस का रिबन काट रहे हे है यह जो vibe रहेगी न यह तुमको किक देएगी तुमको बाद में कुछ याद नहीं आता past way कि फेल हुएते आप सभी एक टा इम पे 12 भी हाड था प्रिथा नहीं था एक टाम पे 12 भी हाड था तुमको लगा था नहों पाएगा अब 12 बोलो क्या है यह भी वैसा ही है हम Foundations में बैठे है हम जब इंटर में जाएंगे तब यही चीज वापस बोलोगा आप वोल बेटा मैं तुम्हारा को लिटरली बोलता हो जित्ता इधर Economics है न उससे बड़ा तो PGVP नाम का एक चैप्टर है उससे बड़ा तुम्हारा इंटर में कोई भाई बेन दोस्तिया रिष्टेदार होगा उसको से पूछना PGVP कित्ता है वो बुलेगा Economics plus BCK दोनों को जोड़ दे PGVP समझ रहा है तुमको तो टेंचन नहीं लेने का मेहनत के ओपर कर फोकस कने हैं अई यूदिंग माप्वाइंट लेट्स टार्ट बात करते है प्रोडुक्शन एन कॉस्ट की ठीक है बात करते है प्रोड़क्शन एन कोस्ट की । राइट, अगके, meaning of production, सबसे पहले बात करते है प्रोडक्शन की, सबसे पहले किसकी बात करते है बिदा, प्रडक्शन की, production is organized activity, production is organized activity of transforming resources into Finnish goods, in the form of ULUVEDA, goods or services, in the form of goods or services, production, should not be taken, to mean as creation of a matter, because MCQ, man cannot create a matter, he can, he can, only add utility, man koi nya matter नहीं create कर सकता, resource नहीं utility, sir, कौन-कौन सी utility, कुछ याद आ रहे क्या, पहला, form utility, दूसरा, place utility, तीसरा, time utility, तो था, परसन utility, मैन कोई matter क्रिएट नहीं कर सकता, मैन सिर्फ उसमें utility आड कर सकता है, utility, चार चीज़ होगी, पहला, form utility, that is changing the form of natural resources, changing the form of natural resources, for example, would into table, everybody, men would नहीं बना सकता, would ka table बना सकता, utility add कर दिया, इसको कह जाता है, form utility, अगर वह natural resources को क्या कर दे, change, बरे बरे, पानी में, acid मिलाया, acid create कर सकता है, harpic create कर सकता है, बाकी तो आप समझदा रही है, place utility, change the resource from a place where there is no utility to a place where there is higher utility for example, water bottle water bottle की जरौत, शहर में जित्ती नहीं है, उससे ज्यादा जरौत, उससे ज्यादा जरौत, mountains में है, क्योंकि mountains में फ्रेश पानी नहीं मिल सकता, यह बात आल है कि आज फ्रेश पानी mountain में ही मिलता है, बट हर mountain में पानी नहीं होता न, प्रेश यह नहीं है, अरे, कंदे लोग, तुम लोगों को न मैट्स ने बिगाड़ दिया है, येस, ये को ने, मैंने बिगाड़ा, मैंने कोई असलील बात नहीं की तुम से मालूम, प्रेशं,ugu. मेंकि अवालोम, मैंकि अव conjunction at time at time, when they are not available normally, for example 24x7 medicals, को सकता है आपको किसी प्रोड़क्ट की जर्वत पड़ जाए कि आधी रात में जर्वत पड़ गई जनरली अवेलेबल नहीं रहता पर ट्वेंटीफोर सेवन मेडिकल्स में आपको विक्स मिल सकता है रात में कि अबरे विक्स थंडी का टाइम है वैसलीन अरे तवचा रुखी हो जाएगी तवचा रुखी हो जाएगी तो क्या करोगे तुमको ऐसा लग रहा है तवचा बहुत रुखी सुकी सी हो गई है वैसलीन बॉरॉलीन में कि यूज ऑफ परसनल स्किल कैसे लोगे पता नहीं में कि यूज ऑफ परसनल स्किल पर एक्जामपल पेंटर पेंटर येस तो आदमी मैटर क्रियेट नहीं कर सकता वो सिफ चीजों में यूटिलिटी बढ़ा सकता यूटिलिटी किते प्रकार की बिड़ा चार पहला फॉर्म यूटिलिटी नाच्रल सिक्ट रिसोर्सेश को बदल दे दूसरा प्लेस यूटिली टी उस यूटिली टी की जगा को चेंज कर दे दिसरा टाइम सूबे pole अवेलेबल करके दे जिस टाइम वो नौर्मलीड आविलेबल नहीं होता चौन्था पर सन यूटिलीटी अपने Personal Skills शो कर प्रदक्शन और न यादे बोलो पहला फेक्टर अफ्र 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 अफ्राइक्टर अफ्राइक्टर के रिलाग करनी लेबर तीसरा फेक्टर अफ्रेक्टर अफ्राइक्ट्रेक्शन पिटल या देना तुलो बनाओ पटा पट चार्ट बनाओ चौता फैक्टर अफ प्रडक्शन गोलना भाई एंटर प्राइस और भी कुछ बाकी है क्या क्या चारी फैक्टर अफ प्रडक्शन है, अच्छा जी सर सबसे पहले बात करते है से इंट क्या लैंड को हम लैंड के सैंट में यूज करते हैं, नहीं, इट रिफर्स टू इट रिफर्स टू, एट रिफर्स टू All free gift of nature इनि एट रिफर्स तू All free gift of nature येस, क्या क्या आ सकता इसमें, लैंड आ सकता हाँ, वाटर आ सकता हाँ, एर आ सकता हाँ, इसमें no human efforts required, यह automatic होता है, आपकी कोई मेहनत का काम नहीं है, इसका supply ज्यादा है या फिक्स्ड है? supply is fixed, is it a active passive factor, it's a passive factor, जब तक इस पे human मेहनत ना करे, जब तक के उसका कोई use नहीं है, क्या इसके multiple use है? क्या इसके multiple use है? yes, it is homogeneous या heterogeneous, heterogeneous, yes, labour, any mental or physical exertion, दिमाग का काम या शरीर का, physical exertion, we called it as Labour, बताओ, is it perishable, yes or no, Labour is perishable, आपने उनको सम्भाल के नहीं रखा, निकल जाएंगे, are they active factors, they are active factor of production, yes, क्या लेबर का पावर डिफर होता है फ्रम परसंटो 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 अगंदा, लेबर पावर इफर फ्रम परसंटो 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 यस, do they have active bargaining power या poor bargaining power, poor bargaining power, उनको काम चाहिए तो वो बहुत ज्यादा बारगेन नहीं कर पाते, क्या supply easily adjust हो सकता है, supply cannot be adjusted easily, इनका supply easily adjust हो सकता नहीं, तीसरा है capital, yes, क्या मैं बोल सकता हूँ, it's a wealth of individual, it is produced means of production, it is a produce means of production, all man-made goods, that are used for further production, for example plastic box, plastic box, हम नहीं बनाया है, फिर कोई और product बना रहे उसमें fill करके sell कर रहे, yes, there are stages of capital formation, capital easily form हो जाता है क्या, नहीं, there are stages of capital formation, point number one, सबसे पहले, ऐसे ही capital नहीं बन जाता, सबसे पहले क्या करने पड़ दी, saving, saving करने के बाद, इस save करे वे पैसे को क्या करना पड़ता, mobile the saving, that is mobilize the saving, और इसको, क्या करना पड़ता बटा, investment, पैसा पैसे को खीचता है, पहले save करो, save करने का बाद, कोई नए धंदे में लगाओ, नए धंदे से generate हुआ पैसा, investment में लगाओ, तो आपका capital बनता है, enterprise, person or, group of person, to provide, all factor of production, board of directors, promoters, yes, they are called as, Ulbita, organizers, they bears, they bears, they bears, risk, and get, पुलवड़ा, opportunities, sir, कौन कौन से प्रकार के रिस्क लेने पड़ते हैं, पहला, financial risk, पैसा तो इनका लगावा होता है, दूसरा, technological risk, दूसरा risk कौन से बड़ा, technological risk, हाँ, हाँ, what are the objective of enterprises, enterprises के दो objective होते हैं, कोई भी धंदे वाला हो, इसके main दो objective होते हैं, anyone, पहला, बोलो बटा, organic objective, दूसरा, economic objective, organic objective, organic objective, stay alive, survive, stay alive, survive, yes or no, पहला objective है, जी तो ले, profit तो बनाई लेंगे, जी तो ले, profit तो बनाई लेंगे, yes or no, say yes, अच्छा, तो यह maximize the profit, profit से याद आया, profit से याद आया, profit से याद आया, क्या मैं कह सकता हूँ, accounting profit and economic profit, is, fill in the blanks, accounting profit or economic profit, दुनों से हमें? से येस, दुनों से हमें? अरे मैं कह रहा हूं से हमें? अरे इस इस डिफरेंट अब आप ये पूछेंगे बड़ी बड़ी क्लास में ऐसी चोटी चोटी बात होती ही रहती है चेंचन नहीं लेने का इस भी है सब सम्हाल नेगे आओब इदर Accounting profit और Ecconomic profit Accounting profit में हम सिर्फ ऐक ही COST लेते हैं जब कि Ecconomic profit में हम दो COST लेते हैं भूलल educación Ingplicit और Explicit accounting में कौन सी ही लेते हैं? Only explicit cost is considered only, only now implicit and explicit cost is considered implicit explicit cost only actual expenses actual expenses plus आप पॉर्चुनिटी कॉस्ट तो इस चक्कर में यॉर अकाउंटिंग प्रॉफिट विल बी हायर यॉर इकोनॉमिक प्रॉफिट विल बी बोल बिटा लोवर अकाउंट्स के अंदर में तुम क्या करते हो सिर्फ एक्चुल कित्ता खर्चा हुआ उस पर दिमाग लगाते हो जबकि एकोनॉमिक्स का प्रॉफिट का डेफिनीशन अलग है इकनॉमिक्स बोलता है प्रॉडक्ट के उपर जित्ता खर्चा लगा है वह तो कंचिडर्ड है लेकिन अगर तु यह ना करके कोई और काम करता उसका भी तो अपॉर्चुनेटी कॉस देखना पड़ेगा न अन्डेस्टैंड अन्डेस्टैंड इसको मैं ऐसे समझाता रॉडक्ट बेचा और 75,000 रॉपीस तेरी कॉस्ट वी तेरा प्रॉफिट किता हुआ तेरा प्रॉफिट किता हुआ 25,000 अरे एवरीबड़ी यही अगर तु कहीं जॉब करता तेको प्रॉफिट तिरको सालरी मिलता 30,000 तो तू बता आर यू अट प्रॉफिट और यू अट लॉस यू अट लॉस और रॉपीज 5,000 अकाउंट के हिजब से तू प्रॉफिट में है अकाउंट में सेल माइनस कॉस्ट इस प्रॉफिट ऐसे आपको यह बताऊ मॉडूल में यही M.C.Q. है विच सेम नंबर सू अकाउंट के हिजब यह से तेरा प्रॉफिट हुआ है, एकनोमिक्स से तू लॉस में है, क्योंकि एकनोमिक्स क्या करता है बिटा? Implicit as well as explicit cost, तोनों consider करता है अब एकनोमिक्स के यहिजब से तेरा प्रॉफिट किता आना चिए था, 30,000 मिनिमम में, in order to run the business, और तेर को 30,000 नहीं मिल रहा है तो technically तू लॉस में है, इससे बटर है business बंद कर, risk मत ले और सीधा-सीधा non-risk zone में जा, समझ में, आया क्या, right, तो यह पहला, तेरा, accounting profit, अच्छा, objective, पहला objective क्या है, organic, दूसरा objective क्या है, economic, तीसरा objective क्या है, social, yes, to fulfill the need of society, क्योंकि तुझे जो कुछ मिलता है, वो society से मिलता है, तो तुझे कुछ देना भी पड़ेगा, for example, marathon, for example, marathon, बात समझ यह, आपने मेरे को फीज दिया, नहीं, आपके regular lecture का फीज मेरे को नहीं मिला, but as a part of academy, academy को तो मिला, now since I am teaching, कुछ social objective करने पड़ेंगे न, अब यहाँ economic objective हो या ना हो, social objective तो है कि बच्चों का end तक के support करना है, marathon is completely free, economic objective, zero, social objective, hundred percent, समझ आई ही बात, यही चीज इंटर में भी करेंगे, यही चीज फाइनल में भी करेंगे, समझ आई ही बात, fourth, human objective, कैसा भीटा, human objective, yes, that is, development of human resource, अब देख बेटा, हमको पता है, दिन बर तु उमारे साथ रहने वाला है, तेरा external development भी फिर class में होना चाहिए, subject के अलावा भी तो तिरको other gain मिलने चाहिए न, बात समझ रहे हैं मेरी, subject के अलावा भी तिरको other gain, अब तु बाहर रहता है तो शायद तिरको बहुत सारे gain मिलते, अब तु दिन बर ही हमार साथ है, तो ग्यान भी हम सही मिलना चाहिए न, आप समझ रहे हैं मेरी बात को, कुछ human objective भी होते है, यूमन रिसोर्स को develop करना, for example stock market trading, ते को class में सिखाया थाएगा, tax की चोरी नहीं, planning, हम लोग कुछ चोरी नहीं करते है, we just plan, ते को tax planning में class में सिखाना होगा हमार को, law, पढ़ने के अलावा उसको break करने के भी दंदे सिखाने होंगे, break नहीं, planning, अम लोग कुछ break नहीं करते, we just manage, we just manage, मैं अपने lecture में हर बार बोलता हूँ, a good CA is not the one who know the law, a good CA is one who know the AO, assessing officer, a good CA is not the one who know the law, a good CA is one who know the income tax officer, खेर जिसको नहीं समझा पोगो, पोगो, आस्था, law समझे है ना समझे, पात समझ, law समझे है ना समझे, it's not big deal, पर अगर तिरको पता है AO की जरुरत, income tax department officer की जरुरत क्या है, तो बस फिर, तेरा काम बरबर हो सकता, तेरे client का काम बरबर manager हो सकता, येस, अब ये ethical है, ethical नहीं है, देखें मैं इस बारे में अभी कुछ नहीं बोलना चाहता, ethics is a very beautiful word in books, बरबर हैगे नहीं, मेरा फंड़ना बड़ा clear है, ethics is a very beautiful word in books, किताबों में वो अच्छा लगता है, रियल लाइफ में कुछ वर्क नहीं करता, ये सारी बाते काल पनिक है, जिसका वास्तविक्ता से कोई संबन, focus again, हाँ, तो human objective होता है, इसके अलावा कुछ national objectives भी होते हैं, धरती पे हैं, कैसे objective होते हैं बड़ा, national, yes, to fulfill the needs of a nation, to fulfill the needs of the nation, yes, आईये, production से related, आपको एक और चीज़ पढनी पड़ेगी, production, बुलो, production, function, production function, production function, number of time asked MCQ, is a relation, बुलो बड़ा, relation between, बुलो, physical input and output, per unit of time, कितने input में, कितना output निकाल होगे है, इसे कहते है, production function, इसे क्या कहते है, production function, so Q is equal to F of A, B, C, D, कि, सर, आता हे काई ना मिन, Q stands for quantity produce, माफ कीजे, ऐसा होता रहता है, quantity produce, is a function of, number of units of A, number of unit of B, number of unit of C, number of unit of D, तो कोई भी चीज produce करने में multiple चीजे लगती है, बात समझेगा, सहाब, इधर देखो, production function, production function को calculator से समझे, इस calculator को produce करने के लिए, मैं तोडने नहीं वाला, fast track वालो, तोडने नहीं वाला मैं, समझ रहो, fast track batch में तो उनको समझा, जैसी मैंने calculator उठाय वो डर गए, जब यह calculator बना, इसमें क्या क्या लगा होगा चरह देखो, body लगी होगी, screen, अंदर एक चीप लगा होगा, green color का, buttons लगे होगे, screws लगे होगे, printing लगा होगा, production function, output निकालने के लिए, body कितना, button कितने, screws कितने, etc., etc., it's a production function, the production function is the quantity of a plus b plus c plus d, etc., up to n, etc., up to n, production function के कुछ assumptions है, production function के कुछ assumption है, this is with reference to time, हम हमेशा production को एक time के हिसाप से देखते है कि, इतने दिन में कितना produce, या इतने घंते में कितना produce, yes, दूसरा, technology remain same, हमारा दूसरा assumption है, भाहिया, जब भी हम production करते रहेंगे, technology कभी बदलेगे नहीं, which is not true, which is not true, input combinations, input combinations, provide maximum output, हम जो input दे रहें, इससे जो output आने वाला है, यह क्या हो जाएगा, maximum, परवर है, चलिए, production function, short run, long run, very important, very important, production function, short run, long run, short run में, क्या मैं कह सकता हूँ, जो, at least one input, remain, fixed, multiple time asked question, it shows, max output, assuming, one variable, as fixed, assuming, one variable, fixed, generally, one variable, जो fixed होता है, वो क्या होता है, capital, one variable, जो fixed होता है, यह क्या होता है, capital, बड़े, short run में हम क्या पढ़ते हैं, law of, बुलो, variable proportion, short run में हम क्या पढ़ते हैं, law of, variable proportion, कि हम कितने input में, कितना output निकालेंगे, long run, बड़े, all, factor, of, production, कैसे होते बिटा, variable, multiple time asked, ध्यान से सुनिये, factor of production, land, labor, capital, etc, generally, capital को fix पकड़ा जाता है, short run में, बाकी सब चीजी change हो सकती है, ऐसा assume किया जाता है, अगर ऐसा assume किया, तो आप कितना production कर सकते हो, उसको निकालने के लिए हम पढ़ते है, law of variable proportion, आपको अगर यादो, तो हम यहां पर क्या पढ़ते है, TP, MP, AP, क्या दा रहे गया, यहां पर हम TP पढ़ते, MP पढ़ते, AP पढ़ते, बरे बरे, दूसरा होता है, दूसरा होता है, long run, long run, अगर मेरे पास 5 साल, 7 साल भरपूर टाइम है, तो आपको नहीं लगता है, in fact मैं हर variable change कर सकता हूँ, including मैं capital, तो all factor of production क्या हो जाते है बिटा, variable, long run में हर factor of production क्या है बिटा, variable, yes, it shows, it shows, maximum output with all variable input, input, input से output पे क्या impact पड़ेगा long run में, और इसे पढ़ा जाता है, law of, बो, fast track वालो, return to scale, क्या देना तुम्हें, तो short run को study करना है, कि short run में input change क्या तो output पे क्या फरक पड़ेगा, law of variable proportion पड़ो, long run में input change करने का output पे क्या फरक पड़ेगा, law of return to scale में पड़ो, law of return to scale अगर आपको यादो तो कुछ इस तरह के का चार्ट रहता था, law of increasing marginal utility, constant marginal utility, decreasing marginal utility, आता कल लगा, तो हम क्या पड़ रहे पहले समझो, हम पड़ क्या रहे, input change करने का output पे क्या फरक पड़ेगा, अब आप ये पूछेंगे, हम पड़ क्यू रहे ये, input का output पे क्या फरक पड़ेगा, अरे जंडु, input का output पे क्या फरक पड़ेगा, तो ये अब तक के ये नहीं समझेंगा, मान ले, मान ले, suppose, button, one of the input, everybody, one of the input, इसका price change हो गया, तेरी overall cost increase हो गई, अब इसका price change होने पे तेरी overall cost increase हो गई, तु selling price change कर सकता है, नहीं, जहां तुने ये selling price बड़ा दी, cross elasticity में, दूसरे company का calculator बिख जाएगा, now, तेरे पास जख मार के option ही नहीं है, input change करने के अलावा, तेरे पास option ही नहीं है, input change करने के अलावा, at this point of time, आपको इस concept की ज़रौत पड़ती है, कि short run में, क्या input change करूँ कि output पे फरक पड़े, long run में क्या input change करूँ कि overall output पे फरक पड़े, depending upon तेरे पास कितना time है इस चीज को change करने के लिए, तुझे दोनों concept पड़ने पड़ेंगे, law of variable proportion and law of return to scale, yes or no? अच्छा जी, कुछे Cobb-Douglas production function नाम की भी कोई चीज थी, क्या था वो? वो Cobb-Douglas नाम का कोई व्यक्ति था, USA में applicable था, हाँ, वो क्या करता था? अज जाना homework के पड़के आना, अज जाना पड़के आना, अगर आप देखोगे, इसके बाद, अगर आप देखोगे, इसके बाद आपको क्या किया जाता है? यह बताया जाता है, fixed input क्या होता है, variable input क्या होता है? वहाँ से आगे निकलोगे, तो वहाँ पे आपका आता है, law of variable proportion, law of variable proportion, wherever, is it applicable in short run, short run मे, short run मे, input change करने से, output में क्या फरक पड़ेगा? Yes? को यह है? यहाँ पे तीन concept है, यहाँ पे तीन concept है, average product, marginal product, total product, average product, marginal product, बोल मेरे भाई, total product, say yes, what is average product? what is average product? what is average product? total product, per unit of variable factor, what is total product? total output, total output, per unit of time, total product, मतलब कितना produce हुआ? total product, कितना produce हुआ? total product, कितना produce हुआ? है? total product, divided by, को बीटा, number of units, average product निकल गया? मार्जिनल प्रोड़क्ट, मार्जिनल प्रोड़क्ट, is equal to, total at numbers, is equal to, total at n-1, कितो हम पहले भी पढ़के आ चुके हैं, कहीं, एक एडिशनल, यूनिट को बनाने के लिए, कितना input लगेगा? addition made to total product for one extra unit of variable factor, एक additional unit बनाने के लिए, कितने input लगेगा? marginal product, सर आकेर हम यह पढ़ क्यों रहे हैं? बेटा, हम इसलिए पढ़ रहे हैं, क्योंकि देखो, क्या होता है, जब कई बार customer हमार पास आता है, कई बार जब customer हमार पास आता है, वो बोलता है, sir, मैंने आपसे, you know, मैंने आपसे 100 product खरीदे, तो price कितना? फिर वो दूसरी चीज पूछता, sir, 100 के जगह अगर 103 हो गए तो, आपको पता तो होना चाहिए, वो additional 3 मनाने का cost कितना है, आप उसको selling price दोगे कैसे, जब तक को खुद को cost नहीं पता है, chapter का नाम क्या है? cost, उसको sell price देने के लिए पहले खुद को तो price पता होना चाहिए, कि मैं कितना input डालूँगा, कितना output पड़ेगा, तो मेरा average per product price कितना रहेगा, yes, तो क्या मैं इसे कह सकता हूँ, change in total product upon change in whole, quantity of variable products, अब कुछ rule है, मैं आपसे कुछ rule पूछना चाहता हूँ, अगर AP rise हो रहा है, MP also rise, but MP is greater than AP, याद रहे क्या, average price, marginal price, आपका एक unit बनाने का cost, कभी भी आपकी average cost से ज्यादा रहेगा, yes, average तो total quantity से डिवाइड हो रहा है, तो एक additional unit बनाने का cost, आपकी average unit बनाने के cost से कभी भी ज्यादा रहेगा, 100 units जो आप बनाओगे उसका cost कभी भी कम रहेगा, क्योंकि जैसे ही quantity ज्यादा हुई, रैसी price कम, तो एक unit बनाने का cost आपका कभी भी ज्यादा रहेगा, as compared to average, hence MP is greater than AP, when, AP is maximum, AP is maximum, MP is equal to AP, AP, एक point ऐसा हैगा, जिसके नीचे price करना possible नहीं है, मतलब आप अब एक unit मेंट से additional बन वालो, चार बना लो, price इससे नीचे नहीं जाएगा, होता है न, भाई हमेने एक goods करीदा, कितने में दोगे, पांच रुपे, भाई हमेने 50 goods करीदे, इससे नीचे जाएगा नहीं, जब आपका AP max हो जाता है, average price अब वो इससे नीचे बेच ही नहीं सकता, तो MP is equal to AP, yes, बताइए, when AP falls, MP also falls, but this time, AP is greater than MP, अगर आपका average price ही डाउन जा रहा है, because आपने consumption बढ़ा दिया है, sorry production बढ़ा दिया है, आपका average price नीचे जा रहा है, तो एक और unit बनाने का price भी नीचे जाएगा, लेकिन जो एक और unit बनाने का price है वो डबल speed से नीचे जाएगा, yes, when MP decreases and AP increases, but opposite never happens, जब आपका marginal नीचे जा रहा है, आपका average उपर जाएगा, क्योंकि एक additional unit बनाने से आपका जो price है, वो कुछ percentage से तो उपर जाएगा ही जाएगा, पर ऐसा कभी नहीं हो सकता, कि AP नीचे हो और MP increase होता रहे, बहुत rare situation है, येस, बरबर है, अच्छा, इस चक्कर में आपको नहीं लगता, तीन stages आते हैं, AP, MP, और एक stage ऐसा आता है, एक stage ऐसा जरूर आता है, अब हम अगर इसे divide करना चाहें, हम राधर तीन stage में डिवाइड कर सकते हैं, भाई साब बात करके आप सिर्फ अपना एक बहुत important point में इस करेंगे मालू, इसको कहा जाता है stage 1, इसको कहा जाता है stage 2, इसको कहा जाता है stage 3, अब producer will always stay in बोलो बड़ा stage 2, जहां पर उसका MP और AP Max हो जाए, वह वहीं तक के रहना चाहेगा, नावो stage 1 में रहना चाहेगा, नावो stage 2 में रहना चाहेगा, नावो stage 1 नावो stage 3, वह हमेशा stage 2 में रहना चाहेगा. यस, मुझे कोई point of inflection ध्याना आ रहा है पता नहीं क्यूँ हूं, यह पॉइंट ओफ इंफलेक्शन क्या होता है पॉइंट ओफ इंफलेक्शन वेर MP is Maximum पॉइंट ओफ इंफलेक्शन के साथ साथ एक और वड़ था बस वो याद नहीं आ रहा है पॉइंट ओफ इंफलेक्शन जहां पर MP Max हो जाता है उसको कहते हैं बटा पॉइंट ओफ इंफलेक्शन हम एक साचूरेशन पॉइंट नाम की भी कोई चीज होती है जब पॉइंट ओफ साचूरेशन यह कब आता है बेटा वेन MP is equal to AP पॉइंट ओफ साचूरेशन यह इस पॉइंट के बाद AP और MP दोनों डाउन होते जाते हैं MP आपका निगेटिव भी हो सकता है AP आपका कभी निगेटिव होता नहीं AP इस नेवर निगेटिव MP MP 1000 से एक भी अडिशनल यूनिट जादा बनाया उल्टा हमको लॉस आ जाएगा क्योंकि मशीन लेबर यह वो सब चलेगा MP कैन बी निगेटिव AP कांट भी निगेटिव जाने बीटा इसके बाद आता है law of return to scale कुछ ऐसा चार्ट होता है क्या शुरू होता है हाँ चार्ट में मैंने आगे पिछे किया है प्री हैंड से ड्रॉव करते है वक्त इसको बोलते increasing return to scale यह है constant return to scale यह है decreasing return to scale सरम क्यूं पढ़ रही है है to understand input-output ratio to understand input-output ratio पहला होता है increasing return to scale दूसरा होता है constant return to scale तीसरा होता है decreasing return to scale सुनो ना मैं तुमको एक बात बता हूँ हम क्या पढ़ रहे हैं हम यह पढ़ रहे है कि input change करने का output पे क्या फरक पढ़ता इसके लिए दो concept पढ़े law of variable proportion short run में input change क्या तो output पे क्या फरक पढ़ता दूसरा law of return to scale long run में input change क्या तो output पे क्या फरक पढ़ता अब यहां पर हम return to scale में पढ़ रहे है चार्ट इस तरीके का बनता है increasing constant and decreasing return to scale पकी बात अब इदर सुनो तुनो सुनो सुनो दो मिट पेन रोको दो मिट हाथ को आराम दो मस्ता ऐसा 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 कुदीद बने आज बहुत लिखा तुमने इसका मतलब क्या है जब आदमी की लगी-पड़ी होती है वो कुछ भी करने को रेड़ी होता है येस जब आदमी की लगी-पड़ी होती है वो कुछ भी करने को रेड़ी होता है उसके पीछे लगा होता है रोकेट आदमी को ऐसा लगता है फड़ा आज ही फड़ा खतम पूरा फड़ा छोड़ने का नहीं एक लाइन नहीं छोड़ने की साला पूरे एकनॉमिक्स में पर तुम देखो तुम्हारे सारे बड़े टॉपिक कंप्लीट हो रहे है एक चाप्टर तो इमान नरी से यहीं बैठके कर लेना घर जाने के बाद कुछ नहीं होने वाला तुम यहां से घर गए कि सिद्धा बिस्तर पकड़ते पर अगर एक घंटा एक्स्टेंड करके यहां बैड़ गए तो आज तुम्हारे पूरे पचास मां खिचके लाओंगा बरेवरे गिन साट में से पचास दसका तो मैं ऑप्शन ही छोड़के चल रहा निगेटिव मार्किंग छोड़के चल रहा पर पचास तो तुम्हारे कंफम किचके लाएंगे इधर तो अगर टिक सकते हो यूनू मेसेज कर सकते हो होस्टल में घर पर बोल सकते हो तो टिक ना मैं वैसे भी नव नव पंदर के ऊपर नहीं लेने वाला और तब तक के सब खतम होता आराम से खतम होता वैसे भी आपको पता है यह चाप्टर हम आधे से ज्यादे पर आ गए ठीक है कि लौफ इंक्रीजिंग रिटन तू स्केल चूश्ष् सुन सुन, law of increasing return to scale, क्या कहता है, law of increasing return to scale बोलता है, देख बेटा, मैंने input 10 से बढ़ाया, तो मेरा output 30 से बढ़ गया, इसको कहते है, increasing return to scale, दूसरा होता है, constant return to scale, अगर मैंने input 10 से बढ़ाया, तो मेरा output भी 10% से बढ़ेगा, इसको बोलते है, constant return to scale, decrease in return to scale, अगर मैंने input 20 से बढ़ाया, मेरा output से 10% से increase होगा, this is called as decreasing return to scale point over, आहो, यस, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ, quantity is equals to K at L A C N B, where Q is output, L is labor, C is capital, yes, K A and B, CUB, are positive constants, if A plus B is greater than 1, there is a increasing return to scale, if A plus B is equal to 1, there is a constant return to scale, if A plus B is less than 1, there is a decreasing return to scale, और ऐसा एक घटिया सा formula, कॉब डगलस ने दिया, meaning यही था, भाई ने formula दे दिया, अच्छा, यह था कॉब डगलस, कॉब डगलस भाउ ने यह formula दिया, return to scale का, कॉब डगलस return to scale बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, कॉब डगलस return to scale, कॉब डगलस के हिसाब से, output तीन चीज़ों पर depend करता है, पहला capital, दूसरा labor, तीसरा other factor, वो, कॉब डगलस बोलता है, output में सिर्फ दो चीज़े काम की है, capital और labor, बाकी कुछ काम का नहीं है, तो अगर तुम्हारा, तुम्हारा, जो input से ज्यादा तुम्हारा output निकल रहा है, we called it as increasing return to scale, तुम्हारे input जित्ता ही तुम्हारा output निकल रहा है, you called it as constant return to scale और अगर तुम्हारा input ज्यादा और output कम है, तो तुम्हारा decreasing return to scale है, everybody yes or no, बहुत बढ़िया बिटा, आ जाओ, sir, hmm हां जी, तो यह जो increase, यह जो increase or decrease है, this is because, this is because internal economies, कुछ यादा रहा क्या, internal this economies, यह जो increase या decrease है, यह किस वज़े से आता है, यह तो internal economies या internal this economies, बरवर, अरे हां, आप यहां पर confirm गलत है अगर आप यह लिख देंगे तो, आप मुझे बताईए, पहली बात, इसके आगे, रुको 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 इसलिए मैंने कहा रुक जो, इसलिए मैंने कहा रुक जो, सर, यू तेल मी, यू तेल मी, अगर, सर, law of, law of variable proportion, में जो increase or decrease हो रहा है, this is because of, this is because of, पुलो विटा, internal and external economies, internal and external, diseconomies, चलिए बात सुमझिए, सर, increase or decrease, for, law of variable proportion, is, by reason of, internal economies, this may be, by reason of internal economies, human means, Bola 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 Bola, this may be by reason of internal economies, and external economies, yes, and external economies, is this done and in a return to scale internal this economies and external diseconomies यह वाला पार्ट आपका प्यॉर थेरी है economies और diseconomies किस वज़े से होती है यह वाला जो पार्ट है यह आपका प्यॉर थेरी है economies और diseconomies किस वज़े से होती है यह पार्ट अब आराम से घर पे कर सकते है राइट इसके आगे हम लोग देखने जा रहे हैं इसके आगे हम लोग देखने जा रहे हैं पहला आईसो क्वांट्स अरे हाँ देख कई बार ऐसा होता है कि हम और अब बच्चो आईसो क्वांट्स क्या होता है आप क्या कर देते हो इनकुट्ट ही चेंच कर देते हो येस, for example, अगर मान लीजे, अगर मान लीजे, हमारे input का cost increase हो रहा है, या input ही scarcity में है, तो आप क्या करोगे, change, इसे हम क्या कहते है, isoquants, so what is isoquants, और isoproduct curve, yes, it shows, बुलबड़, वरियस, combination of two input, which provide, बुलबड़, same level of output, so, so, क्या मैं बोल सकता हूँ, here producer is at indifference, क्या मैं बोल सकता हूँ, here producer is at indifference, yes, say, yes or no, क्या मैं कह सकता हूँ, higher ISO curve shows higher level of output, तो अगर आप देखेंगे, A, B, C, D, एक और चीज होती है, marginal rate of technical substitution, क्या तुम्हें यादे, it provides the impact on change in output as a result of change in बोलो, input या factor of production, factor of production, sir, isoquant और marginal rate of substitution में क्या difference है, isoquant और marginal rate of substitution में क्या difference है, isoquants में हम input change करते हैं तो output पे, input variable change करते हैं तो output variable पे क्या फरक पड़ता है, जबकि marginal rate of technical substitution में हम factor change कर देते, land, labor, capital तो इसका output पे क्या फरक पड़ता है, so हाजी so shhh how change in capital, labor, etc. brings same level of output how it brings same level of output is that done is that done hmm वरवर चलो cost concept पड़ते हैं total cost is equals to बोल बेटा, total fixed cost plus total variable cost yes or no चलिए बेटा, चार्ट के तुरू समझते हैं, your TFC remain constant तेरा TFC क्या रहेगा बेटा, constant, fixed cost change होता नहीं, तेरा output का level कुछ भी हो, मेरा बात समझ, तेरा output कुछ भी हो, तेरा output कुछ भी हो, तेरा fixed cost change नहीं होता, पर क्या, तेरा variable cost increasing show होता है, क्या यह increasing show होता है, सर, variable cost increasing क्यों होता है, सर, variable cost increasing क्यों होता है, जैसे जैसे output बढ़ाएगा, वैसे वैसे variable cost भी तो बढ़ेगा, and variable cost is over and above fixed cost, variable cost is over and above fixed cost, तो लगना ही है, तेरा output कुछ भी रहे, तेरा fixed cost will remain same, तेरा variable cost over and above fixed cost लगने वाला है, इसलिए तब जाकर कर तेरा क्या मिलता है, total cost, yes, अच्छा, तो क्या मैं कह सकता हूँ, यह horizontal होता है, तू focus कर, इसका hostel या बाक्ती चीज़े है, वो अपना जा रहे है, तू इमानदारी से focus कर, वो लोग भी जाकर के देखने ही वाले वापस, तेरा जो fixed cost होता है, इसका जो line होता है, यह कैसा बेटा, horizontal, पर यह जो होता है, तुझे नहीं लगता, यह कैसा होता है बेटा, positively sloped या negatively sloped, it is positively sloped, सर positively sloped क्यों होता है, क्योंकि यह upward show कर रहा है, and that's why this is positively sloped, and that's why with this positively sloped, yes, is that done, okay, hmm, I think, सब बंद थक गए बंद करे गया, ठीक है बिटा, अरे तो cost गता ब्रेक चीए तूंगो, अब पांच मिनट में चाप्टरी गतम हो रहा, पांच मिनट में चाप्टरी गतम है, अगर आपको अब तक समझ में आया होंगा, यह पांच मिनट में चाप्टर गतम हो जाएंगा चाप्टर, ब्रेक चीए तुमको स्टिल, पांच मिनट ओल्ड कर तो ब्रेक देता हूं, फिर जिसको जाना है वो चले जाएगा, बचे भी अपन साथ में बैठते, पक्का पांच मिनट में ब्रेक देता, बड़ा ब्रेक चीए, पांच मिनट का ब्रेक लेंगे, मैक्स दस मिनट, अरे सबको घर जाना है आप, मेरे भी घर, बार, बीव बच्चे, मेरे को भी घर, बार, बीव बच्चे ना है आप, बरो रेगी नहीं, पड़ अगर तुम धगए तो it's okay, फोर चाप्टर कुछ से कर ले ना उसमें क्या है, आरे कर ले ना गर पे आराम से, इधर कल कुछ तम्मन नहीं, मेरे को कल को कल A to Z का लेक्चे तुमको लगता हो आदमी देगा मेरे को कुछ, वो आदमी तुमको छुट्टी नहीं देगा मेरे को लेक्चर क्या देगा, वो देंजर मानूस है वो, उसको लेक्चर लेने बोला तो ज्यादा कुछ हो जाता, लॉप डिमनीशिंग मार्जिनल उटिलिटी वर्क निंगरता हो दर, हम लोग, हमारे जैसे अनाडी हो के केसमे लॉप डिमनीशिंग मार्जिनल उटिलिटी है, उनके केसमे वो हैबिट है, चल दो मिनेट दे, आ जा इदरह, यस, ओके, हां जी, इंक्रीजिंग, हां, ओरीजिन से भी इंक्रीजिंग होगा, बट हम यहां पर आजूम कर रहे, फिक्स कॉस्ट तो रह गई रहेगा, वेरियाबल उसके उपर और रह सकता जित्ता जित्ता प्रोडक्शन बढ़ा होगे, तो अगर तेरा आउटपुट एक पे है, तो देर विल भी वेरियाबल प्लस फिक्स्ट, यह ओरीजिंग से रहेगा, यह चार्ट बनाते हैं हम बोल रहेगा, यह फिक्स कॉस्ट के उपर भी वेरियाबल कॉस्ट रहेगा, जैसे यह से इन्पुट बढ़ाएगा, एश अच्छीब बाद कर लो फिर फिर घता हम करताअ यह कर ने दो ना तो पीडिय मानदाविसे इगदम चूपव जो एगदम तूपव जो, मुझे बताओ, ओप्स एवरेज फिक्स्टक्राश्ट, फिक्स्ट कयूस्ट rather than a personpr, upón, quantity what is average variable cost common total variable cost upon quantity what is average total cost total cost upon quantity कुछ याद आधा रहा क्या? ठीक है? तो क्या मैं कह सकता हूँ average total cost is equal to average fixed cost plus average variable cost अरे जब total का formula भी वोई था तो average का भी वोई रहेंगा ना wait अगर मैं तेरा AFC की बात करूँ तो ये downward होता है पिटा, your fixed cost is horizontal, your average is downward जैसे जैसे quantity बढ़ेगी तेरा average fixed cost क्या होगा कम तो ये जो कर्व होता है, AFC का जो कर्व होता है ये कैसा होता है बेटा downward, downward होता है मतलब इसी को ही negatively sloped भी बोल सकते है MCQ, तेरा average fixed cost जैसे तो quantity बढ़ाया तेरा overall fixed cost का जो component रहेगा ये कम हो जाएगा इसी लिए तेरा fixed cost constant रहता है, average fixed cost downward sloping होता है और इसी लिए ये negatively sloped भी होता है YES, तेरा average variable cost is smiling तेरा average variable cost कैसा है बढ़ा, smiling Sir कैसे? First, average goes down Then, with increase in input your variable cost goes up yes तो बता तो बता अब तेरे average total cost पर क्या impact पड़ेगा एक जब आके ऐस को मुद्थ और आवरेज टोटलकोस्ट आवरेज वेरियेबल कोस्ट आवरेज UND-इफिक्स इसको दे आवरेज फिक्सको सके इफिक्स किसा होता विटा है पर डाउनवैल्र इफिक्स वेरियेबल कॉस्ट्रो dispersed यह आफ्टर sometime यह क्या होता है increasing और तेरा fixed plus अब सुन तेरा average total cost mostly किस पर depend नहीं mostly depend upon variable क्योंकि fixed cost will remain same at any level of output तो तेरा average total cost किस पर depend हो गया variable पर depend हो गया मतलब यह भी positively sloped रहेगा यह भी same रहेगा average variable cost के जैसे इसलिए अगर आप देखोगे यह भी smiling है यह भी smiling है यह downward कललक का chapter is over एक और है last में याद दिरा देता हूँ सुनो average long सुनो सिर्फो बोल देता लिखने का जरूत नहीं long run average cost curve या दे long run average cost curve टिंग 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 ऐसा कुछ करता या long run average cost curve एक मिनिट सुनो तो सुनना सुनना एक मिनिट में समझ में आएगा long run में सारे input fixed है या variable है variable का cost curve कैसा रहता long run में हर input variable है इसलिए long smiling लेकिन long period जो होता है यह छोटे-छोटे short period का part होता है इसलिए इसके ओपर और छोटे-छोटे smiley long run में हर input क्या होता है variable और इसी के साथ चाप्टर नमबर 4 is 3 अरे 4 नहीं हुआ ओ इसका मतलब एक छोटे से ब्रेक के बाद हम चाप्ट नमर्चार चालू कर सकते मैं आपको पहले बताते सुनों चैप्टर नमर्चार में कितना टाइम लगना है मैं आपको बताता ताकि उस हिसाब से आप डिसाइड कर लो बैटना है कि नहीं पर मेरे को लगता है बैटना चाहिए है ठीक है अरे ब्रो तो हाडली 45 मिनिट्स उसमें मिनी 30 36 मिनिट्स कंप्लेट मैक्स 36 मिनिट अगर टिका लिया तो पूरा कंप्लीट हो जाता पर पहले मैं एक ब्रेक दे रहा हूं छोटा सा बहुत लोगों को थंडी ज्यादा लग रही है जाना पड़ेगा ठीक है टिक सकते हो तो टिक जाओ में तो कोई बात नहीं ं स्च्राइब की जाओ ऋलिगदी जाओ पृटा प्रोब्ट पल्ट लुट अ लिए लुट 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 में लुट झाल झाल अचे कर दो सकति अच्चे है झाल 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 कि पुर्ण झाल झाल स्टान प्लवाब झाल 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 कुलाएए झाल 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 झा और आउनलाइन वालों थके तो नहीं हो ना जीवन में आ तकना नहीं है कि अधिक्यों हुआ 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 हु पॉइंट ओन तुनों अलग लिए दूनों अलगल कॉंसेप्ट में यूज होता है को अरे चलो अन्या निया आरे फिन ठूमाट शेर्ण का माराथ न के ट। साद गंदा वो तो क्या इंटरम आऊंड गिडियों जांटा बेचने में साद शुब चेवेज आलू करों अरत में शाडे न कुकर तुम करोंगा कि यह देखो ऐसे सर खाने का अरेंडमेंट करो कुछ खाते है देख रहा है मेरेको जब से ऐसे तूने है भूक प्यास तागना पड़ता है जब कुछ मिलता है भाई चल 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 36 मिनिट पैसा डबल चल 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 अरे थकनेगा नहीं ममए भाई जित्ता चहर होगा पपा चरह चाहिए चल कुछ ने होता इसका बढ़ा ओर ढेस तेरी बच्चों को क्या स्टोरी बताएगा तिरे बच्च आके बोले इंग थीन तीन चार गंटे करने के पाज पाप में बॉह तुग गया हो आज एगा मम्मी मैंने छे गंटे काम किया आज तू बोल पाएगा चल बापको अच्छा प्रभापने सुला गंटे किया है समझ मैं ही बास किस से उने चीव है का नोने चीव तरह पास येस सर वेल्कम टु दुझ लास्ट टॉपिक आओ बैटो जल्दी से रुकने का नहीं ठकने का नहीं जुगे नहीं साला चलो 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 येस मन बिल्कुल एंड तक करेगा चलना यार चलते हैं चोड़ने गाने आदी गंटे में पुरा टापिक खराऊंगा बस रुको कुछ फरक नहीं पड़ता है चल रहे बापा बैटने जल्दी चलो चलो करू ब्रो टेंजन बन्लो अल गूड हां कितना टाइम ओर 37 मिनेट कॉंसेप्ट के पांच मिनेटे एक्स्ट्रा ग्यान के खतम हां मैक्स मैक्स 9.15 चलो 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 एवरिबडी शुट आई साट आव बिड़े चल पेन उठा पहले से उंगलियों को दबा स्टार्ट चाप्टर नंबर फोर चाप्टर नंबर फोर सबसे पहले चाप्टर तुझे बताता है क्यमी क्या होता है मार्केट कंटेन्स मार्केट कंटेन्स पहला और रीजन पायर सेलर बार्गेन फॉर प्राइस येस तो मार्केट के अंदर में मेजर चार चीजे चाहिए पहला चीए एक रीजन, रीजन मतलब एक मार्केट क्लासिफिकेशन ऑफ मार्केट मार्केट को सबसे पहले बीड़ा मार्केट को कई तरीके से क्लासिफाई किया जा सकता है आउन दर बेसिस ओफ लोकेशन बताओ लोकेशन के बेसिस पर सबसे पहले होता है लोकल मार्केट यादा रहे क्या पर एक्जामबल अपने केस में लक्षमी मार्केट येस दूसरा रीजिनल मार्केट फर एक्जामबल मार्केट याइड पर पूरे पूरे पूने रीजन से अग्रीकल्चरिस आते हैं फिर तीसरा होता है नाशनल मार्केट इसको तो हम इंडिया की बात कर रहे हैं चौता होता है इंटरनाशनल मार्केट, इंटरनाशनल मार्केट मतलब ग्लोबल, इंटरनाशनल मार्केट मतलब ग्लोबल, on the basis of time, on the basis of time, on the basis of time, very short market, everybody, very short market, just 3 hours, short period market, for example crackers, yes, long period market, very long period market, ca, very long period market, yes, on the basis of transaction, on the basis of transaction, yadkar, cash market, future market, cash market, future market, on the basis of regulation, regulated, unregulated, on the basis of volume, on the basis of volume, wholesale, retail, I think this points are self-explanatory, both hard, dynamita, on the basis of regulation, on the basis of time, on the basis of volume, on the basis of everything, dynamita, dynamita, चलो, टाइपस आफ मार्केट, टाइप आफ मार्केट स्ट्रक्चर, बेड़े ध्यान से सुन, मार्केट स्ट्रक्चर टाइप चार्ट रेके के है, पहला होता है पर्फेक्ट कॉंपटिशन, दूसरी है मोनो, पोली, तीसरी है मोनो पोलिस्टिक, चौती है ओली को पोली, अलिगपोरी नहीं, ओली को पोली, बताओ, नमबर ओफ सेलर कितने हैं, यहाँ पे मैनी, मोनोपली में मैनी या ओनली वन, मोनोपलिस्टिक में मैनी, ओलीगोपोली में मैनी, सर किस तरह के प्रोड़क्ट के साथ डील कर रहे है, होमोजीनियस, होमोजीनियस प्रोडक्ट के साथ डील करतें, इस अबड़ात। मोनोपली में जो प्रोड़क्ट होता है, यह कैसा होता है बिड़ा, यूनीक, सिर्फ उसी के पास है और किसी के पास नहीं है, अलग है उसका, अरे, उसका प्रोड़क्त अलग है, इसका प्रोड़क्ट डिफ्रेंशियेटेड है कुछ नया प्रोड़क्ट है कुछ अलग है होमोजीनियस और डिफ्रेंशियेटेड चारो एक साथ पढ़ा रहा हूं एक ही चार्ट में कि यहां पर बहुत सारे से लड़ है ओली को पोली में होमोजीनियस और डिफ्रेंशियेटेड दोनों होते हैं कि यह कि दिग्री ओफ कंट्रोल कि इस देर अनी कंट्रोल नो कंट्रोल ओर दे प्राइज इदर कि फुल कंट्रोल ओफ प्राइज कि इदर लिमिटेड कंट्रोल ओफ प्राइज यहां पर भी लिमिटेड कंट्रोल ओफ प्राइज यहां मेरा डिमांड कर्व कैसा रहता है होरिसोंटल ट्रेट लाइन पारिलेल टू एक्स एक्सेस यहां पे डाउनवर्ड यहां पे डाउनवर्ड श्लूपिंग और यहां पे भी डाउनवर्ड श्लूपिंग पहले लिख लो फिर क्लियर करते हैं प्राइज इलास्टिसिटी कैसी होती है प्राइज प्राइज एस दूड़ सुर्डन चेक सर, अगर हम बात करें, एक मिनद, अगर हम बात करें, ओलीगो पॉली, राइट, सेलर में, I guess, ओलीगो पॉली में मैंने गड़बर की है, यहां पे फ्यू सेलर होना चाहिए, लिखते वक्त कि यह गड़बर है, माफ किजीगा, सर, सबसे पहली बात है, एक होता है, परफेक्ट कॉंपटिशन, एक क्या होता है बिड़ा, परफेक्ट कॉंपटिशन, परफेक कोई भी चीज को हम क्यास कह सकते है, कोई मार्केट, let's say, पूने का गोल्ड मार्केट, अब गोल्ड मार्केट में होता क्या है, आस पास में सारी दुकाने एक साथ है, so there are many seller and selling similar kind of product, यह अगर आप देखेंगे, 3rd floor पे खाउगल्ली, यह जो खाउगल्ली है 3rd floor पे, it's a concept of perfect example, perfect competition, there are many seller selling similar product, या तो उनके पास मैगी है, या तो पैटी से, या तो पोहा सांबर, समोसा सांबर, या तो ले दे के वड़ा पाओ, या तो ले दे के भेल, खतम विशे, बहुत हो गया है, तो चाय, बरेबर है, चाय कॉफी, they are selling homogenous product, बत प्राइस किसी के कंट्रोल में नही है, क्योंकि customer सबके है, और since competition चल रहा है, तो इनका जो price रहेगा, यह similar रहेगा, किसी एक के हाथ में रहता, नहीं, अब किसी एक के हाथ में price है नहीं, तो horizontal, straight line, parallel to x-axis, बरे-बरे, सबका, जो quantity है, x-axis के उपर क्या रहने वाला है, parallel, price elasticity is equals to mc, what is mc, अरे, आदमी तभी profit बना पाएगा, जब वो अपनी at least marginal cost recover कर ले, तो price elasticity क्या रहेगा, equal to marginal cost, फिर आता है, monopoly, monopoly का मतलब क्या होता है, एक seller, कोई और ऐसा product नहीं दे रहा, अपकेला ऐसा product है, इसका product unique है, ऐसा किसी के पास नहीं है, जैसा इसके पास है, अब है ही इसके पास, तो जो price बोलेगा, वो मिलेगा, He has full control over price, बरबर है, इसके पास unique unknown का है, इसा किसी के पास नहीं है, वो सबसे निराला है, He has full control of price, अब since, since यही supply करने वाला है और कोई supply नहीं करने वाला, तो क्या मैं ऐसा कह सकता हूँ, yes, यह यह किसका, देवराज कौन है, जो भी देवराज होंगा यह तुरन बंद करो सबसे पहले तो, देवराज आइफोन का कोई code लगा है, यहां पे, तो कोई होगा तो प्लीज बंद करो, हां, किसी का है क्या, Anyone who is देवराज, बंद करना भाई, यह काम कर तेरह वाई-फाय और बाकी चीजे बंद कर, तरह वाई-फाय बंद कर, मा कसम मतलब जीवन में देख रहो, हाई यार, गलत जगह कनेक कर दिया यार तुने, आ गया न, चलो ध्यान से सुनो, हाँ जी तो बीच में जो कुछ आया था उसके लिए माफी चाहते हैं, ऐसी चोटी-चोटी चीजे होती रहती है, वो कुछ और देखने के लिए मोबाईल उपन कर रहा था पर गलती से, अच्छा मुझे बात बताओ, Am I the only seller? Yes, अब मैं जो चाहे वो प्राइस चार्च करूँगा, जैसी मैंने प्राइस बढ़ाया, मेरा डिमांड कम, इसलिए जो स्लोप रहेगा यह कैसा रहेगा, डाउनवर्ड, यहां पर भी प्रॉफिट तभी हो सकता है, यहां पर प्रॉफिट हो सकता है, which is above marginal cost, which is above marginal cost, monopolistic, there are many seller, but they are selling all different products, एक example अगर लिया जाए तो यह हो सकता है mall, there are many sellers, but they are selling different products, yes, limited control है, क्योंकि आप मान लिजे उस तरह की की दुकान, पूरे mall में अगर कहीं नहीं है, तो you can have a little price differentiation, इसलिए limited control over the price, हला कि इनका भी demand curve कैसा होगा, downward sloping होगा, क्योंकि यह भी competition में work करेंगे, price उन्होंने बढ़ाई, demand down, हला कि steep नहीं होती, इनकी कैसी होती है, sloping होती है, इस तरह के की, rather than इस तरह के का, Yes, यह भी इनका price elasticity कैसे achieve होगा, Yes, Sir, जब यह more than marginal cost recover करने लग जाए, तो हो सकता है, oligopoly market, there is only few seller selling either homogeneous product or differentiated product, they have limited control, again downward sloping and there is price elasticity is very small, is that done, कुछ लोग बात करें, please बात बंद करो, अच्छा, आप बताईए, सबसे पहले price equilibrium नाम की चीज पढ़ते हो आप यहाँ पे, price equilibrium, क्या मैं कह सकता हो, price is at equilibrium, when quantity demanded is equal to quantity supplied, yes, price is at equilibrium yeah, there will be a price equilibrium, when quantity demanded is equal to quantity supplied, quantity demanded is equal to quantity supplied, quantity demanded is equal to quantity supplied, generally you will try to complete the price equilibrium, generally you will price if demand increase, क्या मैं कह सकता हू, demand curve will shift to right, to right, अगर increase in demand हुआ, तो demand curve will shift to right, causing equilibrium, causing an equilibrium, causing an equilibrium, to increase, decrease or shift to right, causing an equilibrium to increase, quantity demanded क्या हो जाएगी बटा, increase, increase, if, if supply increases, supply curve will again shift, again causing equilibrium to decrease, if both demand and supply changes continuously then equilibrium will depends upon market condition, to price is at equilibrium, when quantity demanded is equal to quantity supplied, price determination under various markets, price determination under various markets, पहला perfect competition, perfect competition, price is determined by below, demand and supply, अगर competition perfect है, कोई एक एक आदमी, price determined करता ही नहीं, price जो determined होता है, वो demand and supply के contraction में होता है, जैसे की stock market, stock market के हाथ में price किसी एक के हाथ में आ नहीं है, demand and supply पर depend करेगा कि price किदर जाएगा, yes, are they price taker और price giver, they are price taker, they don't have a time, or rather they don't have control, they are price taker, market जो दे रहा है, अच्छा, entry और exit easy रहेगा, entry and exit कैसा रहेगा बिटा, easy, तो यहाँ पर entry और exit बड़ा easy है, कोई नया आदमी आकर के हैं पर थेले लगा दे वड़ा पावकात, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, yes, मान लो, आप मेंसे भी ध्यान नहीं दिया किसी नहीं, तो हो सकता है कल चलकर उसका यहाँ पर किसी का हो, इत्ती बेज्जधी सर, नहीं उसमें भी बहुत कोपे, कोई काम चोटा यह बड़ा नहीं होता, yes or no, अच्छा मुझे बताओ, प्री एंट्री फ्री एक्जट है कि नहीं, yes, अब बताओ, पर्फेक्ट कॉंपटिशन में, बायर को, पर्फेक्ट कॉंपटिशन में, बायर को, will have perfect knowledge of the product, will he have perfect knowledge of product, yes, he has perfect knowledge of market, there is no selling cost, monopoly, price determined by seller, to his price maker, entry not easy, entry not easy, no perfect knowledge, there is no selling cost, वो है या अकेला उसको क्या selling cost लगनी है, बरबर है, दोनों भी case में, याद रखे, first order rule, first order rule, dash must be equal to dash, and MC should cut MR, from below, यहां पर सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट्स बन सकते हैं, यहां पर सूपर नॉर्मल प्रॉफिट्स भी बन सकते हैं, यहां पर सिर्फ नॉर्मल प्रॉफिट्स बन सकते हैं, यहां पर सूपर नॉर्मल प्रॉफिट्स भी बन सकते हैं, क्योंकि आप यह अकेले seller हो, बिलो, यह यह तब हो सकता है, in short run, in बुलवड़ा, short run, in long run, you can only have normal profits, short run में तुम, short run में तुम इधर सिर्फ normal profit बना सकते हो short run में इधर super normal profit भी बन सकता है लेकिन long run में दोनों में सिर्फ एक ही profit हो सकता है normal profits, पुछो क्यूँ जैसे आपको super normal profit बनाता देखेगा, competitor market में घुश जाएगा अब वो आपका market share खाएगा और क्या करेगा आपके sell, आपके customer को reduce कर देगा so long run में you can earn only normal profit, short run में under monopoly you can have super as well as normal profit but under perfect competition you can have only normal profit, समझमारी बात सारे जितने points लिके सपे MCQA आपने जितने points लिके सपे MCQA तीसरा, बोल बीटा, monopolistic monopolistic में price कौन determine करता है monopolistic में price कौन determine करता है, बोल जल्दी who determine the price in monopolistic yes yes monopolistic में price कौन determine करता है, so it is a blend of perfect plus monopoly it is a blend of both yes it deals in differentiated products yes in short run in short run to have normal profit MR should be equal to MC and MC should cut MR from below, यहां पर भी concept से में रहने वाला, यह तो दोनों का combination ही है ना in long run आप सिर्फ क्या बना पाओगे, नॉर्मल प्रॉफिट्स in long run आप क्या बना पाओगे, नॉर्मल प्रॉफिट्स say yes yes अच्छा, monopolistic में, super profit भी बन सकता है sir, monopolistic में, super profit भी बन सकता है क्योंकि यह दोनों का क्या है, combination, when your average revenue is higher than your average cost विन आवए रख रवेंगे लिए रवेगे रवे रावेज कोष्ट बरवर and last बोल बड़ा last last oligopoly oligopoly बदा oligopoly oligopoly हुम price कैसे determine होता है बोलो जल्दी price कैसे determine होता है यहाँ पर seller कितने है few they are also price takers we are also price takers right in short run in short run mr should be equal to mc in order to generate normal profit in long run they can only earn normal profits they have kinged demand curve यह भी कुछ था but they have king demand curve they generally have stable price in case of price होते हैं यह हमेशा क्या होते हैं stable और इनको kinged demand curve होता है king-ting ऐसा कुछ कि उनको क्या होता है विडा kinged demandka सर्द टिड़ा होते हां इनका demand curve कैसा होता है टेड़ा आप पूच में सर्द तेड़ा केसी होता है टेड़ा है पर मेरा है ये ऐसा oligopoly बोलता है ऐसा oligopoly बोलता है तो происходит demand curve king demand kinder क्या होता बिया उपर वाला portion दिखाता है elasticity of price नीचे वाला दिखाता है in elasticity of price उपर वाला कहता है कि price बढ़ा तो demand कम मीचे वाला कहता है price डाउन का फरक पढ़ने वाला नहीं है क्योंकि तुम ओली को पोली मार्केट में बैठे हो तुम्हारा elasticity of price रहेगा क्योंकि यहां पे seller क्या है बिटा फ्यू जैसे ही तुमने customer छोड़ा वो किसी और के पास जाएगा that's why you have a king demand curve मोटे मोटे तौर पे तुम अपना price stable रखते हो ना बढ़ाते हो ना कम करते हो it's kinged तेड़ा है पर मेरा है यह yes अच्छा इसी के लिए अगर आप देखोगे इसी के लिए अगर आप देखोगे यहां पे price elasticity जो रहती है यह small रहती है small क्यों है because of kinged demand curve आपका price elasticity ज्यादा होता नहीं and that's why यहां पे लिखा है small because of kinged demand curve yes or no last concept last concept last concept last concept of your whole syllabus price leadership कैसा बटा price leadership a large dominant firm has price leadership जो large dominant firm होते है generally यह price leader कहलाते है जैसे भुजिया के segment में देखा जाए तो हल्री राम monopoly तो यह large dominant है there is no perfect monopoly but it is somewhat perfect monopoly यह लोग क्या करते है यह large price decide वर होते है they work on live and let live जियो और जीने दो वाली strategy पर वर्क करते है ऐसा price रखते है कि छोटे seller भी work कर पाए they set a price where small players can also survive in another strategy they set a price where other cannot survive life for example parlay कुटले हाँ for example parlay parlay ऐसे price set करता है कि भी यह किसी से वह handle हो सकता नहीं in yes you good you continue syllabus is mustawa बाइस साव आफ। मैं पहली Allah 36 मिंटेंटके एंद्भ में भतम कर देंगे आप बुक बंद करो demolition जो भूमशत मिन लो फ था क्लो स्वकर चलो पलदा वर क्लोस तरी Agriculture तो कुछ फ़रक नहीं पढ़ रहा अगले पांच मिनट से मैंने वैसे भी सवाना हूं तक का टाइम मंगा है आपसे है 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 दन है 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 बैग वैक सब रख दिया जित्ते बच्चे ओनलाइन ओफ-लाइन गनेक्टेड सब रुख जौँ दन फिर मस्ते एक फोटो सेशन करेंगे जीवन में रुखो सबसे बेले शान्ती सब खतम बैग वैग बाजू रखो प्लीज अपनी आंखे क्लोस कर लो रिलाक्स प्लीज अपनी आंखे क्लोस कर लो रिलाक्स दन चिंदी अर्गते मत करना एक आंख खोल के देखर है क्या हुआ ना तुम्हारा कोई कुछ ले रहा है ना किदर जा रहा है चिल दन थ्री टू वन क्लोस यह आईस रिलाक्स शान्त इमानदारी से शान्ती कुछ नहीं है सब ओक्के है everything is going right शान्त just imagine you have given a thought के आपको यह कोर्स करना है you started with it maybe for six months and seven months you have given your everything like everything तुमने अपना बड्डे छोड़ा है तुमने दोस्तों का बड्डे छोड़ा है घर की पार्टी छोड़ी है फैमिली चीजे छोड़ी है सब छोड़ा है तू छोड़ा द्रीम के लिए है तुमने द्रीम के लिए है तुमने द्रीम के लिए है imagine कीजे एक ओफिस ओफिस के बाहर लगावा है यूनू पूर्ड imagine करो अपने नाम को सीए डाश को नेम देख पारे हो तुम तुम अंदर ओफिस में गए कले आल्टिकल्स के लिए जगा है आगे गए कूने में एक केविन है तीरे से आगे बढ़ रहे हो ओफिस में कुछ पेड़ लगे है सबरतस लाइटिंग्स तुमारे पीछे तुमारे mom dad साथ में आगे बढ़ रहे है बोर देखा प्हा है वो बोर के बहर तुमारा नाम लिखा है CA तुमारे ममीने ऐसा हाथ लिया मेरा नाम तो लिखा ही नहीं आप बोल रहे हो मा, सब कुछ तेरा है मैं भी ते रही हूँ और पपपा हर बार की तरह तुमारे पीछे खड़े हैं सिर्फ देख रहे किसको कित्ता पैसा लगा अपने बाप्पो You just open the gate मम्मी की आखों में वही चमक मेरा पुत्र पपपा यह कोई तकर्चा क्या पैसा लाया कहां से इसने चोरी क्या क्या हूँ अंदर गए अंदर आप बैठे हो एक चेर रखा है वाइट बार्बल टॉप टेबल एक सिस्टम रखा है तुमारा सामने दो चेर है पीछे बड़ा सा बोड लगा है हैलोजंज के साथ बाजू में देख पूरी लाइबररी फाउंडेशन से लेके फाइनल तक की बुक भी रखिये तुने अब तक संबाल के जैसा तुने ट्वेल्ट का रखा है काम कुछ नहीं है पर यादे है यह वह दरशाती है कि तुने over the period of time कितनी मेनत की है यह वह दिखाता है अब तु कहता है मम्मी आओ पपा आओ बेठो पहले पपा को कहा तुमने पपा आओ बेठो पपा ने ने मैंने बेठ रहा तो यह की कुरसी है मैंने बेठोंगा मम्मी आओ बेठों बेठों मैं तो जा रही हूँ वह मेरी कुरसी है अपनी मम्मी पहुझ गए मम्मी बेठी है वो लेडी के आँखो को देखो अब उस लेडी के आँख में तकान नहीं है पहली बार over the period of time तुमने इतना खुछ देखा है उस लेडी को सब भूल गई उसकी कमर दर्द कर रही हाथ दर्द कर रहा सब भूल गई वो लेडी बाप्पू के ना आख में प्राउड दिख रहा है पर वो आदमी ना हर बार की तरह ना तुमको कुछ बोलेगा ना अप्रिशेट करेगा पर वो जो एक गर्व दिख रहा है ना अज उसका छाती ऐसा 56 इंच का हुआ हुआ है अचानक से पपा के दोस्त मम्मी की कुछ दोस्त आते हैं ओफिस में आपने उनको भी इन्वाइट किया है अपन अपको प्राउड से वता रहा इद्र है ये सिस्टम लाया ये रेल आया मेरे को तो पूचा भी नहीं कब कर लिया इसने बताया भी नहींождения कैसे कर लिया इसने maintenant क्फीड मिदया के दोस्त हरबार की तरह और चोटे जाशे नया ससरू ढूंडा है। इतना पैसा कहां से लाया। मेरी भी फाइल अब ते कोई समभालने पड़ेगी। तुही समभाली भी पेटे मेरे फाइल। वो रेलेटेव भी आये थे, जो लड़की पैदा हुई है बोल करके परिशान थे। पमाचा मारा तुमने उनके मूँपे हैं क्या तमाण तुमने फाउंडेशन का एग्जाम दिया, बहुत मैनत करी, यहाँ से एक महीने, एक महीने भाड के मैनत करी, साला कुछ नहीं सोचा, दो घंडा पड़ा, धाई गंडा पड़ा, कुछ नहीं सोचा एक्साम का दिन पूरी जान लगा के एक्साम दिए कल सुभ रिजल्ट है आज रात देखते को नीилनी आ रही है पता है तेरी भट क्यों रही है तेरी भट इसलिए नहीं रही है कि रिजल्ट क्या आएगा, तेरी इसलिए भट रही है, कि मैं गिड़ जाओं चलेगा, माबाप का विश्वास नहीं किरना चाहिए. तुब दोस्ट का फोन आता है, भाई रिजल्ट आ गया, नमबर दे तेरा, तुम नहीं, पपा लखी है, मम्मी लखी है, भाई लखी है, दोस्ट लखी है, वो देखेगा, तुमने अपना रिजल्ट नमबर डाला, पेशल कैप्चार कोड, डबलू आरो नमबर, निच्चे प्रेस का बतने कर दूगया क्लिक, या क्लिक, जामुनि कलर का एक पेज, ता इंस्टुट आप चाटर्ड अगॉंटर्ड आप इंडिया, वेबसाइट का नम चल रहा है, caresults.nick.in, वुम निच्चे जाते हो पहला अपना नम देखा, नम देखने का बाद डारे निच्चे, पास की फेल.? and guess what pass? perseverance नाम्मी रोरही हा पता ही क्योंDay रोरी हाओ लड़ी वो इसलिये नहीं रोरी हिं वह भास होंगए वह लेडी इसलिये हो रोही है क्यों कि मेरा बच्चा नहीं गिर हा हम सिर्दिया एं जिस्षेह मारी होट चलता था उसकी हिंवत नहीं तूपन चाहिए पंपू इमाजन तुम मम्य पप्पा को मॉल में लेके जा रहे हो, हाथ में लैप्टॉप and you just going, मम्य पपा को लेके गए, जिब में से ऐसा कार्ड निकाल के दिया, जो शॉपिंग करना है कर लो मैं इदर कॉफी पी रहा हूं ज्यादा कर लू, पूरा खर्चा कर दू, अरे टेंशन मत लो करो, देख लेंगे है just breathe in अगली साथ confidence अगली सांस determination अगली सांस विश्वास की इजबार करके रहेंगे अगली सांस सब को मुँ तोड जवाब देना है अगली सांस प्राहत वाली की पास हो अगली सा मुझे पास है 3 times, 1, 2, 3, start O 2 O and the last the Bhagawan Ki Blessings O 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